ज़्यादातर लोग ये सोचते हैं कि उन्हें कोडिंग या प्रोग्रामिंग आनी चाहिए तभी वो एक फुली फीचर्ड website बना पाएंगे, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है। आज की डेट में टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा डेवलप हो चुकी है कि अगर आप एक सिंगल लाइन ऑफ कोड ना भी लिखो तो भी आप एक फुली फीचर्ड website बहुत ईजिली बना सकते हो। सो, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एक्चुअल में आप बिना कोडिंग के, बिना एचटीएमएल के, बिना सीएसएस के, बिना जावास्क्रिप्ट के, मतलब किसी भी तरह का अगर आपका कंप्यूटर साइंस फील्ड से कनेक्शन नहीं है तो भी आप एक फुली फीचर्ड website बना पाओगे। सब कुछ ड्रैग एंड ड्रॉप बेस्ड होगा। सो, इस पूरी वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि एक बिजनेस इंफॉर्मेटिव website कैसे बनाते हैं, साथ ही साथ में इस website में हम इंटीग्रेटेड ब्लॉग भी रखने वाले हैं, यानी website भी होगी साथ में एक ब्लॉग वाला पेज भी होगा जहां पे आप ब्लॉगिंग कर सकते हो, अपने आर्टिकल्स को पब्लिश कर सकते हो और आगे चल के अगर मोनेटाइज कर लिया तो आप अर्निंग भी कर सकते हो। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको अपने लैपटॉप स्क्रीन पर लेकर के चलता हूं और दिखाता हूं कि एक्चुअल में हम पूरा एक माइंड मैप यहां पे फॉलो करने वाले हैं। स्टेप बाय स्टेप चलेंगे, सारे पॉइंट्स मैंने आपके लिए रेडी कर रखे हैं कि पहले हम डोमेन नेम होस्टिंग लेंगे, इसके बाद WordPress को इंस्टॉल करेंगे, आफ्टर that काफ़ी सारे और भी स्टेप्स हैं, तो स्टेप बाय स्टेप पूरी की पूरी website को आज हम रेडी करने वाले हैं। सो हम कुछ इस टाइप की एक ब्यूटीफुल website आज की डेट में बनाने वाले हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने काफ़ी अच्छे अच्छे विजेट्स को यहाँ पे यूज़ किया है, इमेजेस यूज़ की हैं, बटन्स क्रिएट किए हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं इस website का पूरा लेआउट आपको दिखाता हूँ, पूरा ओवरव्यू दिखाता हूँ। स्टार्टिंग में हमने एक लोगो यहाँ पे पुट किया हुआ है। ये लोगो मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट टूल की हेल्प से बनाया है। मुझे फोटोशॉप बिल्कुल नहीं आता है, ग्राफिक डिजाइनिंग में बिल्कुल वीक हूँ मैं। उसके बाद भी मैंने अपनी website के लिए एक छोटा सा लोगो बना रखा है। तो ये लोगो आप कैसे बनाओगे ये मैं आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। हमने यहाँ पे काफ़ी सारे मेन्यूज़ बना रखे हैं, जैसे होम, अबाउट है, ब्लॉग है, सर्विसेज है, ऐसे काफ़ी सारे मेन्यूज़ यहाँ पे अवेलेबल हैं जो आपने नॉर्मली हर एक website पे देखा होगा। आफ्टर that हमने इस टाइप का देखिए यहाँ पे सेक्शन बनाया हुआ है जहाँ पर मैंने एक हेडिंग ली है। हेडिंग का कलर यहाँ पे है ऑरेंज, यहाँ पर है ब्लैक। फॉन्ट साइज बड़ा या छोटा कैसे करना है वो मैं आपको सिखाऊंगा। एक डिवाइडर लाइन हमने ली हुई है। यहाँ पे एक ब्यूटीफुल बटन मैंने क्रिएट किया है। आप जैसे ही बटन पे माउस रखोगे देखिए बटन का बैकग्राउंड कलर चेंज हो जाता है। सेम यहाँ पे मैंने दूसरा इफेक्ट लगाया है, जैसे ही माउस पुट करूंगा बटन का यहाँ पे भी डिजाइन चेंज हो गया। आफ्टर that हमने यहाँ पे एक बैकग्राउंड इमेज को लिया हुआ है। सो इस टाइप का पूरा सेक्शन कैसे क्रिएट करेंगे ये मैं आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ और सब कुछ स्टेप बाय स्टेप करने वाले हैं। आफ्टर that मैंने यहाँ पे एक इमेज ली हुई है जो कि राउंडेड इमेज मैंने कर दी है। बेसिकली ये हमने website में ही की है, ये पहले से राउंडेड इमेज नहीं थी। तो इस टाइप से कैसे आप किसी भी एलिमेंट को राउंडेड करोगे ये मैं आपको सिखाऊंगा। साथ ही साथ में यहाँ पे देखो ये कुछ नंबर्स हैं। एक बार मैं इस पेज को रिफ्रेश करके आपको दिखाता हूँ कि एक्चुअल में ये नंबर्स क्या हैं। देखिए ये काउंटर्स होते हैं बेसिकली। जब भी आपका ये पेज लोड होगा तो ये नंबर्स ऑटोमेटिकली इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो आपके पास पूरी सेटिंग होती है कि एक्चुअल में आपको कितने नंबर्स डिस्प्ले करवाने हैं, नंबर के बाद आपको ये के प्लस मैंने लिख रखा है जो कि सफिक्स कहलाता है, इसे कैसे ऐड करना है। और सबसे कमाल का फीचर अगर आप यहाँ पे देखोगे, देखिए जैसे ही मैं website को स्क्रॉल करता हूँ, बैकग्राउंड में एक इमेज लगी हुई है, कोई बंदा सब्जी काट रहा है, बट एक्चुअल में वो इमेज बिल्कुल फिक्स्ड है, वो इमेज स्क्रॉल नहीं हो रही है। तो इसे हम कहते हैं पैरेलैक्स इफेक्ट। तो इस टाइप का इफेक्ट भी मैं आपको आज के इस वीडियो में दिखाने वाला हूं कि हम कैसे लगाएंगे। साथ ही साथ में देखिए मैंने यहाँ पे एक सेक्शन बनाया हुआ है और ये एक इमेज मैंने पुट की है जो कि थ्री डी टाइप की इफेक्ट दिख रही है। मतलब ऐसा लग रहा है कि ये इमेज पेज से थोड़ी सी उठी हुई है। तो इस टाइप का इफेक्ट कैसे लगाते हैं ये भी मैं आपको सिखाने वाला हूँ। आइकन्स के साथ में हेडिंग कैसे लेनी है, टेक्स्ट कैसे दिखाना है, ये मैं आपको सिखाऊंगा। साथ ही साथ में यहाँ पे मैंने एक पूरा सेक्शन ले रखा है। इस सेक्शन को हमने यहाँ पे डिवाइड किया दो कॉलम्स में। तो लेफ्ट हैंड साइड पे पूरी बड़ी इमेज आती है और राइट हैंड साइड पे हमने कुछ कंटेंट पुट किया है, यहाँ पे आइकन लिस्ट वगैरह यूज़ की है, फिर हमने यहाँ पे बटन ले रखा है। तो इस टाइप के सेक्शंस कैसे क्रिएट करने हैं ये मैं आपको सिखाने वाला हूँ। साथ ही साथ में हमने यहाँ पे देखिए क्वेश्चंस वाला सेक्शन लिया है। आपने मोस्टली वेबसाइट्स पे देखा होगा एफ ए क्यू सेक्शन होता है, फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस। तो इस टाइप से क्वेश्चंस लिखे होते हैं। कोई भी यूजर अगर उस हेडिंग के ऊपर या क्वेश्चन के ऊपर माउस से क्लिक करता है तो वो सेक्शन एक्सपैंड हो जाता है और आंसर दिखने लगता है। तो इस टाइप का ये सेक्शन हम कैसे क्रिएट करेंगे, F A Q question section कैसे आप क्रिएट कर सकते हो, ये मैं आपको सिखाने वाला हूँ। आफ्टर that हमने यहाँ पे देखिए प्राइसिंग टेबल बनाई हुई है। बैकग्राउंड में एक पैरेलैक्स इफेक्ट लगा है, उसके ऊपर यहाँ पे प्राइसिंग टेबल है। तो ये प्राइसिंग टेबल में आप अपने प्राइसिंग प्लान्स वगैरह सेल कर सकते हो। जितना भी अमाउंट आपको रखना है, जो कुछ भी आपको प्राइस के प्लान का नाम रखना है, जितने भी आपको फीचर्स यहाँ पे लिस्ट आउट करने हैं वो सब आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। आफ्टर that हमने यहाँ पे कॉन्टैक्ट फॉर्म क्रिएट किया है। तो लेफ्ट हैंड साइड पे कॉन्टैक्ट फॉर्म है जिससे आप यूजर की इंक्वायरीज को कैप्चर कर सकते हो। कोई भी यूजर अगर इस फॉर्म को फिल करेगा तो वो सारी डिटेल एक पर्टिकुलर ईमेल एड्रेस पे सेंड होती है, जो कि एडमिन का ईमेल एड्रेस होता है, या फिर आप अपना ईमेल एड्रेस सेट कर सकते हो। राइट हैंड साइड पे भी हमने कुछ कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन डाली हुई है और यहाँ पर हमने लिया हुआ है social media icon. So for example अगर कोई भी यूजर फेसबुक के आइकन पे क्लिक करेगा तो मेरा फेसबुक का पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है। तो इसी तरह से आप अपना भी कोई कस्टम लिंक यहाँ पे लगा सकते हो। अब इतना ही नहीं, ये तो हो गई हमारी मेन website. आफ्टर that मैंने यहाँ पे एक ब्लॉग का पेज बनाया हुआ है। हम जैसे इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे अपने जितने भी ब्लॉग पोस्ट लिख रखे होंगे वो सारे ब्लॉग पोस्ट इस टाइप से दिखाई देते हैं। मतलब आप इस website में ब्लॉगिंग भी कर सकते हो। तो यहाँ पे कोई भी यूजर अगर मान लीजिए इस टाइटल पे क्लिक करेगा तो इसका पर्टिकुलर ब्लॉग पेज ओपन हो जाता है, जहाँ पे ब्लॉग पोस्ट आर्टिकल्स वगैरह लिखे होते हैं, नीचे कमेंट सेक्शन वगैरह सब कुछ होता है। तो इस टाइप की पूरी website आज आप बनाना सीखोगे इस पूरे वीडियो में। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके लिए कुछ काम की है then keep watching this video. और मैं आपसे एक बात जरूर कहना चाहूंगा, अगर आप वाकई सीरियस हो website बिल्डिंग सीखने में तभी आप इस वीडियो को देखो, क्योंकि मैंने चीज़ों को बहुत डिटेल में समझाया, एक पॉइंट को मैंने कवर अप किया है, तो वो पॉइंट्स आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। और देखिए अगर आपको चीज़ें सीखनी है तो थोड़ा टाइम तो आपको अपने बिजनेस स्केड्यूल में से निकालना होगा। ऑलराइट, सो मैं हूं आपका WordPress इंस्ट्रक्टर Saddam Kassim. अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल होता है तो लास्ट में लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आप चाहते हो कि आपके स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर मैं एक नया वीडियो बनाऊं, just let me know in the comment section, क्योंकि ये वीडियो भी किसी की रिक्वेस्ट पे मैंने बनाया है। Alright, so without wasting much time let's jump on to my laptop screen और चलिए website डेवलपमेंट स्टार्ट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें डोमेन नेम और वेब होस्टिंग परचेज करनी होती है। सो डोमेन नेम और वेब होस्टिंग परचेज करने के लिए मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप होस्टिंजर से परचेज करो। तो यहाँ पे मैं आपको एक डिस्काउंट लिंक भी प्रोवाइड करूंगा और एक डिस्काउंट कोड भी देने वाला हूं, जिसकी हेल्प से आप अप्रॉक्स सेवन परसेंट का डिस्काउंट ले सकते हो होस्टिंजर की वेब होस्टिंग पे। तो डोमेन और होस्टिंग परचेज करने के लिए सिंपली आपको website ओपन करनी है, S A double D A M K A double S I M Saddam Kassim dot com, then forward slash H O S T I N G E R Hostinger. तो ये आपको होस्टिंजर की इंडियन website पे लेकर के जाएगा, जहां पर आपका कूपन कोड भी अप्लाई होगा। सो बेसिकली ये एक डिस्काउंट लिंक है। ओके, सो होस्टिंजर का होम पेज ओपन हो चुका है। नाउ यहाँ से हमें पहले होस्टिंग परचेज करनी है। तो आप देखो यहाँ पे फर्स्ट मेन्यू है hosting, let's click on it. अब यहाँ पे कई तरह की होस्टिंग होती है, तो आपको समझना होगा कि एक्चुअल में कौन सी होस्टिंग आपको लेनी चाहिए। फर्स्ट होस्टिंग है वेब होस्टिंग, एक शेयर्ड होस्टिंग होती है, इसकी परफॉर्मेंस उतनी बेटर नहीं है, बट आप जब WordPress पे website बना रहे हो तो उस केस में मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप WordPress होस्टिंग इंडिया लो, क्योंकि ये होस्टिंग WordPress website के हिसाब से पूरी ऑप्टिमाइज्ड होती है, आपकी WordPress website की स्पीड अच्छी रहेगी। ना यहाँ पे सिंपली हमें क्लिक करना होता है स्टार्ट नाउ पर। अब कई सारे यहाँ पे प्लान्स आपको मिलेंगे। काफ़ी सारे लोगों को, सब्सक्राइबर्स को ये क्वेश्चंस होते हैं कि एक्चुअल में ये वन website वाला प्लान और ये हंड्रेड website, इसमें डिफरेंस क्या है, उन्हें समझ में नहीं आता। तो let me explain you. यहाँ पे जो फर्स्ट प्लान है सिंगल WordPress, इसका मतलब ये है कि इस होस्टिंग प्लान के ऊपर आप सिर्फ एक ही website चला सकते हो, एक ही डोमेन को लिंक कर सकते हो। वेयर एज अगर ये दूसरा प्लान हम चूज़ करते हैं WordPress स्टार्टर, तो यहाँ पर आप एक ही होस्टिंग प्लान पे सौ वेबसाइट्स रन कर सकते हो, यानी बार बार आपको होस्टिंग परचेज करने की ज़रूरत नहीं है किसी भी अदर website के लिए। आप एक बार होस्टिंग परचेज करो, उस पर अप्रॉक्स हंड्रेड वेबसाइट्स को आप होस्ट कर सकते हो। सो ये प्लान उन लोगों के लिए बेटर है जो एजेंसीज वगैरह रन कर रहे हैं, कंपनीज रन करते हैं। जैसे मैं खुद की कंपनी रन करता हूँ तो मेरे पास काफ़ी सारे क्लाइंट्स हैं, तो उनकी वेबसाइट्स मैं इस वाले प्लान पे होस्ट कर देता हूँ और क्लाइंट से हम एक्स्ट्रा चार्ज करते हैं। तो यहाँ पे हमारा होस्टिंग का पैसा बच जाता है। डोमेन आपको हर बार परचेज करना होता है, होस्टिंग नहीं परचेज करनी है। तो यहाँ पे फिलहाल आपको चूज़ करना है पहला वाला प्लान जो कि है सिंगल WordPress, सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ में, जिसमें आप एक website रन कर सकते हो। तीस जी बी का एस एस डी स्टोरेज आपको मिलता है, एक ईमेल अकाउंट मिलेगा, फ्री एस एस एल आपको मिलता है। एस एस एल का मतलब होता है ये लॉक सिंबल। देखिए जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा, लिख करके आता है कनेक्शन सिक्योर, इसका मतलब आपकी website पे लोग ट्रस्ट करेंगे। तो ये लॉक सिंबल आपकी website पे भी लग करके आएगा। आफ्टर that free domain इस प्लान में आपको नहीं मिलेगा। फ्री डोमेन आपको यहाँ पे मिलता है, बट एक ही डोमेन मिलेगा, सौ डोमेन आपको नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे फिलहाल फ्री डोमेन नहीं मिलेगा, तो आपको डोमेन अलग से परचेज करना होता है। बाकी काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं, आप चाहो तो उसे पढ़ सकते हो। फिलहाल हम सिंपली ऐड टू कार्ट पे क्लिक करेंगे।
ओके, अब यहाँ पे है बिलिंग साइकिल। आपका जैसा बजट है उसके हिसाब से आप यहाँ बिलिंग साइकिल को सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आप 48 मंथ्स यानी चार साल की होस्टिंग एक साथ परचेज करते हो तो उस केस में 99 रुपीज़ पर मंथ ही पड़ती है, यानी चार साल के लिए आपको होस्टिंग मिल जाएगी चार हज़ार सात सौ बावन रुपये में। वेयर एज अगर आप दो साल के लिए लेते हो 24 मंथ्स, तो उस केस में होस्टिंग का प्राइस एक सौ उनतालीस रुपये होता है पर मंथ का, यानी एक साथ दो साल की होस्टिंग आपको मिल जाती है तीन हज़ार तीन सौ छत्तीस रुपये में। मतलब अगर आपने ये वाला प्लान परचेज कर लिया तो दो साल तक आपको होस्टिंग को रिन्यू नहीं करना पड़ेगा, आप बिल्कुल होस्टिंग से फ्री हो जाओगे। दो साल के बाद फिर आपको रिन्यूअल करना होगा। इसी तरह से यहाँ पे है ट्वेल्व मंथ्स की, जिसका कॉस्ट प्राइस पड़ता है एक हज़ार नौ सौ आठ रुपये एक साल की वेब होस्टिंग है बारह मंथ्स की। तो इसका मतलब ये है कि आपको एक साल तक फिर रिन्यूअल नहीं करवाना है, एक साल के बाद ही आपको रिन्यू करवाना पड़ेगा। तो एक मंथ की कॉस्ट ऑन एंड एवरेज यहाँ पे एक सौ साठ रुपये के आसपास निकलती है। और ये वन मंथ की होस्टिंग है जो काफ़ी महंगी पड़ती है, दो सौ निन्यानवे रुपये पर मंथ। तो इसको आपको मंथली रिन्यू करवाना होता है। तो मैं आपको रेकमेंड करूँगा कम से कम आप बारह महीने की होस्टिंग लो एक साल की, ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कर सको और सीख सको। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करते हैं और यहाँ पर है क्रिएट योर अकाउंट। तो या तो आप अपना ईमेल एड्रेस यहाँ पे मैनुअली एंटर कर सकते हो या फिर आप सोशल लॉगिन कर सकते हो जीमेल से या फेसबुक से। तो it's completely up to you. फिर जितने भी इंडिया में पेमेंट मेथड्स अवेलेबल हैं वो सारे पेमेंट मेथड यहाँ पे काम करते हैं। आपको डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करना है वहाँ से कर सकते हो, यूपीआई के थ्रू करना है, पेटीएम के थ्रू करना है, जो भी आपके पास पेमेंट मेथड अवेलेबल है उसको आप यूज़ कर सकते हो। अब कूपन कोड भी आपको यहाँ पे अप्लाई करना है, क्योंकि अब देखो यहाँ पे टोटल प्राइस कितना हो रहा है, दो हज़ार दो सौ इक्यावन रुपये चवालीस पैसे, जिसमें एक साल की आपको सिर्फ वेब होस्टिंग मिलती है। तो यहाँ पे आपको कूपन कोड अप्लाई करना है S A double D M Saddam and then seven. इसके बाद प्लस पे आप क्लिक कर दो तो आपको कुछ डिस्काउंट यहाँ पे मिल जाएगा। ओके, मतलब आई थिंक अराउंड डेढ़ दो सौ रुपये के आसपास का डिस्काउंट यहाँ पर हो चुका है। आफ्टर that आप सिंपली सबमिट सिक्योर पेमेंट पे क्लिक करोगे, पेमेंट पेज ओपन हो जाएगा और आपको होस्टिंग यहाँ पे अलॉट हो जाएगी। अब इसके बाद क्या करना होता है, आपको जब होस्टिंग परचेज कर लोगे देन आपको होस्टिंजर में लॉगिन करना है। तो होस्टिंजर में लॉगिन करने के लिए आप सिंपली वेबसाइट ओपन करोगे H O S T I N G E R dot in, आपको डॉट कॉम ओपन नहीं करना है। Now let's click on enter. Okay, after that top right corner पे देखिए बटन दिया हुआ है लॉगिन का, इस पर आप क्लिक करो। नाउ जैसे भी आपने अपना अकाउंट क्रिएट किया था वो मेथड यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। अगर आपने मैनुअली ईमेल एड्रेस एंटर किया था तो ईमेल एड्रेस और पासवर्ड आपको एंटर करना होगा यहाँ पर। मेरे केस में मैंने जीमेल के थ्रू होस्टिंजर से अकाउंट परचेज किया हुआ है, तो मैं यहाँ पे सिंपली जीमेल से लॉगिन करूँगा। ऑल राइट, तो मैंने सक्सेसफुली अपने होस्टिंजर अकाउंट में लॉगिन कर लिया है और टॉप पे लिख करके आ रहा है मेरा नाम हाय Saddam Kassim. अब ये मेरा एक बिजनेस अकाउंट है, काफ़ी सारे क्लाइंट्स की वेबसाइट यहाँ पे होस्टेड है। अप्रॉक्स पंद्रह वेबसाइट मैंने राइट now host कर रखी है और जितने भी डोमेन्स मैंने होस्ट किए हैं वो सब यहाँ पे लिखे हुए आते हैं। फिलहाल मुझे इसे ब्लर करना पड़ रहा है because of the security reasons. तो यहाँ पर बेसिकली एक डोमेन नेम है जिसको मैं आज यूज़ करने वाला हूँ, A C T L dot co dot in.
इस डोमेन पे आज हम पूरी की पूरी website बना करके देखेंगे। सो, जब आप होस्टिंग परचेज कर लोगे होस्टिंजर से, इसके बाद आपको डोमेन नेम परचेज करना होता है। डोमेन नेम परचेज करने के लिए आपको सिंपली जाना होगा डोमेन्स पर। ये डोमेन्स का टॉप पे मेन्यू होता है और यहाँ पर आप देखो टॉप राइट कॉर्नर पे आएगा फाइंड डोमेन, इस पर आप क्लिक करो, एक सर्च बॉक्स आ जाएगा। उस सर्च बॉक्स में आपको जो भी डोमेन नेम परचेज करना है वो आप यहाँ पे सर्च करोगे। जस्ट लाइक आपको डोमेन नेम सर्च करना है ice cream apps ninety nine dot com for example, ठीक है। तो आप सिंपली यहाँ सर्च बटन पे क्लिक करो। अगर ये डोमेन नेम किसी और ने पहले परचेज नहीं किया होगा तो ये डोमेन नेम आपको मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो domain is available, green tick भी है। इसका प्राइस भी आपके सामने आ जाएगा nine dollars ninety nine cents. तो या तो अगर आप इस डोमेन को परचेज करना चाहते हो then you just need to click on buy now, या फिर अगर आप सिर्फ प्रैक्टिस के लिए WordPress सीख रहे हो, अभी अभी आप रियल मार्केट में काम नहीं कर रहे हो, तो उस केस में मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ice cream apps ninety nine dot online यानी डॉट ऑनलाइन डोमेन लो। ये प्रैक्टिस के लिए बेटर है क्योंकि इसका प्राइस सिर्फ zero point nine nine dollar per year, यानी कि अप्रॉक्स पचहत्तर रुपये का एक साल का डोमेन आपको पड़ेगा। Whereas dot com domain approx सात या आठ सौ रुपये का एक साल का पड़ता है। सो ये आपके ऊपर है। डोमेन परचेज करने के लिए सिंपली आप बाय now पे क्लिक करना, पेमेंट ऑप्शंस आ जाएंगे और जैसे ही आपका डोमेन नेम परचेज हो जाता है तो वो डोमेन आपके इस डोमेन सेक्शन में दिखने लग जाएगा, यहाँ पर दिखने लग जाएगा। ओके, सो फिलहाल हम वापस चलते हैं अपने होस्टिंग मेन्यू पे। ये है हमारा होस्टिंग मेन्यू, इस पे हम जैसे क्लिक करेंगे तो इस टाइप से पैनल ओपन हो जाता है। नाउ यहाँ पर ये है domain name A C T L dot co dot in. So इस डोमेन पे बेसिकली हम website बनाने वाले हैं। आपको एक चीज़ का और ध्यान देना है कि अभी हम इस डोमेन पे WordPress इंस्टॉल करेंगे, बट WordPress इंस्टॉल करने से पहले इस डोमेन पे हम एसएसएल सर्टिफिकेट को इंस्टॉल करेंगे। आप जब होस्टिंजर से होस्टिंग परचेज करते हो तो उस केस में आपको एक फ्री एसएसएल भी मिलता है। तो पहला स्टेप क्या करना है आपको, सिंपली एसएसएल पे जाओगे, यहाँ देखो टॉप पे है एसएसएल, इस पे पहले क्लिक करना और अपने डोमेन नेम पे एसएसएल को इंस्टॉल कर लेना। Because यहाँ पर आप देखो राइट now क्या आ रहा है, एक ब्लैंक डोमेन है हमारा A C T L dot co dot in, इस पर कोई website नहीं है। साथ ही साथ में यहाँ लिख के आ रहा है सिक्योर कनेक्शन फील्ड और यहाँ पे भी लिख करके आ रहा है not secure. तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। तो इसके लिए हमें एसएसएल सर्टिफिकेट को इंस्टॉल करना होता है। तो आपको भी एसएसएल सर्टिफिकेट इस टाइप से दिखाई देगा आपके एंड पे, SSL certificate activation pending setup. तो यहाँ पे सिंपली आपको सेटअप पे क्लिक करना होता है और जो भी आपका डोमेन नेम है उस डोमेन नेम को आप इस ड्रॉप डाउन से सेलेक्ट करोगे। सो मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है A C T L dot co dot in, इसको मुझे सिक्योर करना है। आप simply install S S L button पे क्लिक कर दो, कुछ ही सेकेंड्स में एसएसएल सर्टिफिकेट आपके डोमेन नेम पे इंस्टॉल हो जाएगा। सो यहाँ पर हम देख सकते हैं प्रोसेस ऑलरेडी स्टार्ट हो गई है। ओके, और यहाँ पर आप देख सकते हो स्टेटस क्या आ रहा है, एक्टिव, मतलब एसएसएल सक्सेसफुली हमारे डोमेन नेम पे इंस्टॉल हो चुका है। नाउ एक बार फिर से इस डोमेन को रिफ्रेश करके देखते हैं, क्योंकि एसएसएल का काम होता है साइट को सिक्योर करना, तो एटलीस्ट डोमेन तो सिक्योर हो जाना चाहिए। तो जैसे ही आप रिफ्रेश करोगे देखिए ये एरर यहाँ से हट जाएगी।
हट गई। देखो स्टार्टिंग पे भी यहाँ पे नॉट सिक्योर लिख करके आ रहा था, वो भी हट चुका है। एक लॉक सिंबल आ गया और इस पर लिख करके आ रहा है कनेक्शन सिक्योर। साथ ही साथ में यहाँ पे होस्टिंजर का एक डिफ़ॉल्ट पेज आ रहा है, मतलब कोई website नहीं है बेसिकली, ये होस्टिंजर कंपनी का एक डिफ़ॉल्ट पेज है क्योंकि हमने डोमेन होस्टिंजर कंपनी से परचेज किया हुआ है। अब हम वापस चलते हैं होस्टिंजर के डैशबोर्ड पे। फिर से आपको होस्टिंजर मेन्यू पे जाना होता है और अब हमारा नेक्स्ट स्टेप है, आप यहाँ पे देख सकते हो डोमेन और होस्टिंग तो परचेज कर लिया, इंस्टॉल WordPress। WordPress सॉफ्टवेयर को अपने डोमेन नेम पे इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ पे सिंपली डोमेन के जस्ट बाद में आपको मिलेगा manage button, let's click on it. Okay, so ये है होस्टिंजर का सी पैनल जहां से हम अपने डोमेन नेम पे WordPress को इंस्टॉल करेंगे। काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिलेंगे। सो राइट now आपको जाना होता है website वाले सेक्शन में और यहाँ पे आपको मिलेगा ऑटो इंस्टॉलर। WordPress में मत जाइए, डायरेक्टली आप जाओ ऑटो इंस्टॉलर पे। ओके, एक नई स्क्रीन यहाँ पे लोड हो जाएगी। नाउ यहाँ पर आप देखो बॉटम में क्या दिया हुआ है, WordPress. तो यहाँ पे सिंपली आप सेलेक्ट करो WordPress. इसके बाद एक फॉर्म आपके सामने आ जाएगा just like this. Okay, so इस फॉर्म को हमें सिंपली फिलअप करना होता है। अब पहली चीज़ सबसे ऊपर दिया है डिस्क्रिप्शन, इसे आपको बिल्कुल टच नहीं करना है। यहाँ पे दिया हुआ है प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल मतलब जो आपकी साइट को सिक्योर करता है। तो राइट now HTTP है, मतलब साइट सिक्योर नहीं रहेगी। तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होता है HTTPS, okay, क्योंकि हम SSL already install कर चुके हैं। इसके बाद जिस डोमेन के ऊपर WordPress को इंस्टॉल करते हैं वो डोमेन यहाँ पे सिलेक्टेड होता है। नेक्स्ट वाला जो बॉक्स है एंटर सब कैटेगरी, इसमें आपको कुछ भी फिल नहीं करना है। मेक श्योर आपका इसमें स्पेस भी नहीं होना चाहिए। Then after overwrite existing files checked है, इसे चेक्ड ही रहने दीजिएगा। अब यहाँ पर हम अपने WordPress के लिए यूजर नेम और पासवर्ड क्रिएट करेंगे। ये आपकी WordPress website के बैकएंड का यूजर नेम और पासवर्ड होता है। तो फिलहाल मैं आगे आपको बताऊंगा इसे कहाँ यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे आप कोई सा भी यूजर नेम क्रिएट कर सकते हो अल्फा न्यूमेरिक में, जस्ट लाइक Saddam789, और एक पासवर्ड भी हम यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे something like okay. After that यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर ईमेल एड्रेस एंटर करना होता है, तो यहाँ पे आप अपना ईमेल एड्रेस एंटर कर सकते हो। सो इन केस अगर मान लीजिए आप WordPress का यूज़र नेम या पासवर्ड भूल गए तो आप सिंपली इस ईमेल पे रीसेट लिंक सेंड कर सकते हो और पासवर्ड रिकवर कर लोगे। और यहाँ पे website का टाइटल यानी website का नाम हम दे सकते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पे देने वाला हूँ just like digital wall nutritionist. Okay, तो ये चार फील्ड हमें यहाँ पे फिलअप करनी होती है, user name, password, administrator email and website title. और यहाँ पे डोमेन सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ पे है प्रोटोकॉल। बस इसके अलावा आपको कोई भी ऑप्शन टच नहीं करना है। सिंपली आप इंस्टॉल पे क्लिक कर दीजिए। कुछ ही सेकेंड्स में WordPress आपके डोमेन नेम पे इंस्टॉल हो जाएगा। So we just need to wait for it. Okay, देखिए WordPress हमारे डोमेन नेम पे सक्सेसफुली इंस्टॉल्ड हो चुका है। जब इस टाइप की स्क्रीन आपके सामने लोड हो जाएगी दैट मीन्स WordPress इंस्टॉल हो गया। अब हम चलते हैं वापस अपने डोमेन नेम पर। यह है हमारा A C T L dot co dot in. एक बार अपने इस पेज को रिफ्रेश करके देखते हैं।
सो, यहाँ पे आप देख सकते हो एक डिफ़ॉल्ट टाइप की website बन करके आ गई। एक बार फिर से इसको रिफ्रेश करते हैं। अभी इससे पहले होस्टिंजर का पेज आ रहा था बट राइट now यहाँ पे एक बेकार सी website बन के आ गई है। Don't worry, अभी ये website तो है एटलीस्ट, बेकार सी है बट चलेगा, website है, ठीक है। अब इस website को हम स्टनिंग बनाएंगे। सो राइट now हमने कितने स्टेप्स यहाँ पे कंप्लीट कर लिए हैं। डोमेन नेम हमारा और होस्टिंग कंप्लीट हो चुका है, WordPress इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। अब हम अपने WordPress के डैशबोर्ड में लॉगिन करेंगे। तो आपको यहाँ पे एक चीज़ को समझना होगा, ये वाला जो एरिया होता है, यानी आपने मेन डोमेन ओपन किया है A C T L dot co dot in. जब भी कोई यूज़र इस डोमेन को एंटर करेगा तो जो सामने चीज़ आती है, मतलब जो स्क्रीन उसके सामने आती है, उसे हम कहते हैं फ्रंट एंड। यानी जो यूज़र अपने एंड पे देखता है उसे कहते हैं फ्रंट एंड, और जो हम एक्सेस कर सकते हैं, यानी आप एज अ एडमिन एक्सेस कर सकते हो, आप वहां से लॉगिन करके पेजेस क्रिएट कर सकते हो, उसे कहते हैं बैक एंड। तो एडमिन पैनल को ही हम बैक एंड भी कहते हैं, और फ्रंट एंड यानी जो सारे यूजर्स देखते हैं। तो अब हमें अपनी website का बैक एंड ओपन करना होगा। बैक एंड ओपन करने के लिए पहले आप टाइप करो domain name A C T L dot co dot in, या जो भी आपने डोमेन नेम लिया हुआ है। इसके बाद आप लगाओगे फॉरवर्ड स्लैश, then small में लिखो डब्ल्यू पी, then minus या hyphen A D M I N. जैसे ही आप एंटर करोगे ये आपसे यूजर नेम और पासवर्ड मांगेगा, लाइक this, ठीक है। देखिए यूजर नेम और पासवर्ड मांग रहा है, ऑलरेडी ऑटो सेव्ड है, that's why यहाँ पे इस टाइप से आ गया, बट कोई इशू नहीं है। अब यहाँ पे आपको कौन सा यूजर नेम और कौन सा पासवर्ड पुट करना है, जो यूजर नेम और पासवर्ड हमने WordPress के इंस्टॉलेशन फॉर्म पे क्रिएट किया था। तो मैंने क्रिएट किया था Saddam 789 और एक पासवर्ड क्रिएट किया। ओके, सो आप जो भी पासवर्ड क्रिएट करोगे वो भी आप यहाँ पुट कर दोगे। आफ्टर that remember मी कर लेते हैं तो हमारी डिटेल सेव हो जाती है। And then after login button पे आप क्लिक करो, ये ब्राउजर में सेव कर लेते हैं ताकि नेक्स्ट टाइम हम बार बार मैनुअली एंटर ना करना पड़े। सो, ये है हमारा WordPress का डैशबोर्ड, जिसे आप एडमिन पैनल भी कह सकते हो, बैकएंड पैनल भी कह सकते हो। सो बेसिकली पूरी की पूरी website यहीं से मैनेज होती है। हम पेजेस यहीं से क्रिएट करते हैं, मेन्यूज क्रिएट करते हैं, कंटेंट क्रिएट करते हैं, हर एक चीज़ आप इसी पैनल से क्रिएट करते हो। और ये पैनल सिर्फ वही एक्सेस कर सकता है जिसके पास WordPress का लॉगिन आईडी और पासवर्ड होगा। तो ऑफकोर्स आप एज अ website ओनर हो, आप website के एडमिन हो, तो आपके अलावा इस पैनल को और कोई भी एक्सेस नहीं कर सकता। नाउ अब यहाँ पे कुछ एलिमेंट्स मैं आपको समझाता हूँ। आप लेफ्ट हैंड साइड पे देखो काफ़ी सारे यहाँ पे टैब्स अवेलेबल हैं, जैसे कि ये डैशबोर्ड है, तो राइट now dashboard open है। इसके बाद है पोस्ट्स, तो जैसे ब्लॉग पोस्ट वगैरह लोग लिखते हैं, आर्टिकल्स लिखते हैं, तो वो पोस्ट यहाँ से लिखी जाती है। इस सेक्शन पे हम बाद में आएंगे। फिर है हमारे पास मीडिया। आप अपनी website में जब भी पेजेस वगैरह क्रिएट करोगे तो उस केस में उन पेजेस पे आप इमेजेस भी अपलोड करोगे, वीडियोस भी अपलोड करोगे, कई बार फाइल्स वगैरह अपलोड करते हो, जैसे पीडीएफ फाइल्स है, डॉट डीओसी फाइल्स हैं, तो ये सारी चीज़ें एज अ मीडिया कंसीडर्ड होती हैं। वो सारी फाइल्स आपकी मीडिया में लाइब्रेरी के अंदर स्टोर होती जाती हैं। तो इस पर भी हम बाद में आएंगे और मैं आपको इसको यूज़ करना सिखाऊंगा। ये है पेजेस का सेक्शन जहां से हम पेजेस क्रिएट करते हैं, just like home, about us, services, contact us, ये आप जितने चाहो उतने पेजेस यहाँ से क्रिएट कर सकते हो।
देन आफ्टर है कमेंट्स सेक्शन। कमेंट सेक्शन में वो सारे कमेंट्स डिस्प्ले होंगे जो लोग हमारी पोस्ट पे ड्रॉप करते हैं। यानी अगर आपने एक आर्टिकल पब्लिश कर रखा है, उस पर लोगों ने अगर कमेंट्स किया है तो वो सारे कमेंट्स यहाँ पे डिस्प्ले होते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर। इस पर भी हम बाद में आएंगे। फिर यहाँ पे दो प्लगइन्स हैं, ये भी मैं बाद में समझाऊंगा, ये एक्स्ट्रा ऑप्शंस हैं। ये WordPress का बेसिकली डिफ़ॉल्ट पार्ट नहीं होता है। इसके बाद है अपीयरेंस। तो अपीयरेंस में आपको मिलेगा थीम्स। यहाँ से हम website में थीम्स को इंस्टॉल करते हैं, मतलब हमारी website किस टाइप की दिखाई देगी तो उसे हम कहते हैं थीम। यानी थीम डिफाइन करती है कि एक्चुअल में website का डिज़ाइन कैसा होगा। तो आज की डेट में हम यहाँ पे एक थीम भी इंस्टॉल करने वाले हैं जो कि 100% फ्री ऑफ कॉस्ट थीम है, काफ़ी लाइट वेट थीम है और बहुत फास्ट लोड होती है। आफ्टर दैट ये है प्लगइन्स का सेक्शन। प्लगइन्स का मतलब एक ऐसे सॉफ्टवेयर के पैकेजेस होते हैं, स्क्रिप्ट्स का पैकेज होता है जो आपकी website में फंक्शनैलिटीज़ को ऐड करता है। जैसे मान लीजिए अगर आपको कॉन्टैक्ट फॉर्म क्रिएट करना है, इंक्वायरी फॉर्म क्रिएट करना है, तो उसके लिए आपको एक कॉन्टैक्ट फॉर्म का प्लगइन इंस्टॉल करना होगा, क्योंकि कॉन्टैक्ट फॉर्म बेसिकली एक फंक्शनैलिटी होती है। यूज़र फॉर्म को फिल कर देता है, जैसे ही सबमिट करेगा तो वो सारी डिटेल एक ईमेल एड्रेस पे सेंड हो जाती है। तो बेसिकली ये एक फंक्शनैलिटी हो गई, ना कि डिज़ाइन है। तो फंक्शनैलिटीज ऐड करने के लिए हमें प्लगइन्स को इंस्टॉल करना होता है और website के डिज़ाइन किस टाइप का होगा उसके लिए हम थीम इंस्टॉल करते हैं। इसके बाद काफ़ी सारे और भी सेक्शंस यहाँ पे अवेलेबल हैं, जैसे यूज़र्स है, तो इसमें आप चाहो तो एक नया यूज़र ऐड कर सकते हो एज अ एडमिन, मतलब जो यूज़र नेम पासवर्ड आपने एंटर किया था तो आप चाहो तो एक नया अकाउंट भी क्रिएट कर सकते हो किसी और के लिए, बट राइट now इसकी फिलहाल हमें ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। एंड देन आफ्टर काफ़ी और भी टूल्स यहाँ पे अवेलेबल हैं, ऑप्शंस अवेलेबल हैं, फिलहाल इसकी हमें ज़रूरत नहीं है। अब सबसे पहले एक काम करते हैं, यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि ऑप्टेन मॉन्स्टर है, डब्ल्यू पी फॉर्म्स है, ये all in one W P migration है, all in one S E O है, लाइट स्पीड कैश है और इनसाइट्स है। ये सारे WordPress के डिफ़ॉल्ट ऑप्शन नहीं होते हैं, बट जब आप होस्टिंजर में WordPress इंस्टॉल करते हो अपने डोमेन नेम पर, तो ये कुछ प्लगइन्स हैं जो बाय डिफ़ॉल्ट इंस्टॉल होके आपको मिलते हैं। तो हमें इन प्लगइन्स को अपनी website में से पहले हटाना होगा, क्योंकि जितने ज़्यादा यूजलेस प्लगइन्स आप अपनी साइट पे यूज़ करोगे आपकी website उतनी ही स्लो हो जाएगी। तो कम से कम प्लगइन को आपको यूज़ करना है, सिर्फ वो प्लगइन यूज़ कीजिए जो आपके काम के हैं। तो फालतू के प्लगइन्स को हटाने के लिए आपको जाना होता है प्लगइन्स में, और यहाँ पर है इंस्टॉल्ड प्लगइन्स, इस पर आप क्लिक करो तो जितने भी प्लगइन्स हमारी website में अभी तक इंस्टॉल्ड हैं उनकी सारी लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी। ओके, सो आप यहाँ पर देख सकते हो Akismet anti spam, all in one S E O, all in one W P migration, ऐसे काफ़ी सारे और भी प्लगइन्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। अब यहाँ पे आपको एक डिफरेंस दिखाई देगा, जो टॉप का प्लगइन है एक्किसमेट एंटी स्पैम, देखो इसका टेक्स्ट बोल्ड नहीं है, whereas all in one S E O bold है, ये वाला भी बोल्ड है और ये वाला भी बोल्ड है। अब इसमें डिफरेंस क्या है, क्या मतलब है इसका?
इसका मतलब ये है कि एक्िस्मेट एंटी स्पैम एक ऐसा प्लगइन है जो आपकी WordPress website में इंस्टॉल्ड है, बट ये एक्टिवेटेड नहीं है, मतलब ये सिर्फ पड़ा हुआ है, अभी ये काम नहीं कर रहा है। Whereas all in one SEO एक ऐसा प्लगइन है जो आपकी WordPress website में इंस्टॉल्ड भी है और एक्टिवेटेड भी है, मतलब ये काम कर रहा है, फंक्शनैलिटी इसकी एक्टिव है, बट इस वाले प्लगइन की फंक्शनैलिटी एक्टिव नहीं है। All in one W P migration जो प्लगइन है ये भी हमारी website में इंस्टॉल्ड भी है और एक्टिवेटेड भी है। तो जितने भी प्लगइन्स एक्टिवेटेड होते हैं उनके सारे ऑप्शंस हमें लेफ्ट हैंड साइड पे इस टाइप से दिखाई देंगे। जैसे देखिए all in one W P migration है तो यहाँ पे दिख रहा है all in one W P migration. इसी तरह से all in one S E O है तो देखिए ये भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इसी तरह से यहाँ पे लाइट स्पीड कैश है वो भी यहाँ पे दिख रहा है। सो फिलहाल एक काम करते हैं, हम सारे प्लगइन्स को एक साथ सेलेक्ट करेंगे। तो इस वाले चेकबॉक्स से सारे प्लगइन एक साथ सेलेक्ट हो जाते हैं। अब जो प्लगइन ऑलरेडी डीएक्टिवेटेड हैं, मतलब एक्टिव नहीं है, उन्हें तो आप अनचेक कर दो, ठीक है, इसे अनचेक कर दिया। इसके बाद ये जो प्लगइन है लाइट स्पीड कैश, इस प्लगइन को भी अनचेक रखो क्योंकि हमें इस प्लगइन को अपनी website में रखना होगा। ये प्लगइन website की स्पीड को इम्प्रूव करता है। और बाकी जितने भी अदर प्लगइन्स हैं जो पहले से सिलेक्टेड हैं, इन्हें हम पहले करेंगे डीएक्टिवेट। तो सेलेक्ट करने के बाद आप जाओ बल्क एक्शंस पे और यहाँ पे है डीएक्टिवेट, क्लिक करो एंड then apply. तो सारे प्लगइन्स डीएक्टिवेट हो जाएंगे, ठीक है। देखो ऑलमोस्ट सारे प्लगइन डीएक्टिवेटेड हैं, सिर्फ लाइट स्पीड कैश एक ऐसा प्लगइन है जो एक्टिव है। That is the reason left hand side पे भी लाइट स्पीड कैश का ऑप्शन है। बाकी सारे ऑप्शंस यहाँ से देखिए हट चुके हैं। अब इसके बाद फिर से एक बार पूरे चेक बॉक्स को सेलेक्ट करो, सारे प्लगइन सेलेक्टेड हो चुके हैं। नाउ लाइट स्पीड कैश को छोड़ देंगे, बाकी सारे प्लगइन सेलेक्टेड हैं, एक साथ इनको डिलीट कर देते हैं ताकि हमारी website से ये कचरा हट सके। तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करो delete, then apply and then okay. तो जितने भी प्लगइन्स हमारी website में काम के नहीं हैं वो सारे प्लगइन्स ऑटोमेटिकली हट जाएंगे। हट गए। एक बार इस पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। सो, अब आप यहाँ पे देख सकते हो लाइट स्पीड कैश ही इंस्टॉल और एक्टिवेटेड प्लगइन है, बाकी सारे फालतू के प्लगइन्स हट चुके हैं। ओके, अब हम चलते हैं अपीयरेंस में और अपीयरेंस में आपको क्लिक करना है थीम्स, ताकि हम एक नई थीम यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे। राइट now जो थीम इंस्टॉल्ड है उसका नाम है 2022। हर साल WordPress एक नई थीम आपके लिए रिप्रेजेंट करता है, आपकी WordPress website में इंस्टॉल कर देता है। तो अभी ईयर चल रहा है 2022 जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो उस केस में थीम का नाम है 2022 जो कि लेटेस्ट डिफ़ॉल्ट थीम है। इससे पहले 2021 आई थी, फिर 2020 आई थी। अब थीम के केस में भी सेम रूल है जैसा प्लगइन्स में है कि किसी भी थीम को आपको पहले इंस्टॉल करना होता है फिर एक्टिवेटेड करना होता है। तो राइट now यहाँ पे देखिए एक थीम एक्टिव है 2022, और 2022 इस टाइप से दिखाई देगी। राइट now देखो सही तरीके से दिख नहीं रही है, कोई बात नहीं है। एक बार हम एक काम कर लेते हैं, कैश मेमोरी क्लियर कर लेते हैं। अब ये क्या चीज़ है सब आप आगे सीखोगे। अब हम होम पेज को एक बार रिफ्रेश करके देखते हैं पहले कि एक्चुअल में कोई चेंजेस होते हैं नहीं। देखो ये कंप्लीटली चेंज हो चुका है। तो ये है 2022 थीम जो कि इस टाइप की दिखाई देती है। अभी हम इस पेज को बहुत स्टनिंग बनाने वाले हैं, बहुत खूबसूरत बनाएंगे इस पेज को, ठीक है। नाउ अब एक नई थीम यहाँ पे हम इंस्टॉल करने वाले हैं क्योंकि हमें इस डिफ़ॉल्ट थीम को हटाना है। तो न्यू थीम को इंस्टॉल करने के लिए आप थीम्स के अंदर यहाँ पे दिया होता है ऐड न्यू, इस पर आप क्लिक करो। जैसे ही आप क्लिक करोगे ये है WordPress की डायरेक्टरी जहाँ पे सारी फ्री थीम्स अवेलेबल हैं। थीम का मतलब ये है अगर आप ये वाले थीम इंस्टॉल करोगे जिसका नाम है एस्ट्रा तो आपकी website इस टाइप की दिखाई देगी जैसा इमेज में दिख रहा है। इसी तरह से हेलो एलिमेंटर नाम की एक थीम है, अगर आप इसे इंस्टॉल कर दोगे तो आपकी जो website है वो हेलो यानी इस टाइप की दिखाई देने वाली है। इसी तरह से काफ़ी सारे थीम्स के प्रीव्यूज़ यहाँ पर हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं एस्ट्रा थीम, इसे इंस्टॉल कर लेना है। अगर आपको एस्ट्रा यहाँ पे नहीं दिखती है तो आप यहाँ पे सर्च थीम वाले बॉक्स में सर्च करोगे A S T R A Astra. तो देखो ये एस्ट्रा थीम आ चुकी है, इसे आप सिंपली इंस्टॉल कर लीजिए। जैसे ही इंस्टॉल हो जाएगी इसके बाद आपको इसे एक्टिवेट करना होगा। ओके, एक्टिवेट कर लेते हैं। सो हमने राइट now एस्ट्रा थीम को एक्टिवेट किया है and that is the reason देखो अपीयरेंस के अंदर थीम्स में यहाँ पे एस्ट्रा को दिखा रहा है एक्टिव, बाकी जितनी भी थीम्स है उनके नाम के आगे कहीं पर भी एक्टिव नहीं लिखा है। ये वाली थीम पहले एक्टिव थी 2022, देखो अब यहाँ पे एक्टिव नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि आप एक टाइम पे एक से ज़्यादा थीम को इंस्टॉल तो कर सकते हो, but at the same time सिर्फ एक ही थीम एक्टिवेट होती है। या तो आप इसे एक्टिवेट कर लो या फिर इसे कर लो या फिर इसे कर लो, सारी थीम एक साथ एक्टिवेटेड नहीं हो सकती। अब जैसे ही हमने थीम को यहाँ पे एक्टिवेट किया है तो एक बार चलते हैं अपने इस फ्रंट पेज पे, इसे हम कहते हैं फ्रंट पेज। रिफ्रेश करके देखते हैं कोई चेंजेस हुए या नहीं। सो आप यहाँ पे देख सकते हो लेआउट कंप्लीटली चेंज हो चुका है, पूरा का पूरा डिज़ाइन ही चेंज हो गया। तो ये बेसिकली थीम का काम होता है कि एक्चुअल में आपकी website कैसी दिखने वाली है। बट I know ये भी अभी काफ़ी अच्छी नहीं लग रही है, बट नो वरीज, हम इसको बहुत ब्यूटीफुल बनाएंगे। अब पहले आप एक चीज़ समझ लो, website के एलिमेंट्स क्या होते हैं। देखो सबसे ऊपर वाली ये जो पट्टी है इसे कहते हैं हम हेडर। जैसे हमारी बॉडी में हेड सबसे ऊपर का पार्ट होता है, इसी तरह से website में भी सबसे ऊपर का पार्ट होता है हेडर। इसके बाद सबसे नीचे ये दिया हुआ है कॉपीराइट, देन यहाँ पे website का नाम वगैरह लिखा हुआ है, तो इसे कहते हैं हम फुटर। हमारी बॉडी में भी फुट सबसे नीचे है, website में भी फुटर सबसे नीचे होता है। और हेड और फुट के बीच में कौन सा पार्ट रह गया? बॉडी। इसी तरह से website में भी हेडर और फुटर के बीच में जितना भी एरिया है ये वाला, ये सब बॉडी एरिया कहलाता है। ठीक है, तो बॉडी एरिया में ही कंटेंट क्रिएट किया जाता है। कंटेंट का मतलब क्या होता है? Text, images, headings, buttons, videos, PDF, सब चीज़ें कंटेंट कहलाती हैं। ऑलराइट, आई होप अभी आपको इतना समझ में आ रहा होगा। अब इसके बाद यहाँ पर आप देखो बॉडी एरिया भी दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। ये वाइट वाला एरिया दिख रहा है और ये वाला एरिया है। ये पूरा बेसिकली बॉडी एरिया होता है, लेकिन ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। तो लेफ्ट वाला जो एरिया है हेलो वर्ल्ड लिखा है, ये एक डिफ़ॉल्ट पोस्ट होती है WordPress में, जो हमेशा जब भी आप WordPress इंस्टॉल करोगे तो सबसे स्टार्टिंग में होम पेज पे आपको ये पोस्ट दिखाई देगी। सो ये जो हेलो वर्ल्ड लिखा हुआ है और ये पोस्ट लिखी है, ये बेसिकली बॉडी एरिया में डिस्प्ले हो रही है। Where as right hand side पे आप देखो, ये कहलाता है साइड बार, मतलब साइड में एक वर्टिकल बार है जिसमें आप कुछ कंटेंट वगैरह पुट कर सकते हो, जैसे कि सर्च बॉक्स है, रिसेंट पोस्ट है, रिसेंट कमेंट्स हैं, काफ़ी सारी और भी चीज़ें। तो फिलहाल हमें एक काम करना है, जितने भी पेज हमारे website पे होने वाले हैं, चाहे वो होम पेज हो, चाहे वो अबाउट पेज हो, कॉन्टैक्ट हो, सारे पेजेस पे से हमें साइड बार को हटाना होता है। ये साइड बार की हमें फ़िलहाल कोई ज़रूरत नहीं होती है। और जब साइड बार हट जाएगा तो ये जो वाइट वाला एरिया है, जिसे हम कह सकते हैं बॉडी का कंटेंट एरिया, ये पूरा यहाँ तक स्ट्रेच हो जाएगा। मतलब इसे ज़्यादा जगह मिल जाएगी कंटेंट डिस्प्ले करवाने के लिए, ठीक है। तो फिलहाल हमने इतना कर लिया है कि थीम को भी इंस्टॉल कर लिया। अब हम चलते हैं वापस अपनी चेकलिस्ट पे। तो क्या-क्या चीज़ें हमने कर ली हैं, डोमेन नेम हो गया, WordPress इंस्टॉल हो गया, इंट्रोडक्शन ऑफ WordPress डैशबोर्ड भी हो चुका है, और इंस्टॉल अ फ्री थीम, तो हमने फ्री थीम को इंस्टॉल कर लिया है। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप है install plugins, Elementor, Elementor Pro और डिसेबल गटेनबर्ग। अब ये तीन प्लगइन्स हैं जो हमें इंस्टॉल करने हैं। तो आप वापस चलो WordPress के डैशबोर्ड में, Hostinger को बंद कर देते हैं यहाँ से। ओके, अब पहले हम प्लगइन इंस्टॉल करेंगे एलिमेंटर। तो प्लगइन इंस्टॉल करने के लिए आप जाओगे प्लगइन्स में और यहाँ पर क्लिक करोगे ऐड न्यू। अब दो प्लगइन्स तो फ्री हैं, पहला है D I S A B L E disable G U T E N B E R G, disable Gutenberg. ये बेसिकली एक प्लगइन है जो कि गटनबर्ग पेज बिल्डर को डिसेबल कर देगा। राइट now जब आप WordPress को इंस्टॉल करते हो तो उस केस में गटनबर्ग नाम का एक पेज बिल्डर है, वो बाय डिफ़ॉल्ट एक्टिव रहता है। तो उस पेज बिल्डर को हम हटाएंगे और एलिमेंटर पेज बिल्डर को यूज़ करेंगे। अब ये पेज बिल्डर क्या चीज़ है, आपको हो सकता है क्वेश्चन आ रहा हो पेज बिल्डर क्या होता है। पेज बिल्डर का मतलब एक ऐसा प्लगइन जिसके अंदर पहले से ही बटन्स भी बना होता है, हेडिंग भी बनी होती है, इमेजेस भी होती हैं, सब कुछ पहले से बना बनाया होता है। बस आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करके सेटिंग्स को चेंज कर देना है। तो पेज बिल्डर की हेल्प से आप पूरे के पूरे पेज को डिज़ाइन करते हो, ठीक है। तो ये गटनबर्ग जो है बेसिकली एक पेज बिल्डर है, इसे हम पहले यहाँ से हटा देंगे क्योंकि इसका लेआउट काफ़ी अच्छा नहीं होता है, वेयर एज एलिमेंटर जो प्लगइन है उसका लेआउट काफ़ी अच्छा होता है। तो पहले आपको एक्टिव कर देना है डिसेबल गटनबर्ग, तो गटनबर्ग पेज बिल्डर हट गया। इसके बाद आप टॉप पे चलो ऐड न्यू। अब यहाँ पे हम सर्च करेंगे E L E M E N T O R Elementor.
तो एलिमेंटर एक फ्री पेज बिल्डर प्लगइन है, या आप यूँ कह सकते हो website बिल्डर प्लगइन है। फाइव मिलियन से भी ज़्यादा एक्टिव इंस्टॉलेशन है, मतलब 50 लाख website से भी ज़्यादा website पे राइट now ये यूज़ हो रहा है। ऑलमोस्ट साढ़े चार स्टार रेटिंग्स हैं। सिंपली इस प्लगइन को आप इंस्टॉल करोगे और एक्टिवेट करोगे। सो, हमने यहाँ पे दो प्लगइन्स को इंस्टॉल किया है, एक है डिसेबल गटेनबर्ग और दूसरा है एलिमेंटर। ठीक है, एक एलिमेंटर का प्रीमियम वर्जन भी आता है, वो फिलहाल हम बाद में यूज़ करेंगे। राइट now हम यहाँ पे एलिमेंटर का फ्री वर्जन यूज़ करने वाले हैं और disable Gutenberg page builder. Now अब हम चलते हैं वापस अपनी चेकलिस्ट में। हमने प्लगइन्स को भी क्रिएट कर लिया है। टोटल पाँच पॉइंट यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। नेक्स्ट पॉइंट है क्रिएट पेजेस। अब हमें पेज क्रिएट करना है, तो पेज क्रिएट करने के लिए आप सिंपली पेजेस पे जाओगे और यहाँ पे लिखा होता है ऐड न्यू। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे एक नया पैनल आपके सामने आ जाएगा। ओके, सो ये वो स्क्रीन है जहाँ से हम पेजेस को क्रिएट करते हैं। राइट now एक काम करते हैं, जो मैसेज ऊपर आ रहा है thank you for installing Astra, Astra theme का welcome message है, इसे बंद कर देते हैं। ओके, अब आप यहाँ पे देखो ऐड टाइटल, इसमें आप पेज का नाम डालोगे। जैसे कि मान लीजिए आपको पेज क्रिएट करना है होम, तो आपने होम डाल दिया यहाँ पर। ओके, आफ्टर that ये कंटेंट एरिया है, कुछ टेक्स्ट वगैरह अगर आपको यहाँ पे लिखना है तो वो आप यहाँ पे लिख सकते हो। बट ये एक क्लासिक एडिटर है, यहाँ पे आप बहुत ज़्यादा डिज़ाइनिंग नहीं कर सकते इस वाले एरिया में। अगर आपको डिज़ाइनिंग वगैरह करनी है, चेंजेस मतलब कलर्स वगैरह बैकग्राउंड लगाना है, एनिमेशंस लगाने हैं, तो उस केस में हम ये एलिमेंटर यूज़ करते हैं, एडिट विद एलिमेंटर जो लिखा हुआ है। फिलहाल अब इसको एज इट इज़ छोड़ते हैं। अब राइट हैंड साइड पे कुछ और ऑप्शंस को आपको यहाँ पे समझना है, जैसे कि ये लिखा हुआ है एस्ट्रा सेटिंग्स, तो ये एस्ट्रा थीम की सेटिंग्स का बॉक्स है। ये ऑप्शन आपको तभी मिलेगा, यानी ये बॉक्स आपको तभी मिलेगा जब आप एस्ट्रा थीम अपने website पे यूज़ कर रहे हो। तो राइट now यहाँ पे देखिए दिया हुआ है साइड बार, इसकी सेटिंग आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। अभी राइट now side bar में सेट है कस्टमाइजर सेटिंग, तो आप यहाँ क्या करो, नो साइड बार कर दो, यानी कि साइड बार यहाँ से कंप्लीटली हट जाएगा। अब एक काम करते हैं, हमने साइड बार को नो साइड बार कर दिया। अब जो भी चेंजेस आप यहाँ पे करोगे, इसके बाद आपको इस पेज को या तो पब्लिश करना होता है या फिर अपडेट करना होता है। देखिए पेज पब्लिश हो गया, ये लिख करके आया पेज पब्लिश्ड व्यू पेज। तो एक काम करते हैं, इस लिंक को ओपन कर लेते हैं न्यू टैब में, ब्राउज़र के न्यू टैब में ओपन कर लिया। देखिए साइड बार हट गया है ना। अभी ये होम पेज यहाँ पे खुला है, इस पर नहीं हटा है बिकॉज ये होम वाला पेज नहीं है, होम वाला पेज तो ये है, ठीक है। तो इस पर हमने साइड बार को हटा दिया। अब दूसरी चीज़ यहाँ पे क्या है, देखो वाइट वाले एरिया की यहाँ पे विड्थ तो बढ़ गई है, यानी ये बॉडी एरिया है, विड्थ तो बढ़ चुकी है, लेकिन अभी भी इसके लेफ्ट हैंड साइड पे और राइट हैंड साइड पे कुछ स्पेस आ रहा है।
मतलब अगर आप होम नाम के पेज के ऊपर जो भी कंटेंट क्रिएट करोगे तो वो सिर्फ यहाँ से स्टार्ट होकर के यहाँ पे एंड हो जाएगा, इस ब्राउज़र की पूरी विड्थ को ऑक्यूपाई नहीं करेगा। तो इसके लिए अब एक काम करते हैं, हम वापस चलते हैं होम पेज के बैक एंड में और यहाँ पे एक सेटिंग और करेंगे। देखो ये लिखा है कंटेंट लेआउट, तो right now customiser setting selected है। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होता है फुल विद स्ट्रेच्ड, मतलब पूरी विद हो जाएगी और साथ में स्ट्रेच भी हो जाएगा, मतलब खिंच जाएगा, कोई एक्स्ट्रा वाइट स्पेस होगा तो वो हट जाएगा। फिर से एक बार आप पेज को अपडेट कर दो, जो भी चेंजेस करो उसके बाद पेज को अपडेट करना होता है। अब हम एक बार फिर से अपने होम पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। देखिए लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड से जो ग्रे कलर का स्पेस था वो हट चुका है। इसका मतलब अब जो भी कंटेंट आप यहाँ पे क्रिएट करोगे वो फुल विद को ऑक्यूपाई करने वाला है। और नेक्स्ट चीज़ यहाँ पे है होम। अब ये होम क्या है? होम पेज का टाइटल है। आपने होम नाम का पेज क्रिएट किया है तो उसका टाइटल यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। हमें टाइटल डिस्प्ले नहीं करवाना है, तो इसके लिए वापस आप बैकएंड में चलो और यहाँ एक्स्ट्रा सेटिंग्स में ही आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिसेबल टाइटल, आप इसे कर दो चेक। साथ ही साथ में आप डिसेबल ब्रेड क्रम्ब भी करना और डिसेबल फीचर्ड इमेज भी कर देना। ये तीनों ऑप्शंस यहाँ पे आपको सेलेक्ट करने हैं और इसके बाद अपडेट कर देना है। तो यहाँ पे कितनी सेटिंग्स आपको करनी होती है, हर एक पेज में आपको ये सेटिंग करनी है। साइड बार करोगे no side bar, content layout कर दोगे फुल विद स्ट्रेच्ड और बाकी disable title, disable bread crumb और disable featured image. After that page को अपडेट कर दीजिए। अब हम होम पेज को रिफ्रेश करके देखते हैं। Here we go. सो आप देखो यहाँ से बॉडी एरिया कंप्लीटली हट चुका है, कंप्लीटली रिमूव हो गया। ये टॉप वाला एरिया हेडर का था और ये बॉटम वाला एरिया फुटर का था। तो हेडर और फुटर आपस में स्टिक हो गए, मतलब फुटर नीचे से उठ के ऊपर आ गया। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि बॉडी में कोई कंटेंट ही नहीं है, हमने अभी कुछ रखा ही नहीं है बॉडी के अंदर, बॉडी बिल्कुल खाली है। जब बॉडी में कुछ है ही नहीं तो गैप तो होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। तो that means वो गैप बिल्कुल ख़त्म हो गया। अब जैसे जैसे आप इसमें टेक्स्ट, इमेजेस वगैरह पुट करते जाओगे होम पेज पे, फुटर अपने आप नीचे शिफ्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए अब हम कंटेंट क्रिएट करते हैं अपने इस होम पेज के ऊपर। बट उससे पहले हम कुछ पेजेस यहाँ पे क्रिएट करने वाले हैं, क्योंकि हमारे स्टेप के हिसाब से पहले हमें सारे पेजेस क्रिएट करने हैं। तो वापस चलते हैं हम डैशबोर्ड में और यहाँ पर फिर से आप क्लिक करो ऐड न्यू पे। पेजेस में देखिए ऐड न्यू दिया है, इस पे या तो आप क्लिक कर सकते हो या फिर टॉप पे दिया है ऐड न्यू, इस पे भी आप क्लिक कर सकते हो। तो जितने भी रिक्वायर्ड पेजेस हैं वो आप यहाँ पे क्रिएट कर लोगे। जैसे कि मैं यहाँ पे क्रिएट करूँगा अबाउट अस, इसके बाद इसको पब्लिश कर दो। तो हालांकि एक ब्लैंक पेज हम यहाँ पब्लिश कर रहे हैं, कंटेंट बाद में क्रिएट कर सकते हैं। फिर से आप ऐड न्यू पे क्लिक करोगे और इसके बाद आप ले सकते हो लाइक सर्विसेज, देन इसको पब्लिश कर देते हैं। एंड देन आफ्टर हम यहाँ पे ले लेंगे कॉन्टैक्ट अस, इसके बाद इसे पब्लिश कर दिया। इसके बाद आप चाहो तो गैलरी वगैरह जो जो पेजेस आप चाहो वो ले सकते हो, like gallery and then publish. Okay, तो सारे पेजेस हमने क्रिएट कर लिए। अब कितने पेजेस क्रिएट किए हैं, अगर उस, आपको उसकी पूरी लिस्ट देखनी है तो आप पेजेस के अंदर देखो ये दिया होता है ऑल पेजेस, इस पर आप क्लिक करो तो जितने भी पेज आपने क्रिएट कर दिए हैं वो सब यहाँ पे लिस्ट आउट हो जाएंगे। About, contact, gallery, home, services. आपको ध्यान देना है ये दो पेजेस हैं, privacy policy and sample page. ये आपने तो क्रिएट किए नहीं, फिर कैसे क्रिएट हो गए? जब आप WordPress को इंस्टॉल करते हो तो बाय डिफ़ॉल्ट ये दो पेजेस अपने आप ही क्रिएट हो जाते हैं। सो राइट now हम इन्हें चेक करके डिलीट कर देते हैं। बल्क एक्शंस पे चलते हैं, मूव टू ट्रैश करो और अप्लाई कर दो, तो ये दोनों पेजेस डिलीट हो जाएंगे। देखिए डिलीट हो गए, ठीक है। इतना हमने कर लिया, मतलब ये वाला स्टेप भी हमारा कंप्लीट हो चुका है, क्रिएट पेजेस। अब क्रिएट मेन्यूज़, मतलब अब हम मेन्यू बनाएंगे। अभी आप देखो टॉप पे यहाँ हेडर में होम और सैम्पल पेज बना हुआ है। एक बार इसको रिफ्रेश कर लेते हैं। देखिए अब क्या हुआ, जितने भी पेजेस हमने बैकएंड में बना रखे हैं वो सारे पेजेस अपने आप मेन्यू के तौर पे क्रिएट हो गए। आप अगर 10 पेजेस और ऐड कर दोगे तो वो भी अपने आप यहाँ पे डिस्प्ले होने लग जाएंगे एज अ मेन्यू। बट ऐसा नहीं होना चाहिए। हम चाहते हैं कि जो मेन्यूज़ हम क्रिएट करना चाहें, जो पेजेस के लिंक हम यहाँ पे दिखाना चाहें, सिर्फ वो ही दिखाई दें। तो उसके लिए आपको मेन्यूज़ को मैनुअली क्रिएट करना पड़ेगा। और दूसरी चीज़, यहाँ पे देखो ऑर्डर क्या है, पहले अबाउट अस आ गया, फिर कॉन्टैक्ट अस आया, फिर गैलरी आई, फिर होम, फिर सर्विसेज। मैं चाहता हूँ होम नाम का जो मेन्यू सबसे पहले आना चाहिए, सेकंड पे आ जाएगा ये अबाउट अस, then आएगा गैलरी, फिर आएगा services and then contact us. तो इस टाइप से ऑर्डर हमें क्रिएट करना है। तो अब हम चलते हैं बैकएंड में और यहाँ से हम मेन्यू क्रिएट करेंगे। अब मेन्यू कहाँ से क्रिएट होता है, इसके लिए आप पहले अपीयरेंस पे माउस होवर करो। जैसे ही आप माउस पुट करोगे देखो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन आता है मेन्यूज़, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ओके, सो ये स्क्रीन लोड हो चुकी है। यहाँ से हम मेन्यूज़ क्रिएट करेंगे। लेफ्ट हैंड साइड पे अगर आप गौर करोगे देखिए पेजेस का सेक्शन तो है बट सारे ऑप्शंस यहाँ पे डिसेबल हैं, आप किसी पे क्लिक नहीं कर सकते क्योंकि पहले आपको एक मेन्यू यहाँ पे बनाना होता है, यानी मेन्यू का ग्रुप बनाना होता है। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल हम नाम दे देते हैं जस्ट लाइक मेन मेन्यू, आप कुछ भी नाम दे सकते हो, ये सिर्फ आपके रेफरेंस के लिए होता है। और उसके बाद यहाँ पे लिखा है डिस्प्ले लोकेशन, तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होता है प्राइमरी मेन्यू। ये ऑप्शन मिस मत कीजिएगा वरना आपका मेन्यू टॉप पे नहीं दिखाई देगा। तो पहले मेन्यू के ग्रुप का नाम लिखिए, फिर डिस्प्ले लोकेशन में प्राइमरी मेन्यू सेलेक्ट करो, इसके बाद क्रिएट मेन्यू पे क्लिक कर दो, तो ये मेन्यू यहाँ पे सेव हो जाएगा, मतलब मेन मेन्यू नाम का एक ग्रुप बन गया। अब जैसे ही देखिए आपने सेव किया, लेफ्ट हैंड साइड का पैनल इनेबल हो गया। ये है पेजेस का सेक्शन। तो जितने भी पेजेस आपने अभी तक इस पेजेस वाले एरिया में क्रिएट कर रखे होंगे वो सब यहाँ व्यू ऑल पे जाओगे तो दिख जाएंगे। तो यहाँ पर आप देखो कौन कौन से पेज हैं, home, about us, contact us, gallery, फिर से होम आ गया एंड then services. अब ये दो दो बार होम क्यों दिखा रहा है अभी समझाता हूँ मैं आपको। पहले एक काम करो, सारे पेजेस को वन बाय वन पहले आप सेलेक्ट कर लो।
ये हमने सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद ऐड टू मेन्यू पे क्लिक करो तो ये सारे पेजेस यहाँ पे आ जाएंगे। आ गए ये, ठीक है, ये इस टाइप से आ चुके हैं। अब इसके बाद दो दो होम हैं, एक ये होम है, एक ये होम है। कैसे मालूम चलेगा कि जो हमने क्रिएट किया था वो होम कौन सा है? भाई ये वाला होम है वो या ये वाला है? तो आप देखो जितने भी मेन्यू हमने यहाँ पे क्रिएट किए हैं अबाउट अस, देखो अबाउट अस के आगे लिखा है पेज, मतलब अबाउट अस एक पेज टाइप का मेन्यू है, कॉन्टैक्ट अस भी एक पेज टाइप का मेन्यू है, यहाँ पे होम भी एक पेज टाइप का मेन्यू है, बट जो टॉप पे लिखा है ये एक कस्टम लिंक है, है ना, ये पेज टाइप का नहीं है। मतलब ये एक ऐसा मेन्यू है जो हमने क्रिएट नहीं किया है, मतलब WordPress में पहले से ही बना बनाया आता है। तो आपको इस वाले मेन्यू को डिलीट करना है। कैसे डिलीट करोगे? इस एरो पे आप पहले क्लिक कर दो, ये पैनल ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको रिमूव पे क्लिक कर देना है, वो मेन्यू रिमूव हो गया। इसके बाद सेव कर देते हैं एक बार। मैंने आपको पहले भी बताया है जो भी चेंजेस आप करोगे उसे आपको सेव करते चलना है। ओके, इसके बाद हम एक बार होम पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। ओके, अभी फ़िलहाल कोई चेंजेस नहीं हुए। रीज़न ये है कि सेम ऑर्डर यहाँ पर भी है और सेम ऑर्डर मेन्यूज़ का यहाँ भी है। यहाँ भी अबाउट अस पहले है, कॉन्टैक्ट अस है, फिर गैलरी है, यहाँ भी सेम है about us, contact us, gallery. तो आप रिफ्रेश करोगे तब भी ऑर्डर वही दिखाई देगा। तो अब हमें ऑर्डर को चेंज करना है। सबसे पहले हमें लाना है होम मेन्यू। तो ये है होम, इसे ड्रैग कर दो और ऊपर खिसका के सबसे टॉप पे रख दो। सबसे ऊपर आ गया होम। इसके बाद अबाउट ऑटोमेटिकली उसके नीचे आ गया। अब मुझे सर्विसेज थर्ड मेन्यू बनाना है, ये गैलरी बनाना है। तो यहाँ पे हम सर्विसेज को बनाते हैं। तो सर्विसेज को उठा के रख दो अबाउट के बाद, ये हमने पुट कर दिया। इसके बाद गैलरी को पुट कर दो सर्विसेज के बाद, कॉन्टैक्ट नीचे आ गया। मतलब ऑर्डर क्या हुआ, home, about us, services, gallery and contact us. जब ऑर्डर सेव हो गया है, इसके बाद आप यहाँ पे सेव मेन्यू पे क्लिक कर दो। बस इतना ही करना होता है। अब हम होम पेज को रिफ्रेश करके एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो home, about us, services, gallery and contact us. तो इस टाइप से आप मेन्यू क्रिएट करते हो अपनी WordPress website में, जो कि बहुत बहुत ईजी है। I hope इतना अभी आपको समझ में आया होगा। तो वापस चलते हैं अपनी चेकलिस्ट पर और हमारा ये वाला पॉइंट भी कंप्लीट हो चुका है, क्रिएट मेन्यू। यानी देखिए काफ़ी सारे पॉइंट्स हमने कंप्लीट कर लिए हैं। अब बारी आती है how to design a free logo. आपको फोटोशॉप नहीं आता, आपको कोरल ड्रॉ नहीं आता, आपके पास कोई भी ग्राफिक डिज़ाइनिंग स्किल नहीं है, बट आप लोगो डिज़ाइन करना चाहते हो, तो उस केस में हम यहाँ पे एक फ्री ऑफ कॉस्ट सर्विस की हेल्प से एक फ्री और बहुत अच्छा लोगो डिज़ाइन करेंगे जो काफ़ी प्रोफेशनल भी होगा और आपको बहुत ज़्यादा कस्टमाइज़ करने की ज़रूरत नहीं है। आपकी website के लिए एक बेटर लोगो हम बना सकते हैं। तो इसके लिए सिंपली आप एक website ओपन करोगे, C A N V A dot com, Canva dot com. तो ये एक ऐसी website है जहाँ पे आप ग्राफिक्स को यूज़ करके लोगो वगैरह बहुत ईजिली बना सकते हो, अपनी website के लिए कॉपीराइट फ्री बैनर्स बना सकते हो और यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें आपको करने को मिलेंगी। नाउ टॉप राइट कॉर्नर पे आप देखो यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा क्रिएट अ डिज़ाइन, बट ये ऑप्शन आपको तभी मिलेगा जब आप कैनवा डॉट कॉम की website पे आके एक फ्री अकाउंट बना लोगे। तो जब आप ओपन करोगे कैनवा डॉट कॉम तो वहाँ पर आपसे कहेगा क्रिएट एन अकाउंट, एक अकाउंट क्रिएट कर लेना। मैं ऑलरेडी लॉग्ड इन हूँ इस अकाउंट में, दैट इज़ द रीज़न यहाँ पे देखो आ रहा है मेरा नाम और यहाँ पे बटन आ रहा है क्रिएट अ डिज़ाइन, इस पर आप पहले क्लिक करोगे। इसके बाद सबसे बॉटम में देखिए दिया होता है कस्टम साइज, तो यहाँ पे आप क्लिक करो, मतलब लोगो हम अपने साइज़ का बनाना चाहते हैं और उसकी यूनिट होती है पिक्सल, तो पिक्सल तो यहाँ पे सिलेक्टेड है। लोगो की विद कितनी होगी, विद मतलब चौड़ाई और हाइट मतलब height, I don't know height को हिंदी में क्या कहते हैं। सो विद यहाँ पे फॉर एग्जांपल हम सेट कर देंगे जस्ट लाइक टू हंड्रेड, ठीक है, और हाइट को हम सेट कर देते हैं जस्ट लाइक फोर्टी पिक्सल, मतलब 200 बाई 400 की एक इमेज हम यहाँ पे लेने वाले हैं जो कि हमारी website का लोगो होगा। इसके बाद क्रिएट न्यू डिज़ाइन पे आप क्लिक करोगे, एक नया पैनल ओपन हो जाएगा जो कि डिज़ाइन एरिया होता है। ओके, सो ये है देखिए डिज़ाइन एरिया, हम यहाँ पर अपना लोगो क्रिएट करेंगे। जितना बड़ा वाइट स्पेस आ रहा है कोशिश कीजिए इस पूरे स्पेस में आप लोगो को अपने पुट करोगे। नाउ अब लेफ्ट हैंड साइड पे देखो ये है एलिमेंट्स, इस पर आप क्लिक करो और यहाँ पे फॉर एग्जांपल आप एक ऐसी website बनाने वाले हो जो कि न्यूट्रिशन से रिलेटेड है, ठीक है, मतलब हेल्थ डाइट्स वगैरह से रिलेटेड है। तो लोगों में हम कुछ फ्रूट्स वगैरह ले सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे सर्च करो F R U I T S fruits, तो काफ़ी सारे कॉपीराइट फ्री यहाँ पे आपको आइकन्स मिल जाते हैं जो कि आप लोगों में यूज़ कर सकते हो। आ, मैं यहाँ पे कुछ देख लेता हूँ, समथिंग लाइक ऑरेंज ले लेते हैं ये वाला, ठीक है, इस पर क्लिक करते हैं, ये ऑरेंज देखिए यहाँ पे आ गया। अब इसके बाद इसको ड्रैग कर दो लेफ्ट हैंड साइड पे, इतना हमने कर दिया। इसके बाद आप चाहो तो इसका साइज़ बढ़ा सकते हो और देखिए पिक्सल बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं होगा, बिल्कुल पिक्सल परफेक्ट आपका लोगो यहाँ पे बनने वाला है। इसके बाद अब अगर आपको इस लोगो के साथ में, इस आइकन के साथ में टेक्स्ट ऐड करना है, है ना, टेक्स्ट भी तो लिखना है ना अपनी website का, तो टेक्स्ट आप यहाँ पे लिख सकते हो। टेक्स्ट लिखने के लिए लेफ्ट हैंड साइड पे देखो ये है टेक्स्ट का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करो। जैसे ही आप क्लिक करोगे ये पैनल आ जाएगा। वैसे तो काफ़ी सारे यहाँ पे अच्छे डिज़ाइन के फॉन्ट्स अवेलेबल होते हैं, बट आप अपने हिसाब से भी ले सकते हो। सो राइट now मैं यहाँ पे ले लेता हूँ फॉर एग्जांपल ये वाला, या फिर ये बेक्ड फ्रेश तो प्रो है, प्रीमियम है, फ्री नहीं है, ये वाला लेते हैं फ्री डिलीवरी वाला। इस पर आप क्लिक करो तो ये राइट हैंड साइड पे डिस्प्ले हो जाएगा। आ गया ये। अब जो भी टेक्स्ट आपको पुट करना है वो आप यहाँ पे पुट कर सकते हो। जैसे कि मैं फ्री को चेंज कर देता हूँ, यहाँ पे लिख दूंगा just like A C T L, जो भी हमारी website का नाम है, और यहाँ पे लिख लेते हैं लाइक योर हेल्थ एक्सपर्ट, है ना। इसके बाद यहाँ पे आप माउस पुट करो, इसे एक्सटेंड कर दो तो ये सारा एक लाइन में आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद आप चाहो तो यहाँ पे अलाइनमेंट वगैरह भी कर सकते हो। सिंपली पहले आप इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करो, ये बार इनेबल हो जाएगा। यहाँ पे दिया होता है अलाइनमेंट का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करोगे तो देखिए लेफ्ट अलाइन हो गया। इसके बाद ऊपर वाले टेक्स्ट में और नीचे वाली हेडिंग में गैप काफ़ी कम है, अगर आपको स्पेस बढ़ाना है दोनों के बीच में तो यह देखिए ऑप्शन स्पेसिंग का, इस पर आप क्लिक करो। दो तरह की स्पेसिंग होती है, लेटर स्पेसिंग मतलब लेटर्स के बीच में स्पेस डाल सकते हो, लाइन स्पेसिंग है तो आप लाइन स्पेसिंग यहाँ से बढ़ा सकते हो ऐसे, है ना। देखिए बढ़ गया स्पेस।
इसके बाद इसका फॉन्ट साइज़ अगर आपको इंक्रीज़ करना है तो एक तरीका तो ये है, आप इसको पहले सेलेक्टेड रखो और ये यहाँ से एक्सटेंड कर दो तो अभी फॉन्ट बढ़ जाता है। दूसरा तरीका ये है, आप इसको सेलेक्टेड रखो और ये है फॉन्ट का ऑप्शन, यहाँ से भी आप इसको बढ़ा सकते हो। ये तो खैर काफ़ी बड़ा हो गया, इसे और छोटा कर लेते हैं और हम इसकी हेल्प से फॉन्ट को कोशिश करेंगे जितना वाइट एरिया ये पूरा कवर हो जाए, है ना, क्योंकि लोगों के लिए हमने पूरा इतना बड़ा एरिया ऑलरेडी ले ही रखा है। तो आप इसे एक्सटेंड कर लो इस टाइप से। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने ए सी टी और हेल्थ एक्सपर्ट यहाँ पे लोगो क्रिएट कर लिया है। आप चाहो तो कलर वगैरह भी चेंज कर सकते हो, that is completely up to you. तो हम इस आइकन से कलर को भी मैच करा सकते हैं। आप टेक्स्ट को पहले यहाँ पे सेलेक्ट करो, फिर ये ए पे क्लिक करो तो लेफ्ट हैंड साइड पे आप देखो काफ़ी सारे ऑप्शंस इनेबल हैं। यहाँ पे ऑरेंज अगर आप सेलेक्ट करोगे तो पूरा ऑरेंज हो जाएगा। फिलहाल इसे हमें नहीं करना है तो मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ सीधा, जो हमारा पहले कलर था वही आ गया, ठीक है। तो ये आप अपने हिसाब से कर लेना। जब आपको लगता है कि लोगो पूरा रेडी हो चुका है, इसके बाद ये है डाउनलोड का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करो और आफ्टर that PNG पहले से ही सिलेक्टेड होगा, डाउनलोड पर क्लिक कर लेना। कोई भी प्रीमियम ऑप्शन आपको यहाँ पे यूज़ नहीं करना पड़ेगा, कोई पैसे नहीं पे करने कैनवा को, फ्री ऑफ कॉस्ट सर्विस आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। और इसके बाद मैंने यहाँ पे ऑलरेडी एक फोल्डर बनाया हुआ है न्यूट्रिशनिस्ट नाम का, तो इसके अंदर हम सेव कर लेते हैं अपने लोगो को। एक बार प्रीव्यू देख लेते हैं, तो देखिए इस टाइप से लोगो हमारा दिखाई देगा, ठीक है। अब इस लोगो को हम अपनी WordPress website में अपलोड करेंगे। कैसे अपलोड करते हैं, आप वापस चलो अपनी WordPress website में और यहाँ पर अपीयरेंस के नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा कस्टमाइज, इस पर आप क्लिक करो। ओके, जैसे ही आपने क्लिक किया देखिए काफ़ी सारे ऑप्शंस यहाँ पर भी आ चुके हैं। अब इसके बाद ये ऑप्शन है साइट आइडेंटिटी, इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखो site title and logo settings आ जाता है, मतलब लोगो वगैरह आप यहाँ से सेट करोगे। आप सिंपली इस पर पहले क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप क्लिक करोगे ये ऑप्शन आ गया लोगो, सेलेक्ट लोगो, क्लिक करो। इसको क्लिक करने के बाद ये पॉपअप आपके सामने आ जाता है। तो इस पॉपअप पे देखो टॉप पे दिया है upload files and media library. तो यहाँ पे हम चलते हैं अपलोड फाइल्स में और सेलेक्ट फाइल करके जो हमने ऑलरेडी अभी लोगो डाउनलोड कर रखा है उस डाउनलोडेड लोगो को हम यहाँ से अपलोड करेंगे। ओपन कर लेते हैं। ओके, देखिए लोगो अपलोड हो गया। तो जितनी भी फाइल्स आप अपलोड करोगे, ये भी लोगो एक बेसिकली इमेज होती है, आपने इसको अपलोड किया तो ये मीडिया लाइब्रेरी में जाके स्टोर हो जाएगा। आफ्टर that आपको राइट कॉर्नर पे यहाँ पे देखिए दिया होता है सेलेक्ट बटन, इस पर आप क्लिक कर लो। फिर ये आपसे ऑप्शन कहेगा क्रॉप करने के लिए, तो क्रॉप नहीं करना है, स्किप क्रॉपिंग कर दीजिए और ये लोगो हमारा यहाँ पे आ जाएगा। देखिए आ गया। इसके बाद दूसरी चीज़ क्या है यहाँ पे, दूसरी चीज़ आप यहाँ पे ये देखो डिजिटल वॉल न्यूट्रिशनिस्ट ये लिखा है। ये क्या है, ये पेज का टाइटल है, website का टाइटल है। आपको याद होगा जब हमने WordPress इंस्टॉल किया था उस टाइम पे मैंने ये नाम एंटर किया था और मैंने आपको पहले भी बताया था कि इस नाम को हम बाद में या तो बदल सकते हैं या हटा सकते हैं। तो राइट now जब हमने यहाँ पे लोगो पहले ही पुट कर दिया है तो इस नाम को यहाँ से हटाएंगे, तो वो भी आप यहीं से कर सकते हो। स्क्रॉल डाउन करो, ये देखो लिखा हुआ है डिसेबल साइट टाइटल, यहाँ पे ये इनेबल है अभी, है ना।
आप चाहो तो साइट टाइटल अगर सिर्फ आपको डिस्प्ले करवाना है तो यहाँ पे आप टेक्स्ट को चेंज कर देना इस बॉक्स में। अगर आपको कंप्लीटली हटाना है तो ये वाला ऑप्शन है, इसको आप सिंपली अनचेक कर दो यहाँ से। देखिए वो हट गया यहाँ से, है ना। इसी तरह से आप चाहो तो नीचे डिसेबल साइट टैगलाइन भी कर सकते हो। टैगलाइन तो बात की बात है, वो बाद में बताऊंगा मैं आपको। आफ्टर that एक चीज़ और देखो आप यहाँ पर, ये क्या दिया हुआ है, लोगों की विद, मतलब आप कितनी विद सेट करना चाहते हो। अभी जो एस्ट्रा थीम की तरफ से डिफ़ॉल्ट विद होगी वही सेट हो गई है, बट हमको याद है कि जो हमारे लोगों की विद थी वो 200 बाई 400 थी, मतलब 200 पिक्सल विद थी। तो यहाँ पे काम करते हैं हम 200 टाइप कर देते हैं, ठीक है, तो एक्चुअल लोगो हमारा आ जाएगा। आफ्टर that आपको सिंपली पब्लिश कर देना है और लोगो हमारा प्रॉपर तरीके से अपने हेडर में सेट हो चुका है। अब हम अपने होम पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। Here we go. सो आप देख सकते हो लोगो भी हमने पुट कर लिया, मेन्यूज़ भी बना लिए। वापस चलते हैं अपनी चेकलिस्ट के ऊपर। तो यहाँ पे हमने डिज़ाइन अ फ्री लोगो भी कंप्लीट कर लिया है। तो काफ़ी सारे पॉइंट्स हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब बारी आती है prepare content on home page. Home page पे कंटेंट बनाएंगे, मतलब होम पेज के ऊपर इमेजेस, सेक्शन, सारी चीज़ें हम यूज़ करने वाले हैं। तो इसके लिए मेरे पास देखिए एक ऑलरेडी डमी website है। डमी website मतलब एक डेमो website है जिसका नाम है nutritionist dot ocean W P dot org. तो बेसिकली इस टाइप की website आज हम बनाने वाले हैं, क्योंकि मान लीजिए फ्यूचर में आप अगर क्लाइंट्स के साथ काम करते हो तो क्लाइंट भी आपको एक रेफरेंस website देगा। वो आपके पास एक डोमेन नेम भेजेगा कि भाई इस टाइप की साइट मुझे चाहिए, या वो कोई सी भी साइट आपके पास भेज सकता है। तो आपको अगर कॉन्सेप्ट मालूम है कि पेज की डिज़ाइनिंग कैसे करनी है तो आप किसी भी तरह की साइट बना सकते हो। आज के केस में हम ये वाली साइट को एज द रेफरेंस साइट लेके चलेंगे, जहाँ पे कुछ हेडिंग्स वगैरह लिखी है, ये सब हेडिंग है, यहाँ पे कुछ बटन्स वगैरह भी क्रिएटेड हैं, एक यहाँ पे बैकग्राउंड इमेज लगी हुई है। आफ्टर that आप यहाँ पे देखो एक लेडी की इमेज है जो कि सर्कुलर इमेज है। उसके बाद यहाँ पे कुछ टाइटल वगैरह है, कुछ टेक्स्ट है, फिर बटन है यहाँ पर। नीचे देखिए यहाँ पे ये काउंटर्स होते हैं, जैसे ही आप पेज को रिलोड करोगे तो ये नंबर अपने आप बढ़ते हैं, देखो। तो इसे कहते हैं काउंटर नंबर्स। तो इसको भी हम आज यूज़ करना सीखेंगे। आफ्टर that ये देखो यहाँ पे ये करली टाइप का एक डिवाइडर है, ये डिवाइडर कैसे क्रिएट करते हैं ये भी हम सीखेंगे। यहाँ पे देखो कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है और साथ में कुछ छोटा सा आइकन भी है, तो ये कहलाता है आइकन या इमेज बॉक्स। तो इसको कैसे यूज़ करना है ये भी हम सीखने वाले हैं। ये देखो एक इमेज लगी है, इसमें थ्री डी टाइप का इफेक्ट लगा हुआ है, ऐसा लग रहा है ये इमेज थोड़ी सी उठी हुई है। तो ये इफेक्ट कैसे लगाएंगे ये भी आज हम करने वाले हैं और सब कुछ बिना कोडिंग के करेंगे। अभी तक मैंने जितना भी आपको समझाया, मैंने एक लाइन ऑफ कोड भी कहीं पर भी यूज़ नहीं किया है, बट website बनना स्टार्ट हो गई है। सो ट्रस्ट मी, जो मेथड मैं आपको बताने वाला हूँ उस मेथड से आपको बिना कोडिंग के पूरी पूरी website बनाना आ जाएगी। आफ्टर that यहाँ पे देखो ये होता है आइकन लिस्ट, मतलब आइकन के साथ में कुछ टेक्स्ट लिखा होता है। तो ये कैसे क्रिएट करना है ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। Then after यहाँ पे हाफ एरिया में ये इमेज लगी है, हाफ एरिया में कंटेंट लिखा है, इसको कैसे क्रिएट करेंगे। ये क्लाइंट टेस्टिमोनियल एरिया होता है, ये भी हम क्रिएट करने वाले हैं।
साथ ही साथ में जैसे देखिए मैं इस पर क्लिक करूंगा तो ये एरिया एक्सपैंड हो जाता है। ये क्वेश्चंस वाला एरिया होता है, आपने कई सारी वेबसाइट्स पे देखा होगा, इसे हम कहते हैं टॉगल। तो ये भी हम क्रिएट करेंगे। अब देखो यहाँ पे एक मैजिक बैकग्राउंड में देखो इमेज फिक्स है। मैं जैसे ही स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ पे इमेज फिक्स आती है। इसे कहते हैं पैरेलैक्स इफेक्ट। तो ये भी हम क्रिएट करने वाले हैं। इस टाइप की प्राइसिंग टेबल भी बनाएंगे। साथ ही साथ में सबसे बॉटम में देखिए दिया हुआ है ये इंक्वायरी फॉर्म, तो इस फॉर्म को भी क्रिएट करेंगे, सोशल मीडिया आइकन्स भी बनाएंगे। ऑलमोस्ट सारी चीज़ें आज हम बनाने वाले हैं। सो मेक श्योर आपको प्रॉपर तरीके से वीडियो को देखते रहना है, कोई भी सेक्शन कोई भी एरिया मिस मत करना, अदरवाइज आपको डाउट्स हो जाएंगे, फिर आप कमेंट्स में क्वेश्चंस ही पूछते रह जाओगे। तो सारी चीज़ें मैं कवर अप कर दूंगा इस पूरे एंटायर वीडियो में, बस आपको प्रॉपर तरीके से देखना है। और अगर ये वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए अब हम कॉन्टेंट क्रिएट करना स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें जाना होता है WordPress के बैकएंड में। तो यहाँ पे देखो टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे क्रॉस है, इस पर आप क्लिक कर दो। हम वापस WordPress के डैशबोर्ड में आ जाएंगे। अब हम चलते हैं पेजेस में and then you have to click on all pages. Okay, so यहाँ पे सबसे पहले हमें कंटेंट क्रिएट करना है अपने होम पेज के लिए। तो होम के ऊपर आप माउस रखो, यहाँ पे आएगा एडिट का option, let's click on it. जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ये बैक एंड ओपन हो जाएगा होम पेज का। तो यहाँ पर अब आपको क्लिक करना होता है एडिट विथ एलिमेंटर वाले बटन के ऊपर। जैसे ही आप क्लिक करोगे एक नई स्क्रीन आपके सामने लोड हो जाएगी जो कि एलिमेंटर की डिज़ाइनिंग स्क्रीन होती है। ओके, सो आप यहाँ पे देख सकते हो ये है डिज़ाइन एरिया, जहाँ पे आप पूरे के पूरे पेज को डिज़ाइन करोगे। हम इसे यूँ भी कह सकते हैं कि ये होम पेज का बॉडी एरिया है, जहाँ पे पूरा बॉडी एरिया का कंटेंट क्रिएट किया जाएगा। और लेफ्ट हैंड साइड पे आप देखो काफ़ी सारे पहले से एलिमेंट बने बनाए हैं। ये है हेडिंग। अगर आपको हेडिंग लिखनी है तो ये हेडिंग विजेट को आप यूज़ करोगे। अगर आपको इमेज दिखानी है तो ये है इमेज वाला एलिमेंट या विजेट, आप इसे डिस्प्ले करवा सकते हो। अगर आपको पैराग्राफ टेक्स्ट लिखना है तो ये है टेक्स्ट एडिटर। वीडियो लगाना चाहते हो, यूट्यूब की वीडियो, विमियो की वीडियो, तो ये वीडियो वाला एलिमेंट है। बटन डिस्प्ले करवाना है तो ये बटन का एलिमेंट है। इसी तरह से काफ़ी सारे एलिमेंट्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल हम समझते हैं कि व्हाट इज सेक्शंस, ये सेक्शन क्या होता है। देखिए, आप कोई भी website बनाओगे, website को बनाने से पहले आपको उस website का स्ट्रक्चर समझना पड़ेगा कि एक्चुअल में अगर ये न्यूट्रिशन वाली website बनी है तो इसका स्ट्रक्चर क्या है, कैसे बनाई गई होगी, किस तरह से इसको डिज़ाइन किया है। तो पहले आप यहाँ पे देखो, ये जो पूरा एरिया है बेसिकली ये कंप्लीट एक सेक्शन है, लेफ्ट से राइट हैंड साइड तक पूरा, पूरी हाइट है और पूरा सेक्शन की विड्थ है, ठीक है। अब इस सेक्शन को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। लेफ्ट हैंड साइड में कुछ कंटेंट रखा है, जैसे कि हेडिंग लिखी है, बटन्स रखे हुए हैं, पैराग्राफ टेक्स्ट है, डिवाइडर लाइन है। राइट वाले एरिया में एक इमेज को डिस्प्ले करवाया गया है। तो बेसिकली ये जो लेफ्ट वाला एरिया है इसे हम कहते हैं कॉलम, इसी तरह से राइट वाले एरिया को भी कहते हैं कॉलम। तो ओवरऑल पूरा सेक्शन यहाँ पे है, उस सेक्शन को दो कॉलम्स में डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये बेसिकली दो कॉलम्स हैं। तो फर्स्ट वाले कॉलम के अंदर हम कुछ हेडिंग वगैरह पुट करने वाले हैं। तो सेम चीज़ आपको यहाँ पे भी करनी होती है।
यहाँ पे पहले एक सेक्शन लेंगे, तो आप पहले इस प्लस पे क्लिक करो। जैसे इस प्लस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा सेलेक्ट योर स्ट्रक्चर। तो 12 टाइप के यहाँ पे सेक्शंस पहले से ही प्री डिफाइंड है। अगर आपको सिंपली एक कॉलम का सेक्शन लेना है तो आप ये वाला ले सकते हो। अगर आपको दो कॉलम का लेना है, मतलब एक सेक्शन दो पार्ट्स में डिवाइडेड होगा, तो ये वाला ले सकते हो। तो हमारे वाले केस में आप देखो ये वाला जो पूरा सेक्शन है ये ऑफकोर्स दो कॉलम्स में डिवाइडेड है, तो हम ले लेंगे ये सेकेंड वाला सेक्शन। इस पर आप क्लिक कर दो। जैसे ही आप क्लिक करोगे ब्लू कलर के बॉर्डर यहाँ पे आ जाएगा, मतलब ये पूरा एक सेक्शन है। और आप देख सकते हो ये फर्स्ट वाला कॉलम है, ये सेकंड वाला कॉलम है, ठीक है। अब फर्स्ट वाले कॉलम में हमें क्या डिस्प्ले करवाना है, ये how can I help you. पहले यहाँ से इसे कॉपी कर लो। आफ्टर that ये how can I help you क्या है, ये एक हेडिंग है। तो आप चलो एलिमेंटर पे पहले तो इस प्लस पे क्लिक करो। प्लस पे क्लिक करने के बाद हेडिंग लिखने के लिए हमें चाहिए होगा हेडिंग विजेट, तो इसे आप ड्रॉप कर दो यहाँ पे। ओके, देखिए हेडिंग विजेट यहाँ पे आ गया। जैसे ही आप इसे ड्रॉप करोगे लेफ्ट हैंड साइड पे इस पर्टिकुलर हेडिंग विजेट की सेटिंग्स ओपन हो जाती हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है एडिट हेडिंग, तो ये हेडिंग की सारी सेटिंग्स हैं। अगर ये आपको यहाँ पे नहीं दिखती हैं सेटिंग तो आप कैसे लाओगे? आप पहले इस हेडिंग वाले विजेट पे माउस रखना, देखो ये पेंसिल आइकन दिखाई देगा, इस पर राइट क्लिक करना और एडिट हेडिंग कर देना, तो ये पैनल आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे तीन टैब होते हैं, एक होता है कंटेंट, दूसरा होता है स्टाइल और तीसरा होता है एडवांस्ड। कंटेंट में आप कंटेंट टाइप करोगे तो देखो इस बॉक्स के अंदर क्या लिखा है, add your heading text here, तो सेम चीज़ यहाँ भी डिस्प्ले हो रही है। अगर आप यहाँ से इसको डिलीट कर दोगे तो यहाँ से भी हट जाएगा, या फिर आपने जो टेक्स्ट ऑलरेडी कॉपी कर रखा है उसे यहाँ पेस्ट कर दोगे तो सेम टेक्स्ट यहाँ भी आ गया, है ना। कितना सिंपल है। आफ्टर that दूसरी चीज़ यहाँ पे क्या है, आप देखो ये जो है बेसिकली टेक्स्ट जो लिखा हुआ है इसका कलर क्या है, ऑरेंज कलर है ये, है ना। तो हमें भी अपनी इस हेडिंग का कलर ऑरेंज करना है। अब कलर बेसिकली क्या है, अगर आपको कलर चेंज करना है मतलब अपनी हेडिंग की स्टाइलिंग करनी है, स्टाइल के साथ आपको you know कुछ सेटिंग्स वगैरह चेंज करनी है। तो कलर्स चेंज करने के लिए आपको जाना होता है स्टाइल टैब पर। यहाँ पर आप क्लिक करोगे, जैसे ही देखो आप क्लिक करोगे तो अंडर टाइटल टैब आपको मिलेगा टेक्स्ट कलर का option. Right now blue preview आ रहा है, देखिए ब्लू कलर का टेक्स्ट है, आप इस पर क्लिक करो, ये कलर बॉक्स ओपन हो जाएगा। आप जो सा भी कलर यहाँ से आप यूज़ करोगे सेम कलर देखो राइट हैंड साइड पे चेंज हो जाता है, जो सा कलर आप चाहो, है ना। तो यहाँ पे हम फिलहाल इसको कर देते हैं ऑरेंज कलर। ओके, इसे कर दिया हमने ऑरेंज, ये ऑरेंज हो गया। कलर तो हमने मैच कर लिया है ना, कलर मैच हो गया। आफ्टर that font देखो सारे के सारे लेटर्स कैपिटल लेटर में हैं, तो चलो इसे भी हम कैपिटल लेटर में कर देते हैं। इसकी सेटिंग बड़ी अच्छी दी होती है एलिमेंटर में, आपको वन बाय वन डिलीट करके सब कैपिटल नहीं करना है। आप जाओ टाइपोग्राफी में, पेंसिल पे क्लिक करो और यहाँ पर आप देखो ट्रांसफॉर्म का ऑप्शन आएगा। राइट now default है, इसे कर दो अपर केस।
जैसे ही अपर केस करोगे सारे के सारे लेटर अपर केस में हो गए, मतलब कैपिटल हो गए। साथ ही साथ में यहाँ पे आप चाहो तो फॉन्ट की फैमिली चेंज कर सकते हो, फॉन्ट स्टाइलिंग चेंज कर सकते हो। तो राइट नाउ ये है रोबोटो, यहाँ से चेंज करके आप इसे सेलेक्ट कर सकते हो जस्ट लाइक मॉन्टसेरेट। काफ़ी अच्छा फॉन्ट है मॉन्टसेरेट, देखिए काफ़ी अच्छा फॉन्ट दिखता है यहाँ पर ये। अगर आपको फॉन्ट का साइज़ कम या ज़्यादा करना है तो ये है इसका स्लाइडर, इसे आप यूज़ कर सकते हो लाइक दिस, ठीक है। हमने 18 पे इसे छोड़ दिया है। तो इस तरह से आप फॉन्ट की स्टाइलिंग वगैरह भी कर सकते हो। आफ्टर दैट क्लोज कर दीजिए। जब ये चेंजेस आप कर लोगे इसके बाद अपडेट कर दो, ताकि जो भी चेंजेस हमने अभी तक इस पेज पे किए हैं वो सब सेव हो जाए। एक बार जब आप चेंजेस कर लेते हो इसके बाद आपको वापस चलना होगा होम पेज पे और इसको रिफ्रेश करके देखो कि जो चेंजेस हमने किए हैं वो एक्चुअल में हो भी रहे या नहीं। देखो आप यहाँ पे how can I help you text लिख करके आ गया है ना, कितना ईजी है ये। इसके बाद हमारे पास दूसरी हेडिंग क्या लिखी है, I am Laura Vidal your personal nutritionist. इसे भी यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। अब इस हेडिंग को लिखेंगे। अब इस हेडिंग को लिखने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपके माइंड में वही चीज़ आ रही होगी, लेफ्ट हैंड साइड से हेडिंग विजेट को उठाएंगे, यहाँ पे ड्रॉप कर देंगे, लेकिन वो विजेट्स की लिस्ट तो यहाँ पे आ नहीं रही है, कैसे उठाओगे आप? तो उसके लिए आप देखो यहाँ पे टॉप पे आइकन दिया है, ग्रिड आइकन, इस पर आप क्लिक करो तो फिर से वो लिस्ट ओपन हो जाती है। अब एक काम तो आप ये कर सकते हो कि आप हेडिंग को यहाँ से उठाओ फिर यहाँ पे ड्रॉप करो, है ना, फिर सारी सेटिंग करनी पड़ेगी। लेकिन एलिमेंटर में कमाल का फीचर है कि आप इस वाली हेडिंग को ही डुप्लीकेट कर सकते हो। माउस रखो यहाँ पेंसिल पे, राइट क्लिक करो और डुप्लीकेट कर दो, तो पूरी की पूरी हेडिंग देखिए डुप्लीकेट हो गई। अब सेकंड वाली हेडिंग को एडिट कर दो, तो यहाँ पे हम चलते हैं वापस और इसको हम पेस्ट कर देंगे जो टेक्स्ट हमने कॉपी कर रखा है। देखिए सेटिंग पूरी की पूरी वही आ गई, कलर सब कुछ वही आ गया, बस टेक्स्ट चेंज हो गया। अब आपको अगर इसका कलर चेंज करना है, ब्लैक करना है, तो स्टाइल पे जाओ, टेक्स्ट कलर में जा करके इसे कर दो यहाँ से ब्लैक। ओके, फॉन्ट साइज़ अगर आपको बढ़ाना है तो टाइपोग्राफी में जाइए और यहाँ से आप फॉन्ट साइज़ को इंक्रीज़ कर दीजिए लाइक दिस, है ना, कितना सिंपल है। आफ्टर दैट अपडेट कर देते हैं। एक बार होम पेज को रिफ्रेश करेंगे, here we go, देखिए इस टाइप से आ गया ये। तो काफ़ी सिंपल, काफ़ी ईजी है और आपको बहुत मज़ा आने वाला है इस पूरी की पूरी website को बनाने में। अब नेक्स्ट यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर एक डिवाइडर लाइन है। फिलहाल अभी एक काम करते हैं, एक सिंपल सी लाइन बना लेते हैं। ये करली वाले के लिए हमें एक प्रीमियम प्लगइन को यूज़ करना पड़ेगा, तो वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो यहाँ पे एक सिंपल सी लाइन आप कैसे पुट करोगे, यहाँ पे वापस जाओ आप इस ग्रिड आइकन के ऊपर, तो यहाँ पर विजेट्स की लिस्ट फिर से आ गई। ये है डिवाइडर, इसे उठा के रख दो इसके जस्ट नीचे ऐसे, ठीक है, डिवाइडर लाइन आ गई। फ्रंट साइड पे इसकी सेटिंग ओपन हो जाएगी। अगर नहीं ओपन होती है तो इस पर भी आप सिंपल पेंसिल पे राइट क्लिक करो and then edit divider. Okay, अब यहाँ पे भी देखो तीन टैब होते हैं, कंटेंट, स्टाइल एंड एडवांस्ड। तो कंटेंट टैब में ही आपको यहाँ पे मिलेगा विद, कितनी है राइट नाउ हंड्रेड है। आप इसको कम करके यहाँ से इसे कर दो लाइक ट्वेंटी फाइव कर देते हैं इसे हम, ठीक है, पच्चीस परसेंट हो गई। देखो पच्चीस परसेंट इतनी होती है, मतलब ये वाला जो फर्स्ट कॉलम है, इस फर्स्ट कॉलम की विद का 25% हो गया ये, ठीक है। अब इसके बाद अलाइनमेंट है, बाय डिफ़ॉल्ट ये लेफ्ट अलाइन होती है। अगर आपको सेंटर में करना है तो ये है सेंटर, इसे आप सेंटर कर दो, देखिए बीचों बीच आ गई है, ठीक है। अब अगर आपको इसका कलर चेंज करना है या इसकी विद बढ़ानी है, मतलब इसकी चौड़ाई बढ़ानी है, तो उसके लिए आपको जाना होता है स्टाइल टैब के ऊपर। यहाँ पे पहले तो आप कलर वगैरह चेंज कर सकते हो। तो चलो इस डिवाइडर लाइन में हम कलर ऑरेंज कर लेते हैं। ओके, देखिए हमने ऑरेंज कर लिया। अब अगर आपको इसका वेट बढ़ाना है तो यहाँ देखो वेट दिया हुआ है, बढ़ा लो और मोटी हो जाएगी ये लाइन। हो गई, थोड़ा सा और बढ़ा लेते हैं इसे, ठीक है। गैप आप चाहो तो कम या बढ़ा सकते हो। गैप मतलब इस लाइन के ऊपर और इस लाइन के नीचे। तो राइट now gap 15 होता है, इसे कम कर दो आप, ठीक है। गैप भी कम कर दिया। फिर से अपडेट करते हैं। जब भी आप कोई चेंज करो अपडेट करते चलो, ये अपनी हैबिट में ले आओ आप, ताकि आपका चेंजेस कभी लॉस्ट नहीं होंगे। लाइन आ गई। इसके बाद अगला क्या है, ये टेक्स्ट लिखा है, इसे कॉपी करो यहाँ से। वापस चलते हैं एलिमेंटर में। अब पैराग्राफ टेक्स्ट को लिखने के लिए आप हेडिंग यूज़ मत करो, इसके लिए आप यहाँ पे यूज़ करो टेक्स्ट एडिटर। इसे ड्रॉप कर दो आप जस्ट डिवाइडर लाइन के नीचे, ठीक है। जैसे ही ड्रॉप करोगे लेफ्ट हैंड साइड पे इसकी यहाँ पे सेटिंग्स ओपन हो गई। जो डमी टेक्स्ट लिखा है इसे हटा दो यहाँ से और पेस्ट कर दो जो टेक्स्ट हमें पेस्ट करना है। ओके, ये पेस्ट हो गया इस टाइप से। अब इसका कलर भी आपको ब्लैक करना है तो स्टाइल पे चलो और यहाँ पे टेक्स्ट कलर में इसका कलर हम कर सकते हैं ब्लैक। It's very simple. आप चाहो तो टेक्स्ट का अलाइनमेंट भी यहाँ पे चेंज कर सकते हो। राइट now अगर हम यहाँ पे गौर करोगे तो देखो जो फर्स्ट कॉलम के अंदर जितना भी कंटेंट है, ये हेडिंग है या फिर ये है या फिर ये जो भी टेक्स्ट लिखा है, सब कुछ सेंटर अलाइंड है। आप देखो ये भी बीचों बीच आ रहा है अपने कॉलम के अंदर, ये टेक्स्ट भी बिल्कुल मिडिल अलाइंड है, सेंटर अलाइन है। तो आपको भी क्या करना होगा, हमारे अंदर जितना भी कंटेंट इस कॉलम के अंदर लिख रखा है सबको सेंटर अलाइन करना है। तो पहले तो इस वाले टेक्स्ट को आप सेंटर अलाइन करो। कैसे करोगे, स्टाइल में दिया होता है इसका ऑप्शन अलाइनमेंट, तो यहाँ पे लेफ्ट है, इसे कर दो सेंटर। देखिए सेंटर में आ गया। इसी तरह से टॉप वाली हेडिंग है, पहले इसे क्लिक करो। अब इसको भी सेंटर में करना है तो इसकी सेटिंग स्टाइल में नहीं दी होती है, इसकी सेटिंग दी होती है कंटेंट में। यहाँ पे है अलाइनमेंट, इसे कर दो आप सेंटर, सेंटर हो गया। इसी तरह से जो बड़ी वाली हेडिंग है इसे भी कर देते हैं हम सेंटर, तो यहाँ पे चलो कर दो सेंटर, ठीक है। इतना हमने कर लिया। आफ्टर that update कर लेते हैं and then we can refresh our front page. तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा कि एक्चुअल में किस तरह से कंटेंट क्रिएट करना होता है। धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप चलोगे, आपको सारी चीज़ें बनने लगेंगी और बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से बनेंगी, आपका टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं होगा। अब नेक्स्ट हमारे पास टास्क है कि हमें इस टाइप के बटन्स क्रिएट करने हैं, है ना। आप यहाँ पे देखो, ये है अबाउट मी बटन और ये है contact me button. Right now जो अभी स्टेट है बटन की वो है नॉर्मल स्टेट, मतलब जब आप बटन देख रहे हो तो वो नॉर्मल स्टेट है, लेकिन जब आप उसके ऊपर माउस पुट करते हो तो ये कहलाती है होवर स्टेट। एक होती है नॉर्मल स्टेट, दूसरी होती है होवर स्टेट। तो यहाँ पे नॉर्मल स्टेट में क्या है, आपको पहले एनालाइज करना होगा।
कि बटन का जो बॉर्डर है वो ऑरेंज कलर का है और डॉटेड टाइप का है। बटन का जो टेक्स्ट है अबाउट मी वो भी ऑरेंज कलर का है और बटन का जो बैकग्राउंड है वो वाइट कलर का है, है ना। नॉर्मल स्टेट में बटन का टेक्स्ट कलर ऑरेंज है, बॉर्डर भी ऑरेंज है, बॉर्डर का स्टाइल डॉटेड है और बटन का बैकग्राउंड कलर वाइट है। तो चलिए इस टाइप का बटन क्रिएट करते हैं। अब पहली चीज़ ये है कि आपने ये जो कॉलम ले रखा है, फर्स्ट वाला कॉलम है, इसके अंदर हमने ये सारे एलिमेंट्स तो ले लिए। अब इसी कॉलम में हम लेंगे एक इनर सेक्शन, मतलब ये आउटर सेक्शन है, इसके अंदर भी आप एक इनर सेक्शन ले सकते हो। तो यहाँ पे आप ग्रिड आइकन पे क्लिक करो और ये है इनर सेक्शन, इसे ड्रॉप कर दो यहाँ पर। तो ये दो कॉलम का सेक्शन इस कॉलम के अंदर ही आ गया, मतलब ये आउटर सेक्शन को दो कॉलम्स में डिवाइड किया था, ये फर्स्ट कॉलम है, ये सेकंड कॉलम है। तो फर्स्ट वाले कॉलम के अंदर एक और इनर सेक्शन ले लिया हमने, ठीक है। अब फर्स्ट वाले कॉलम में, मतलब इनर सेक्शन के फर्स्ट वाले कॉलम में हम एक बटन ऐड करेंगे। तो ये है बटन, इसे आप यहाँ पे ड्रॉप कर दीजिए। ओके, जैसे ही आप ड्रॉप करोगे हर एलिमेंट की तरह इसकी भी सेटिंग लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो जाती है। अब कंटेंट के अंदर देखो ये दिया है टेक्स्ट, राइट now क्या लिखा है, क्लिक here. इसी तरह से बटन के ऊपर भी लिख के आ रहा है क्लिक here. तो आप यहाँ पे टाइप कर सकते हो A B O U T about me, है ना। अब आपको मालूम है कि बटन का काम क्या होता है। कोई भी यूज़र जब बटन पे क्लिक करता है तो कोई दूसरा पेज ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे आपको बटन में एक लिंक लगाना होता है। तो राइट now यहाँ पे दिया हुआ है लिंक का बॉक्स, जो भी पेज आपको ओपन करना है उस पेज का लिंक यहाँ पे डाल दो। जैसे मैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल ओपन करूँगा गूगल का पेज, तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ Google dot com, H T T P S भी आपको यहाँ पे लगाना है। ओके, अब कोई भी बंदा अगर इस बटन पे क्लिक करेगा तो गूगल का पेज ओपन हो जाएगा। पहले एक बार इसे अपडेट कर लेते हैं and then we can refresh our home page. Okay, देखिए बटन आ गया अबाउट मी का। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा गूगल का पेज ओपन हो जाएगा। हो गया। वापस चलते हैं अपनी वेबसाइट पर। अब इस बटन की स्टाइलिंग को मैच करवाएंगे इससे। अब पहली चीज़ तो ये है कि हम इस बटन की नॉर्मल स्टेट को समझ लेते हैं। टेक्स्ट कलर नॉर्मल स्टेट में ऑरेंज होगा। तो यहाँ पे आप चलो एलिमेंटर में, इसकी पहले आप स्टाइलिंग में जाओ। ये स्टाइल आ गया। देखो स्टाइल में दो स्टेट पहले से दिए हैं, एक है नॉर्मल स्टेट, उसकी सेटिंग ये दे रखी है इन्होंने, दूसरी है होवर स्टेट, उसकी सेटिंग ये दे रखी है। तो पहले नॉर्मल स्टेट की सेटिंग कर लो आप, ठीक है। नॉर्मल स्टेट में टेक्स्ट का कलर क्या है, ऑरेंज है। तो यहाँ पे हम कर लेते हैं इसे ऑरेंज, ठीक है। उसके बाद नॉर्मल स्टेट में जो बैकग्राउंड कलर है वो कैसा है, वाइट। तो यहाँ पे राइट now green है, तभी तो ग्रीन दिख रहा है। आप यहाँ से कर दो इसे वाइट, ठीक है, इतना कर लिया। टेक्स्ट कलर थोड़ा सा और डार्क ऑरेंज कर लेते हैं, ठीक है, इतना हमने कर लिया। इस कलर कोड को यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। ये कलर कोड होता है बेसिकली, इसे कॉपी कर लिया और अपने सर्च बॉक्स में इसको पेस्ट रखेंगे, बार बार इसकी ज़रूरत हमें पड़ सकती है। ओके, अब दूसरी चीज़, नॉर्मल स्टेट में बटन का बॉर्डर भी क्या था, ऑरेंज कलर का था। तो ये नॉर्मल स्टेट है, इसमें बॉर्डर टाइप पहले सेलेक्ट करो। किस टाइप का बॉर्डर आपको चाहिए, आपको चाहिए डबल डॉटेड डैश्ड या ग्रूव। तो हम डैश ले लेते हैं यहाँ पे। देखिए डैश टाइप का आ गया ये।
इसके बाद बॉर्डर की विद कितनी होनी चाहिए, बाय डिफ़ॉल्ट आई थिंक दो या तीन पिक्सल है। तो आप राइट नाउ देख सकते हो यहाँ पे शायद हमें विद को चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, बट अगर आप चाहो तो विद यहाँ से चेंज कर सकते हो, मतलब इस बॉर्डर की विद यानी वेट यानी चौड़ाई। तो यहाँ पे आप चाहो तो किसी भी एक वैल्यू को बढ़ाओ, देखो टॉप राइट बॉटम और लेफ्ट होता है इसमें। अगर आप टॉप को बढ़ाओगे तो सारी वैल्यूज़ एक साथ बढ़ रही हैं, है ना। बट कई बार ऐसा हो सकता है आपको सिर्फ टॉप को बढ़ाना है, राइट बॉटम लेफ्ट को नहीं बढ़ाना है। तो उस केस में आप क्या करोगे, इस आइकन को अनचेक कर देना है ऐसे। इस आइकन का काम ये होता है कि अगर ये आइकन सेलेक्टेड है तो जो भी वैल्यू आप किसी भी एक सेक्शन की बढ़ाओगे सारी वैल्यूज़ अपने आप बढ़ेगी। वेयर एज अगर आप इसको अनचेक कर दोगे तो डिपेंडेंसी खत्म हो जाती है, फिर आप किसी भी एक वैल्यू को बढ़ाओगे दूसरी वैल्यू से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो अभी इसे चेक करके हम कर देते हैं ज़ीरो। देखिए कुछ भी नहीं रह गया बॉर्डर, है ना, बिल्कुल हट गया, वेट एकदम खत्म हो गया, मतलब विद एकदम खत्म हो गई। अब आप यहाँ से नंबर्स बढ़ाओ, ठीक है, चारों तरफ क्या एक सेम वेट आ चुका है। अब यहाँ पे आप देखो ये बटन क्या है, सर्कुलर टाइप का बटन है, कॉर्नर है, है ना। तो इस कॉर्नर्स को ऐड करने को हम कहते हैं बॉर्डर रेडियस। तो यहाँ पे देखो विद के जस्ट नीचे आपको मिलेगा बॉर्डर रेडियस। तो यहाँ पे आप क्या करो, सारी बॉर्डर रेडियस एक साथ बढ़ा दो, कॉर्नर्स अपने आप गोल हो जाएगा। देखिए हो गया ना गोल। तो इस तरह से आपको ये करना होता है। दूसरी चीज़, बॉर्डर का कलर आप यहाँ से सेट करोगे। वैसे तो डिफ़ॉल्ट कलर ले रहा है ऑरेंज, बट आपको मैं रेकमेंड करूँगा कि आप मैनुअली भी कलर को यहाँ पे सेट करो। तो हमने ऑलरेडी कलर कोड ये वाला यहाँ से कॉपी कर रखा था, इसे मैं सेम यहीं पे पेस्ट कर दूंगा ताकि ये टेक्स्ट से बिल्कुल मैच कर जाएगा, ठीक है। तो नॉर्मल स्टेट में तो हमने इस बटन को सेट कर लिया। दूसरी चीज़, आप यहाँ पर देखो फॉन्ट वगैरह थोड़ा सा मैच कराएंगे। यहाँ पर आप देखो काफ़ी छोटा फॉन्ट है, अबाउट मी, और बेसिकली काफ़ी अच्छा फॉन्ट है ये। तो आपको क्या करना है, पहले बटन की सेटिंग में जाओ और स्टाइल में ही आप देखो यहाँ पे दिया होता है टाइपोग्राफी, इस पेंसिल पे क्लिक करो और यहाँ से आप सेलेक्ट कर लो Montserrat, M O N T Montserrat, ये है मॉन्टसेरेट, सेलेक्ट कर लिया हमने। अब आप फॉन्ट साइज़ यहाँ से घटाया बढ़ा सकते हो, तो that is completely up to you. तो फिलहाल हम यहाँ पे काम करते हैं, फोर्टीन रख लेते हैं, ठीक है, इतना बेटर है। और लेटर के बीच में स्पेसिंग डाल देते हैं, मतलब जितने वर्ड्स हैं इनके बीच में थोड़ा स्पेस को इंक्रीज़ कर लेंगे। तो आप यहाँ से लेटर का स्पेस इंक्रीज़ कर सकते हो लाइक दिस, ठीक है, इतना बेटर लग रहा है ये। आफ्टर दैट अब नेक्स्ट चीज़ क्या है, आप यहाँ पे देखो ये बटन अपने इस पूरे कॉलम में राइट हैंड साइड पे है, शिफ्टेड है, है ना। बट यहाँ पर देखो ये लेफ्ट में है, तो इस बटन का अलाइनमेंट भी आप चेंज कर दो। अलाइनमेंट कहाँ से चेंज होता है, आप सिंपली कंटेंट में जाओ और यहाँ पे दिया है अलाइनमेंट, तो आप इसे कर दो राइट, देखिए राइट हैंड साइड हो गया। इस बटन की होवर स्टेट भी हम चेंज करेंगे ताकि होवर करने पे बैकग्राउंड कलर पूरा ऑरेंज हो जाए और टेक्स्ट कलर जो लिखा है वो वाइट हो जाए। पहले आप इसे सेलेक्ट करोगे, इसके बाद स्टाइल में चलते हैं और स्टाइल में अब हमें जंप करना है होवर स्टेट पे। तो होवर स्टेट में क्या हो जाना चाहिए, टेक्स्ट का कलर वाइट हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे टेक्स्ट कलर में आप सेलेक्ट कर लो वाइट, पहली चीज़ तो ये है।
दूसरी चीज़, होवर करने पे बैकग्राउंड कलर पूरा ऑरेंज हो जाना चाहिए। तो होवर स्टेट में बैकग्राउंड कलर आप यहाँ कर दोगे पूरा का पूरा ऑरेंज। सेम कलर कोड मैंने यहाँ पेस्ट कर दिया है। ओके, और बॉर्डर कलर कैसा होना चाहिए, यहाँ पे देखो होवर करने पे बॉर्डर कलर भी पूरा ऑरेंज है, तभी दिख नहीं रहा है। तो यहाँ पर भी आपको क्या करना है, बॉर्डर कलर को भी पूरा का पूरा ऑरेंज करना है। ओके, अब आप देखो मैं माउस होवर करता हूँ, सेम हो गया बटन जैसा ऑलरेडी इस रेफरेंस website पे बना हुआ है, है ना। अब इसको हम अपडेट कर लेते हैं। आफ्टर that अपने होम पेज को रिफ्रेश करेंगे। Okay, now let's put mouse on it. देखिए एग्जैक्टली सेम हो गया है ना। इसके बाद अब दूसरा बटन हमें बनाना है, ये वाला। अब इस बटन की स्टेट क्या है, लिखा है कॉन्टैक्ट मी। नॉर्मल स्टेट में बैकग्राउंड कलर बिल्कुल ऑरेंज है और टेक्स्ट कलर वाइट है, बट जब होवर करते हैं तो बैकग्राउंड कलर वाइट हो जाता है और टेक्स्ट और बॉर्डर का कलर ऑरेंज हो जाता है। तो पहला तो आप एक काम करो, यहाँ पे क्या करोगे, इस पूरे बटन को डुप्लीकेट कर दो। पहली चीज़ तो ये डुप्लीकेट किया, सेम बटन बन के आ गया। अब इस वाले बटन को उठा के राइट वाले कॉलम में पुट कर दो। सबसे पहला काम हमने ये कर लिया। अब दूसरी चीज़, इस बटन की सेटिंग पे चलते हैं, है ना। अलाइनमेंट करेंगे इस बटन का लेफ्ट, तो देखो अलाइनमेंट है, इसे कर दो लेफ्ट, लेफ्ट हो गया। इसके बाद इसका टेक्स्ट चेंज कर दो, तो यहाँ पे आप लिख दो कॉन्टैक्ट मी, ठीक है। अब चलते हैं स्टाइलिंग में। स्टाइलिंग में नॉर्मल स्टेट में क्या है, नॉर्मल स्टेट में जो बैकग्राउंड कलर है, यहाँ से बैकग्राउंड कलर, इसे आप कर दो ऑरेंज, ठीक है। और नॉर्मल स्टेट में टेक्स्ट कलर कर दो वाइट। पहली चीज़ तो ये है, तो बटन ऐसा दिखेगा। अब होवर स्टेट में क्या होना चाहिए, होवर स्टेट में टेक्स्ट कलर हो जाना चाहिए ऑरेंज, तो टेक्स्ट कलर हमने ऑरेंज कर दिया है। बैकग्राउंड कलर क्या हो जाना चाहिए, वाइट, सो हमने यहाँ वाइट कर दिया है। और बॉर्डर कलर भी होना चाहिए ऑरेंज, तो वो पहले से सेलेक्टेड है। अब एक बार माउस पुट करके देखते हैं, देखिए एग्जैक्टली सेम वैसा ही हो रहा है जैसे रेफरेंस website पे है। एक बार पेज को अपडेट कर लेते हैं। Okay, now let's refresh our home page. Here we go. तो दोनों बटन्स बना लिए हैं, ये वैसा बटन हो गया और ये इस टाइप से। तो आप होवर स्टेट वगैरह भी चेंज कर सकते हो, नॉर्मल होवर जैसा भी आपको रखना है। I hope इतना अभी आपको समझ में आया होगा। आफ्टर that अब दूसरी चीज़ यहाँ पे क्या है, देखो एक बड़ी सी इमेज लगी है, है ना। ये इमेज राइट वाले कॉलम में है, बट एक्चुअल में होता क्या है कि ये इमेज इस पूरे सेक्शन में बैकग्राउंड में सेट की गई है, मतलब सेक्शन की बैकग्राउंड इमेज है ये। तो पहला एक काम करो, अगर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउज़र यूज़ कर रहे हो तो आप इस इमेज को सेव कर सकते हो। सिंपली राइट क्लिक करो और यहाँ पे आएगा option open image in new tab, इस पर आप क्लिक कर देना तो ये न्यू टैब में ओपन हो जाएगी। और आफ्टर that आप यहाँ से सेव इमेजेस करके इस इमेज को सेव कर सकते हो। मैंने ऑलरेडी यहाँ पे डाउनलोडेड कर रखी है तो मैं इसे सेव नहीं कर रहा हूँ फिलहाल। हम यहाँ से बंद कर देते हैं। अब मैंने आपको क्या बोला, आपको फिर से ध्यान देना है। ये वाली इमेज इस पूरे सेक्शन के बैकग्राउंड में सेट है, मतलब ये इमेज सेक्शन की बैकग्राउंड इमेज है। तो वापस आप चलो एलिमेंटर में, ये वाला जो सेक्शन पूरा बना है ब्लू वाला सेक्शन है ये बेसिकली आउटर सेक्शन। तो इसकी पहले आपको सेटिंग में जाना होगा, एडिट सेक्शन करो, इसकी सेटिंग देखो लेफ्ट में ओपन हो गई। अब सेक्शन में अगर आपको बैकग्राउंड इमेज को सेट करना है तो आपको जाना होता है सेक्शन की सेटिंग में स्टाइल पर। स्टाइल में आपको मिलेगा बैकग्राउंड, ये है बैकग्राउंड टाइप, क्लासिक पे क्लिक करो और ये है इमेज अपलोड का ऑप्शन। चूज़ इमेज कर दो, अपलोड फाइल्स में जाओ और जो भी इमेज आपको बैकग्राउंड में सेट करनी है उसे ओपन करके अपलोड कर दो। ओके, देखिए ये इमेज अपलोड हो चुकी है और ये इस इमेज का साइज़ है 1920 पिक्सल इसकी विड्थ है और 1080 पिक्सल इसकी हाइट है। तो सिंपली इंसर्ट मीडिया करते हैं। ओके, आफ्टर that देखिए इस इमेज का यहाँ पे प्रीव्यू आ चुका है और देखिए कुछ इमेज यहाँ पे दिखने लगी है। अभी कुछ सेटिंग करेंगे तो प्रॉपर तरीके से इमेज दिखाई देगी। अब जैसे ही इमेज का यहाँ पे प्रीव्यू जनरेट हो जाएगा तो यहाँ पे कुछ और ऑप्शंस आते हैं। तो पहला आएगा पोजीशन। तो इस इमेज की पोजीशन को आपको सेट करना है इस पूरे सेक्शन के बैकग्राउंड में। तो यहाँ आप हमेशा सेलेक्ट करोगे सेंटर सेंटर। देखिए जैसे ही मैंने किया ये इमेज यहाँ पे आ गई। आफ्टर that repeat में आपको हमेशा करना है नो रिपीट और साइज में आप कर दोगे कवर। तो ये सेटिंग आपको हमेशा करनी होती है। आफ्टर that page को अपडेट कर देते हैं। ओके, अब होम पेज को रिफ्रेश करेंगे। Here we go. सो आप देख सकते हो ऑलमोस्ट हमने इस पेज को यानी इस सेक्शन को सिमिलर कर लिया है समथिंग लाइक this. But यहाँ पे अभी आपको बेसिकली कुछ सेटिंग और करनी है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो इमेज है ये पूरी ऊपर तक है, बट एक्चुअल में जो हमारे साइड पे इमेज है ये कट गई है, है ना। तो बेसिकली वजह क्या है? वजह ये है कि किसी भी सेक्शन की जो हाइट होती है वो उसके कंटेंट पे डिपेंड करती है। आप जितना ज़्यादा कंटेंट रखोगे हाइट उतनी ज़्यादा इंक्रीज़ होती जाती है। अभी हमने इस how can I help you heading से लेकर के ये बटन्स बस पुट किए हैं तो इतनी हाइट बढ़ गई। जब हाइट बढ़ती है तो जितनी हाइट बढ़ेगी उतना बैकग्राउंड इमेज डिस्प्ले होगा। तो अब आपको यहाँ पे एक बहुत बेसिक सी सेटिंग करनी होती है। आप सेक्शन की सेटिंग में चलो, यहाँ पर, यहाँ पे आप जाओ लेआउट में। लेआउट में आपको ऑप्शन मिलेगा हाइट। तो राइट now आप इसे कर दोगे मिनिमम हाइट, मिन हाइट। तो यानी अब इस सेक्शन की हाइट कंटेंट पे डिपेंडेंट नहीं रह गई। कंटेंट कितना भी रखो, आप जितनी हाइट इस बॉक्स में सेट कर दोगे, इंक्रीज करते जाओगे, उतनी हाइट इस पूरे सेक्शन की ऑटोमेटिकली डिस्प्ले होगी ही होगी। सो राइट now हम यहाँ पे फॉर एग्जांपल इसे कर देते हैं 700। एक बार ट्राई करते हैं। आफ्टर that update कर लेते हैं and then we can refresh our front page. Okay, देखिए इस टाइप से ये आ गया सेक्शन, है ना। I think height कुछ ज़्यादा ही हो गई है because यहाँ पे गैप भी आ गया, तो हाइट थोड़ी सी यहाँ से कम कर लेंगे। इसे आप कर दो जस्ट लाइक 650 कर लेते हैं इसे। चलो इतना ठीक है, अपडेट कर लेते हैं और एक बार होम पेज को रिफ्रेश करके देखते हैं।
Here we go. देखिए ऑलमोस्ट हमने काफ़ी हद तक सिमिलर सेक्शन बनाया है जैसा यहाँ पर बना हुआ है। अब थोड़ी बहुत फॉन्ट स्टाइलिंग डिफरेंस है, वो हम बाद में भी मैच कर सकते हैं। सो इस टाइप से आप इस पूरे सेक्शन को क्रिएट करोगे। अब हमारे पास नेक्स्ट सेक्शन ये वाला है। अब पहले ही मैं आपको बता चुका हूँ, किसी भी सेक्शन को क्रिएट करने से पहले आप उसके स्ट्रक्चर को समझो कि एक्चुअल में वो सेक्शन बना कैसे है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये एक सेक्शन लिया गया होगा जिसमें एक बैकग्राउंड कलर पहले सेट कर दिया है पीच टाइप का। अब उस सेक्शन को दो कॉलम्स में डिवाइड किया है। जो फर्स्ट वाला कॉलम है इसके अंदर एक इमेज रखी गई है और जो राइट वाला कॉलम है इसके अंदर हेडिंग है, फिर दूसरी हेडिंग है, फिर टेक्स्ट है, फिर बटन है। तो चलिए इस टाइप का सेक्शन क्रिएट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पे एक सेक्शन लेना होता है, तो प्लस पे आप क्लिक करोगे और फिर से आपको एक काम करना है, दो कॉलम का सेक्शन ले लीजिए क्योंकि लेफ्ट वाले कॉलम में इमेज दिखाएंगे हम। नाउ पहले हम इस प्लस पे क्लिक करेंगे। इमेज दिखाने के लिए ये है इमेज विजेट, इसे आप यहाँ पे ड्रॉप कर दीजिए। ठीक है, जैसे ही आप ड्रॉप करोगे इसकी सेटिंग लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो जाती है और ये कहता है कि भाई चूज़ इमेज, तो चूज़ इमेज पे क्लिक करो, अपलोड फाइल्स करो। ये इमेज भी मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखी है, स्क्वायर शेप में है, इसे ओपन कर लेते हैं। ओके, तो ये इमेज हमारी मीडिया लाइब्रेरी में देखिए यहाँ पर ये ऑलमोस्ट अपलोड हो ही चुकी है। आफ्टर that insert media पे क्लिक कर दीजिए और इमेज यहाँ पर आ गई। जैसे ही यहाँ पे इमेज डिस्प्ले होगी तो आप देखो इमेज के प्रीव्यू के जस्ट नीचे इसके ऑप्शंस आते हैं। इमेज साइज यहाँ पे बाय डिफॉल्ट 1024 बाय 1024 पिक्सल यहाँ पे सेट है। आपको हमेशा इसे सेट करना होता है फुल। ठीक है, पहली चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़ अलाइनमेंट आप इसे कर दो सेंटर, हालांकि कोई फ़र्क दिखाई नहीं देगा बट आप इसको सेंटर ही रखो ताकि अपने कॉलम में ये मतलब ये फर्स्ट वाले कॉलम के अंदर ये सेंटर्ड अलाइन रहेगी। बाकी और आपको कुछ भी नहीं करना है। अब दूसरी चीज़ आप यहाँ पे देखो कि ये जो इमेज है इस पूरे सेक्शन में ये इमेज का जो कॉलम है ये बेसिकली आई थिंक 35% होगा। मतलब अगर ये 100% का ये पूरा सेक्शन है तो सिर्फ 35% में ही ये इमेज डिस्प्ले हो रही है। तो मतलब कॉलम की विड्थ को कम करना पड़ेगा। तो यहाँ पर कॉलम की विड्थ कैसे कम होगी? पहला वाला कॉलम ये है, सेकंड वाला कॉलम ये है। तो फर्स्ट वाले कॉलम की विड्थ को कम करना है, आप यहाँ अपना माउस रखो, इस टाइप से आइकन बन के आएगा। सिंपली लेफ्ट क्लिक को आप दबा के रखो and then left hand side पे ड्रैग कर दो। देखिए इस टाइप से आ जाएगी। मैंने 35% पे इसको सेट कर दिया है। ठीक है, तो पहला कॉलम हमारा 35% हो गया। अब जब कॉलम छोटा करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है इमेज जो उसके अंदर रखी है वो ऑटोमेटिकली छोटी हो जाएगी, तो इमेज छोटी हो गई। अब दूसरी चीज़ क्या है, हमारी रेफरेंस वेबसाइट के ऊपर आप देख सकते हो यहाँ पे ये इमेज गोल है बट यहाँ पर इमेज क्या है, स्क्वायर है। तो पहला तो आप एक काम ये कर सकते हो कि या तो आप पहले से इमेज को एडिट कर दो, सर्कुलर बना के लाओ फिर अपलोड करो, या दूसरा सबसे बढ़िया फीचर एलिमेंटर के अंदर ये होता है कि पहले आप इमेज की सेटिंग में जाओ, एडिट इमेज करो, स्टाइल पे जाओ और यहाँ पे आपको मिलेगा बॉर्डर रेडियस। जैसा आपने बटन में बटन से कॉर्नर्स को करली कर दिया था, सर्कुलर किया था, सेम उसी तरह से इमेज की बॉर्डर्स को आप यहाँ पे इंक्रीज़ कर दो। तो यहाँ देखो पिक्सल सेलेक्टेड है, आप पिक्सल छोड़ के यहाँ सेलेक्ट करो परसेंटेज, ठीक है। अब जितनी भी वैल्यू बढ़ाओगे वो परसेंटेज में बढ़ेगी। तो यहाँ पे देखिए जैसे आप नंबर बढ़ाते जाओगे देखो इमेज सर्कुलर होती जा रही है, है ना। तो इस टाइप से आप क्या कर सकते हो, इमेज को सर्कुलर भी कर सकते हो एलिमेंटर के अंदर। तो मैं इसको पूरा पूरा सर्कुलर कर दूंगा, पूरी सर्कुलर इमेज हो गई है। आफ्टर that update कर लेते हैं and then we can refresh our front page. I hope आपको समझ में आ रहा होगा इतना। तो देखिए हमने इस लेडी की इमेज यहाँ पे पुट कर दी है। अब दूसरी चीज़ क्या है यहाँ पर, दूसरी चीज़ ये कुछ हेडिंग लिखी हुई है और यहाँ पे भी हेडिंग लिखी है। तो पहले काम करते हैं, इस वाली हेडिंग को यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। So let's copy it from here. अब वापस चलते हैं एलिमेंटर में। आपको याद होगा हमने ऊपर वाले सेक्शन में भी ऐसे ही कुछ हेडिंग बना रखी है। तो यहाँ पे क्या करो, इस हेडिंग को डुप्लीकेट कर दो। पहले तो आप डुप्लीकेट किया, अब ऊपर वाली हेडिंग को उठाओ यहाँ से और नीचे वाले इस राइट कॉलम में पुट कर दो। That's it, heading आ गई। अब जैसी इस हेडिंग को आप यहाँ पुट करोगे, इसकी सेटिंग लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो जाती है। तो इस बॉक्स के अंदर जो डिफ़ॉल्ट टेक्स्ट है उसे हटाओ और जो कॉपीड टेक्स्ट है उसे पेस्ट कर दो। Certified nutritionist and lifestyle coach. After that हमने ऊपर वाली हेडिंग को अलाइन कर रखा था सेंटर में, इसी वजह से ये भी सेंटर अलाइंड है, बट रेफरेंस वेबसाइट पे इस केस में यहाँ पे लेफ्ट अलाइन है। तो आपको क्या करना होगा, इस सेटिंग में जाओगे और यहाँ से अलाइनमेंट कर दो लेफ्ट। ओके, आफ्टर that अब दूसरी वाली हेडिंग को भी हम यहाँ से करेंगे पहले डुप्लीकेट, इसके बाद हम पुट करेंगे इसे सेकंड कॉलम के अंदर और यहाँ पे क्या लिखा हुआ था, जो टेक्स्ट यहाँ पे लिखा है सेम टेक्स्ट को आप पहले कॉपी करो यहाँ से। इसके बाद वापस चलते हैं एलिमेंटर में और इस हेडिंग की लेफ्ट हैंड साइड पे जाओ और यहाँ पे हेडिंग को चेंज कर दो, डॉक्टर लॉरा वाइटल, ठीक है। इसका भी अलाइनमेंट कर दीजिए आप लेफ्ट। दूसरी चीज़, हमें इस हेडिंग को पुट करना है ऊपर, तो आप जो ऊपर सब हेडिंग लिखी है उसे नीचे पुट कर दीजिए लाके लाइक this, ठीक है। इतना हमने कर लिया। अब इसके बाद तीसरी चीज़ क्या लिखी है, ये कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है, तो पहले यहाँ से इसे कॉपी कर लिया, सेम फिर से प्रोसेस रिपीट करेंगे। देखो यहाँ पे टेक्स्ट लिखा है, इसे डुप्लीकेट करो। डुप्लीकेट करने के बाद आप यहाँ से इसे उठा करके इसके जस्ट नीचे पुट कर दीजिए लाइक this. फिर जो भी टेक्स्ट आपको पुट करना है वो आप इस बॉक्स में पेस्ट कर सकते हो। एंड आफ्टर that style में चल के इसका भी अलाइनमेंट कर दीजिए लेफ्ट। फॉन्ट स्टाइल अगर आपको चेंज करना है तो टाइपोग्राफी में जाएंगे हम। रोबोटो राइट now selected है, वेट यहाँ पे 400 है, मतलब वेट यानी टेक्स्ट कितना बोल्ड दिख रहा है, तो आप इसे 300 कर दो, 300 करोगे लाइट हो जाएगा ये, ठीक है। इसी के साथ में आप लेटर में स्पेसिंग यहाँ पे बढ़ा सकते हो तो थोड़ा अच्छा लगेगा ये। देखिए लेटर स्पेसिंग मैंने बढ़ा दी है 0.3, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्या है हमारे पास, एक बटन रखा हुआ है लर्न मोर का। तो बटन सेम कैसा है, इस टाइप का बटन है ये, है ना। तो चलो बटन को आप पहले क्या करो, इसे डुप्लीकेट करो, उठाओ यहाँ से डुप्लीकेट करो एंड then drop कर दो इसके जस्ट नीचे। देखिए कितना फास्ट काम होता है एलिमेंटर में। पहले तो बटन में आप क्या करोगे, टेक्स्ट चेंज कर दोगे, तो यहाँ पे लिख दो जस्ट लाइक लर्न मोर। इसके बाद बटन का अलाइनमेंट लेफ्ट कर दीजिए, ठीक है, हो गया ना इतना। अपडेट कर देते हैं।
Then after we can refresh our home page. Here we go. देखो कितना फास्ट मैंने इस वाले सेक्शन को क्रिएट किया है। फर्स्ट वाला सेक्शन मुझे आपको समझाना था, इसलिए काफ़ी टाइम लग गया। बाकी नेक्स्ट वाला सेक्शन बहुत फटाफट मैंने क्रिएट कर लिया। अब फॉन्ट स्टाइल यहाँ पे देखो क्या है, ये दिया है डॉक्टर लॉरा वाइडल, जो कि बेसिकली फर्स्ट लेटर ही कैपिटल है, बाकी सब स्मॉल है, फिर फर्स्ट लेटर कैपिटल, बाकी सब स्मॉल। तो इस टाइप की स्टाइलिंग को हम कहते हैं कैपिटलाइज। आपको याद होगा जब मैंने ऊपर वाले हेडिंग को किया था उसमें मैंने ट्रांसफॉर्म कर दिया था अपर केस में। अब इस लॉरा वाइडल में जाओ, स्टाइल में, और स्टाइल में आप टाइपोग्राफी में जाओ। टाइपोग्राफी में देखो अभी राइट now क्या है, ट्रांसफॉर्म सेलेक्टेड है अपर केस, इसे आप कर दो कैपिटलाइज, तो बस फर्स्ट लेटर कैपिटल हो जाएगा, बाकी सब स्मॉल हो जाएगा। और फॉन्ट साइज भी थोड़ा छोटा कर लेते हैं because I think reference website पे ये काफ़ी छोटा फॉन्ट है। एंड then update करते हैं। Now it's time to refresh our home page. Here we go. अब ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब दूसरी चीज़, इस पूरे सेक्शन के बैकग्राउंड में कलर भी सेट करना है, क्योंकि यहाँ पे देखो ये पूरे सेक्शन के बैकग्राउंड में कलर सेट है। अब ये कौन सा कलर है, अब नई चीज़ आपको बताने जा रहा हूँ, आपको ध्यान देना है यहाँ पे। ये कौन सा कलर इस website ने यूज़ किया है, इसका कलर कोड कहाँ से मिलेगा। तो इसीलिए मैं आपको रेकमेंड करता हूँ कि आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउज़र यूज़ करो, क्योंकि आप इस कलर कोड को एक सेकंड के अंदर पता कर सकते हो कौन सा कलर कोड है। पहले तो आप राइट क्लिक करो इसी कलर कोड पे, फिर इंस्पेक्ट पे जाओ। आप जैसे ही इंस्पेक्ट पे जाओगे देखो ये पैनल ओपन हो जाएगा। जैसे ही पैनल ओपन होता है ये आता है कलर पिकर का एक आइकन ड्रॉप, इसे क्लिक करो यहाँ से। जैसे क्लिक करोगे फिर जहाँ भी माउस मूव करोगे देखो उसे कलर कोड दिखने लग जाता है साथ में ही। आप देखो ऑरेंज पे लेके जाऊंगा तो कलर कोड देखिए ऑरेंज वाला आ गया। इस लेडी के ऊपर देखिए व्हाइट कोट पे लेके गया तो व्हाइट कोट का जो सा भी कलर है वो दिख रहा है। टमेटोज के ऊपर लेके गया देखिए ऑरेंज कलर आ गया। इसी तरह से आप इस वाले एरिया के ऊपर लेके जाओ तो कलर कोड है triple F nine F five. अब कलर कोड को कॉपी कैसे करना है, बस लेफ्ट क्लिक किया और कलर कोड कॉपी हो गया। इसके बाद आप इस पैनल को बंद कर दीजिए। अब वापस चलते हैं एलिमेंटर में। तो जो आउटर वाला सेक्शन है इसकी सिक्स लिटिल डॉट्स पे क्लिक करो, सेटिंग लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो जाती है। स्टाइल में जाते हैं, जैसे हमने बैकग्राउंड में इमेज को सेट किया था उसी तरह से किसी भी सेक्शन के बैकग्राउंड में अगर आपको कलर सेट करना है तो आप बैकग्राउंड टाइप में क्लासिक में ही जाओगे। अब इमेज में ना जा करके आपको जाना है कलर वाले ऑप्शन में। ये है कलर वाला ऑप्शन, नीचे वाला कलर कोड हटा दो यहाँ से, और जो कलर कोड हमने कॉपी किया एलिमेंटर के इंस्पेक्ट एलिमेंट की हेल्प से उसे यहाँ पे पेस्ट कर दो। देखो आ गया कलर कोड, ठीक है, सेम वही कलर आ गया। इसके बाद अपडेट कर दो पेज को। Now it's time to refresh our home page. Here we go. देखिए कलर कोड की हेल्प से हमने यहाँ पे बैकग्राउंड कलर सेट कर लिया है। अब दूसरी चीज़ क्या है, इस कलर के और इस इमेज के बीच में काफ़ी डिफरेंस है, काफ़ी गैप है। देखो यहाँ भी काफ़ी गैप है, है ना। तो ये बेसिकली कैसे होता है, किसी भी सेक्शन में अगर आप उस सेक्शन के अंदर स्पेस ऐड करना चाहते हो, जैसे ये वाला सेक्शन हमने जो ले रखा है, बेसिकली रेफरेंस website ने सेक्शन लिया है जो, तो उसकी जो हाइट है वो यहाँ तक आ रही है। इसका मतलब ये है कि ये सेक्शन का बॉर्डर है और ये सेक्शन के अंदर कंटेंट है, ये जो इमेज है ये कंटेंट है। तो सेक्शन के बॉर्डर और इमेज के बीच में अगर आपको एक्स्ट्रा स्पेस इंक्रीज करना है तो उस एक्स्ट्रा स्पेस को हम कहते हैं पैडिंग, ठीक है। मतलब सेक्शन के बॉर्डर के अंदर साइड अगर आपको स्पेस ऐड करना है तो वो पैडिंग कहलाएगा, और सेक्शन के अगर बाहर आप स्पेस ऐड करते हैं, मतलब इस पूरे सेक्शन के बाहर, यहाँ बॉर्डर के बाहर, तो वो मार्जिन कहलाता। तो पैडिंग मतलब इनर स्पेस और मार्जिन मतलब आउटर स्पेस। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस सेक्शन में ये टॉप कहलाता है, ये बॉटम, ये लेफ्ट और ये राइट पैडिंग कहलाती है। तो हमारे केस में हम क्या करेंगे, इस जो सेक्शन हमने ले रखा है उसमें टॉप पैडिंग को और बॉटम पैडिंग को इंक्रीज कर देंगे। कहाँ से करते हैं, आप इस सेक्शन के सेटिंग में ही रहो और यहाँ पे आप जाओ एडवांस्ड में। एडवांस्ड में आपको मिलेगा यहाँ पर पैडिंग का ऑप्शन। तो आपको सिर्फ टॉप और बॉटम की पैडिंग को इंक्रीज करना है। तो पहले तो इस आइकन को अनचेक करो ताकि सारी वैल्यूज़ एक साथ नहीं बढ़ेंगी। आफ्टर that top की पैडिंग को आप यहाँ से इंक्रीज कर दो लाइक this. देखिए हमने इंक्रीज किया है। तो ये बेसिकली क्या है, ये है हमारे वाले सेक्शन का बॉर्डर और ये है कंटेंट। तो बॉर्डर और कंटेंट के बीच में स्पेस बढ़ गया टॉप में, नीचे नहीं बढ़ा बॉटम में, है ना। बॉटम में बढ़ाना तो या बॉटम की आप यहाँ पे पैडिंग इंक्रीज कर दीजिए लाइक this. तो यहाँ पे हम करते हैं इसको अप्रॉक्स 80 के आसपास, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा गैप हमें दिखाई देगा। इसे भी कर देते हैं 80, तो 80 पिक्सल ऊपर 80 पिक्सल्स नीचे। अब आप अपडेट कर दो and now let's refresh our home page. Here we go. देखिए काफ़ी स्पेस आ चुका है, है ना। तो इस टाइप से हम ये काम कर सकते हैं। एक चीज़ और, आप यहाँ पे देखो, मैंने पहले भी आपको बताया है, किसी भी सेक्शन की हाइट उसके कंटेंट की हाइट पे डिपेंड करती है। जितना हाइट का कंटेंट होगा सेक्शन की हाइट भी उसी तरह से बढ़ेगी। तो हमने यहाँ पे ये जो सेक्शन ले रखा है, इस सेक्शन में आप देखो, ये पहले वाले कॉलम में मैंने एक इमेज को लिया है, तो इमेज की हाइट यहाँ से लेकर के यहाँ तक आती है, बट राइट कॉलम में जो टेक्स्ट हमने लिया है तो उसकी हाइट सिर्फ यहाँ पे ख़त्म हो जाती है। तो इससे क्या हो रहा है ये कि ये जो राइट कॉलम में टेक्स्ट है ये ऊपर चला गया, मतलब नीचे यहाँ पे एक्स्ट्रा स्पेस आ रहा है। तो क्यों ना हम इसको ऐसा कर दें कि जो भी हमने कंटेंट राइट वाले कॉलम में रखा है वो बिल्कुल वर्टिकली मिडिल अलाइन हो जाए, मतलब इसके ऊपर भी थोड़ा एक्स्ट्रा स्पेस रह जाए, नीचे भी, और ये अपने हिसाब से होना चाहिए, मतलब वो खुद से एडजस्ट कर ले, हमें पिक्सल में स्पेस ऐड ना करना पड़े। तो इसके लिए बड़ी सिंपल सी सेटिंग है। आप चलो एलिमेंटर में, और ये देखो ये कॉलम का आइकन होता है, जिस कॉलम के अंदर हमने इस कंटेंट को पुट किया है तो ये उसका आइकन है। इस पर आप राइट क्लिक करो, एडिट कॉलम करो, तो कॉलम की सेटिंग लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो जाती है। यहाँ पर लेआउट के अंदर एक ऑप्शन दिया होता है वर्टिकल अलाइन। राइट now ये डिफॉल्ट है, इसे कर दो मिडिल, तो कंटेंट अपने आप बीच में मिडिल में अलाइन हो जाएगा, मतलब बटन के नीचे एक्स्ट्रा इक्वल स्पेस आएगा और हेडिंग के ऊपर एक्स्ट्रा स्पेस आ जाएगा। Now update it. Okay, अब हम अपने होम पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। आई होप अभी आपको इतना समझ में आ रहा होगा। देखिए अब ये एक परफेक्ट सेक्शन बन चुका है, ठीक है। तो इसी तरह से अब हम आगे के सेक्शंस भी क्रिएट करने वाले हैं। ये काउंटर वैल्यूज़ को भी क्रिएट करेंगे। फिर से रिफ्रेश करके दिखाता हूँ, ये नंबर्स बढ़ते हैं जब भी पेज लोड होता है। तो इस काउंटर को हम कैसे क्रिएट करेंगे, और ये लगा है पैरेलैक्स इफेक्ट। आप देखो पीछे एक इमेज लगी हुई है जो बिल्कुल फिक्स रहती है, मतलब अगर मैं इस पेज को स्क्रॉल करूंगा तो इमेज बिल्कुल फिक्स रहेगी। तो पहले तो एक काम करते हैं, इस इमेज को डाउनलोड कर लेते हैं। तो open image in new tab किया हमने, ये इमेज ओपन होगी नए टैब में, इसे आप पहले सेव कर लो। सबसे पहले इसे हम यहाँ पे सेव करेंगे। ओके, आफ्टर that अब हम वापस चलते हैं अपने एलिमेंटर में और पहले एक सेक्शन लेंगे। और यहाँ पे आपको ध्यान देना है, एक आउटर सेक्शन ले रखा है, तो यहाँ पे हम लेंगे एक आउटर सेक्शन। पहले तो एक कॉलम का सेक्शन ले लो पहले आप, ठीक है। अब इस एक कॉलम के सेक्शन के अंदर आप ले लो एक इनर सेक्शन, और वो इनर सेक्शन चार कॉलम्स में डिवाइड करो। तो यहाँ पे तो बाय डिफॉल्ट दो कॉलम आते हैं, तो एक्स्ट्रा कॉलम कैसे ऐड करोगे? इसके लिए आप इस कॉलम के आइकन के ऊपर माउस रखो, राइट क्लिक करो और ऐड न्यू कॉलम कर दो। तीन कॉलम हो गए। इसी तरह से फिर से आप ऐड न्यू कॉलम करो, चार कॉलम हो गए। चार कॉलम मैंने क्यों बनाए हैं, क्योंकि यहाँ पे ये एक कॉलम के अंदर रखा है, ये दूसरे कॉलम में है, ये तीसरे में है, ये फोर्थ में है। तो सेम चीज़ मैंने यहाँ पर भी कर रखी है। अब पहली चीज़ आपको यहाँ पे दिमाग ये लगाना है कि जो बैकग्राउंड इमेज लगी है ये आउटर सेक्शन के बैकग्राउंड में लगी है, ठीक है। तो यहाँ पे भी हम एक काम करते हैं, आउटर सेक्शन की सेटिंग ये है, सिक्स लिटिल डॉट पे क्लिक करो, एडिट सेक्शन में जाओ और यहाँ पे स्टाइल में जा करके आप पहले बैकग्राउंड टाइप में जाओगे क्लासिक में, और यहाँ से आप एक इमेज को अपलोड करो जो कि बैकग्राउंड इमेज होगी। तो ये है वो बैकग्राउंड इमेज, मैं इसे सिंपली यहाँ से पहले अपलोड कर लेता हूँ। Okay, after that insert media करते हैं, तो ये इमेज यहाँ पे बैकग्राउंड में सेट हो गई, ठीक है। फिर से सारी सेटिंग करने के लिए मैं आपसे कहूँगा कि पोजीशन आप इसे कर दोगे सेंटर सेंटर, इसके बाद यहाँ पे रिपीट कर दोगे नो रिपीट, साइज कर दोगे कवर। अभी इतना करते हैं, ठीक है। इसके अलावा भी और कुछ नहीं करेंगे। मैं स्क्रॉल करूँगा, देखिए अभी फिलहाल कोई पैरालैक्स इफेक्ट नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, ये हम बाद में करेंगे। अब दूसरा एक काम और करना है आपको, यहाँ पे देखो ये जो इमेज बैकग्राउंड में लगी है, देखो इसके ऊपर थोड़ा ब्लैक टाइप का कलर है, मतलब ये नहीं इमेज थोड़ी डिम सी दिख रही है, ताकि जो भी वाइट कलर का टेक्स्ट लिखा है वो बहुत अच्छे तरीके से क्लियर दिख रहा है। तो बेसिकली क्या किया गया है, इस सेक्शन में पहले एक बैकग्राउंड इमेज को लगाया गया है और उसके ऊपर एक बैकग्राउंड ओवरले कलर चढ़ा दिया गया है जो कि थोड़ा ब्लैक टाइप का है। तो यहाँ पे भी सेम ऑप्शन आपको करना होगा। बैकग्राउंड वाले टैब के अंदर बैकग्राउंड इमेज आपने लगा दी है, अब ये है बैकग्राउंड ओवरले, इसको आप एक्सपैंड करो पहले तो ये बैकग्राउंड ओवरले का ऑप्शन आ गया। यहाँ पे बैकग्राउंड टाइप है क्लासिक, क्लिक करो और कलर्स में जाके यहाँ पे आप कलर सेट कर दो पहले, ठीक है। ये देखिए मैंने डार्क कलर यहाँ पे सेट कर दिया, बिल्कुल ब्लैक। तो देखो कोई एक ब्लैक टाइप की लेयर यहाँ पे चढ़ गई है। अब अगर मैं वाइट टेक्स्ट लिखूंगा तो वाइट टेक्स्ट बहुत क्लियर दिखाई देगा, ठीक है। अब हम ये वाला एलिमेंट यहाँ पे लेने वाले हैं, 20 प्लस ईयर्स ऑफ प्रैक्टिस। तो ये क्या है, एक काउंटर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप पहले ग्रिड आइकन पे क्लिक करो, और सर्च विजेट में आपको सर्च करना है C O U N T E R counter. ये है काउंटर, इसे उठा के पहले वाले कॉलम में डाल दीजिए। ओके, देखिए नंबर ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो रहा है, प्लस नीचे लिखा हुआ है कूल नंबर। अभी बेटर विजिबल नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, इसे हम और विजिबल बनाएंगे। पहले चीज़ तो नंबर को चेंज करते हैं। अब जैसे ही आपने इस विजेट को यहाँ पुट किया है, सेटिंग लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो गई। ये है स्टार्टिंग नंबर और ये है एंडिंग नंबर। स्टार्टिंग मतलब जब ये पेज लोड होगा तो गिनती कितने नंबर से शुरू होगी। तो यहाँ पे ज़ीरो से है तो ज़ीरो से स्टार्ट हो जाएगी। अगर आप इसको पचास कर दोगे, फाइव कर दो या पचास कर दो, देखो पचास से गिनती स्टार्ट होती है। तो फिलहाल इसे हम रखते हैं ज़ीरो। और गिनती कहाँ तक जाएगी, एंडिंग नंबर हंड्रेड है, इसे आप कर दो ट्वेंटी, ठीक है। तो ये ट्वेंटी तक ही काउंटिंग होगी। आफ्टर that अब ये है number prefix, number suffix. Number prefix में अगर आप जो कुछ भी लिख दोगे, A B C D rupees कुछ भी, तो वो इस नंबर के पहले लिख करके आ जाएगा। जैसे मान लो मैं लिख देता हूँ आर एस रुपीज़, तो देखिए रुपीज़ ट्वेंटी लिख के आ गया। अगर मैं नंबर सफिक्स के बाद यहाँ पे स्लैश और माइनस लगा दूँ तो इस टाइप से आ जाएगा ये। तो मतलब से नंबर बढ़ेगा, बाकी पहले आर एस और ये फॉरवर्ड स्लैश और हाइफन का जो सिंबल है स्टैटिक रहेगा, बस वैल्यू ये वाली बढ़ेगी। तो फिलहाल इसे तो हम यहाँ से हटा ही देते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो नंबर तो हमने ट्वेंटी सेट कर दिया है। अच्छा, दूसरी चीज़ यहाँ पे क्या है, सफिक्स में लगा हुआ है प्लस, तो आप भी यहाँ पे सफिक्स में डाल दो प्लस, ठीक है। अब दूसरी चीज़ यहाँ पे क्या है, टाइटल। टाइटल क्या लिखा है, ईयर्स ऑफ प्रैक्टिस। तो यहाँ पे देखो टाइटल वाला बॉक्स है, इसको आप कर दो ईयर्स ऑफ प्रैक्टिस। यहाँ पे चेंज हो गया। अब इसका कलर चेंज करते हैं हम। अब कलर चेंज करने के लिए फिर से मैं आपको बताऊंगा कि आपको जाना होगा स्टाइल में। स्टाइल में जाइए, टेक्स्ट कलर नंबर है ना, नंबर टैब में मतलब नंबर का कलर यहाँ से चेंज हो सकता है। राइट now blue है, इसे कर दीजिए वाइट। ओके, ये वाइट हो गया। अब इसके बाद टाइटल में चलते हैं, तो नीचे लिखा होता है टाइटल। टाइटल के टेक्स्ट का कलर आपको क्या करना है, ऑरेंज। तो ये मैंने ऑरेंज का कलर कोड पहले ही यहाँ पे रख रखा है, कॉपी करते हैं, टेक्स्ट कलर में जाएंगे और यहाँ से इसे हटा के कर देते हैं ऑरेंज, ठीक है, ये हो गया। अब साथ ही साथ में इस टेक्स्ट की टाइपोग्राफी भी चेंज कर लो, तो यहाँ पर टाइपोग्राफी में चलो, राइट now Roboto slab है, यहाँ पे कर देते हैं मॉन्ट सेरेट। ये फॉन्ट काफ़ी अच्छा है, मेरा तो हालांकि फेवरेट फॉन्ट है। और साइज़ यहाँ से आप सेट कर सकते हो जितना भी आपको रखना है। तो फिलहाल मैं इसको फोर्टीन पे छोड़ूंगा और वेट यहाँ पे कर देते हैं फाइव हंड्रेड, ठीक है। तो एग्जैक्टली सेम हो गया जैसा रेफरेंस website पे दिया हुआ है। एक बार एक काम करते हैं, इस पेज को रिफ्रेश करके फ्रंट पेज पे चेक करते हैं कि कैसा दिख रहा है ये। तो होम पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। ओके, आप देखो ये इस टाइप से दिखाई दे रहा है। अब हमने एक एलिमेंट बना लिया है काउंटर का, यहाँ पे हमें चार एलिमेंट चाहिए हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। हमें सेटिंग बार बार ना करनी पड़े इसलिए आप इस एलिमेंट को एक पहले परफेक्ट बना लो, इसके बाद पूरे एलिमेंट को डुप्लीकेट करो और वन बाय वन ड्रॉप करते चलो अगले कॉलम में।
यहाँ से इसको डुप्लीकेट करते हैं एंड then drop करते हैं राइट कॉलम में। इसी तरह से इससे भी डुप्लीकेट करो और ड्रॉप कर दो राइट कॉलम में। देखो कितना टाइम हमारा सेव हो गया, हमें बार बार ज़ीरो लेवल से इसको नहीं बनाना पड़ा। अब दूसरे में छः सौ निन्यानवे के प्लस है हैप्पी पेशेंट्स, तो फटाफट सेकंड वाले में चलो। यहाँ पे नंबर कहाँ तक जाएगा, सिक्स नाइन्टी नाइन, सफिक्स में लगा दो के और प्लस, और यहाँ पे लिख दोगे आप टाइटल में हैप्पी पेशेंट्स। फटाफट काम होता है, मतलब आपको टाइम ज़्यादा स्पेंड नहीं करना है। Twelve certificates and diplomas, third वाले में चलिए, नंबर कहाँ तक जाएगा, ट्वेल्व तक, और यहाँ पे लिख लेंगे certificates and diplomas. Okay, I think plus नहीं है तो प्लस को हम हटा देते हैं। और लास्ट में है थर्टी टू साइंटिफिक आर्टिकल्स, तो यहाँ पे लास्ट में चलो आप कंटेंट में जाओ, थर्टी टू तक जाएगा, और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, S C I E N T I F I C articles. Update कर दीजिए, एक बार होम पेज को रिफ्रेश करके देखिए कि एक्चुअल में जो चेंजेस किए हैं वो हुए भी हैं या नहीं। तो आप देख सकते हो कितने कमाल का फीचर है ये, और एलिमेंटर और WordPress में ही ये पॉसिबल है। अभी आप कोई कोडिंग लैंग्वेज सीखते हैं ना तो आपको एक महीना लग जाता है इस एलिमेंट को यहाँ पे पुट करने में। अब थर्ड चीज़ क्या है, पैरालैक्स इफेक्ट लगाना है, क्योंकि यहाँ पे देखो आप बैकग्राउंड इमेज फिक्स दिख रही है, बट हमारे केस में बैकग्राउंड इमेज फिक्स नहीं है, यहाँ पे इमेज भी स्क्रॉल हो रही है। तो पैरालैक्स के लिए सिंपल सा तरीका है, हमने जहाँ से इस इमेज को बैकग्राउंड में सेट किया था वहीं पे जाना होगा, मतलब सेक्शन के स्टाइल वाले बैकग्राउंड के सेटिंग में। और यहाँ पे एक नया ऑप्शन है अटैचमेंट, राइट now default है, इसे कर दो फिक्स्ड। अब जैसे ही आप फिक्स करके इसे अपडेट करोगे तो बैकग्राउंड इमेज में पैरालैक्स लग चुका है। एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। ओके, अब आप देखो स्क्रॉल करो ऊपर नीचे, देखो है ना, बैकग्राउंड इमेज फिक्स है। आप देख सकते हो बैकग्राउंड इमेज किस टाइप से फिक्स होकर के आ रही है। तो इस तरह से आप बैकग्राउंड इमेज को फिक्स कर सकते हो अपनी WordPress website में। अब हमारे पास नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट ये वाला सेक्शन बना हुआ है। चलो इसको भी फटाफट रेडी करते हैं, ज़्यादा टाइम यहाँ पे भी स्पेंड नहीं करेंगे। पहले चीज़ आप यहाँ पे समझो, ये जो हेडिंग लिखी है, ये वाली हेडिंग और ये वाली हेडिंग, इसकी फॉन्ट स्टाइलिंग और इसकी भी फॉन्ट स्टाइलिंग लगभग मैच करती है हमारे इस वाले सेक्शन से, है ना। बस टेक्स्ट चेंज करना पड़ेगा। तो एक काम करते हैं, इस ऊपर वाले सेक्शन को पूरे सेक्शन को ही डुप्लीकेट कर लेते हैं। पूरा सेक्शन डुप्लीकेट कर लिया, ये आ गया उठ के, है ना, सेम वैसा ही इसके नीचे। अब एक काम करो, जो नीचे वाला सेक्शन है इसे उठा के ले जाओ ऊपर। तो सिक्स वाले डॉट्स के ऊपर अपना माउस रखो, लेफ्ट से ड्रैग करो और ऊपर से पुट कर दो। ओके, देखो यहाँ पे मैंने पुट कर दिया है ये, तो इस टाइप से पैरालैक्स दिख रहा है। अब लास्ट वाला सेक्शन है, इसको हमें ऐसा बनाना है, कैसा, इस टाइप का बनाना है। तो कोई इशू नहीं है, फटाफट बनाते हैं। पहले तो इसका कलर हम चेंज करते हैं। बैकग्राउंड में कलर यहाँ पे पिंक टाइप का सेट है, तो हम एक काम करते हैं, यहाँ से कलर इसका कुछ अलग चेंज कर देते हैं, आ, थोड़ा सा ग्रेश टाइप का कर देते हैं इतना।
काफ़ी ग्रे हो गया है और लाइट रखेंगे इसे, ठीक है। इतना कर दिया हमने। दूसरी चीज़ आप यहाँ पे नोटिस करो, ये जो इमेज है, अभी इस इमेज वाले सेक्शन पे हालांकि आते नहीं है, यहाँ पे बेसिकली ये लिखा हुआ है हेडिंग वेडिंग, ठीक है। तो इमेज को यहाँ से डिलीट मारो, चलो फटाफट इमेज डिलीट हो गई। इस कॉलम को भी डिलीट कर दो, फर्स्ट वाले कॉलम को डिलीट करना है, डिलीट कर दो यहाँ से। बटन को भी डिलीट करना है, राइट क्लिक करो बटन के ऊपर, डिलीट कर दो बटन, ठीक है। अब एक काम करते हैं, जितना भी कंटेंट यहाँ पे लिखा हुआ है सारे कंटेंट को हम सेंटर अलाइन करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हेडिंग में चलते हैं, यहाँ पे अलाइनमेंट है लेफ्ट, इसे कर देते हैं सेंटर। इस वाले हेडिंग में चलो, इसे भी कर दो सेंटर, और इस पैराग्राफ में जाके स्टाइल में मिलता है इसका ऑप्शन, इसे भी कर दो सेंटर। इतना कर लिया। अब यहाँ पे जो नीचे वाला टेक्स्ट है ना, इसकी हमें यहाँ पे, अ, कंटेंट को चेंज करना पड़ेगा, कुछ और कंटेंट लिखा है तो यहाँ पे आप एक काम करो, इस कंटेंट को पहले चेंज करो, काफ़ी बड़ा है, इसे छोटा कर देते हैं। और देखो लाइन भी यहाँ पे चेंज है, अ, जुस्टो के बाद लाइन चेंज है ना, तो हमें भी क्या करना पड़ेगा, जुस्टो के बाद यहाँ पे लाइन चेंज करनी है। अब लाइन कैसे चेंज करोगे, अगर यहाँ आप चेंज करोगे ना तो बहुत स्पेस आ जाएगा, देखो है ना स्पेस आ गया। तो आप एक काम करो, पहले यहाँ से चेंज मत करो, यहाँ पर आप देखो ये होता है विजुअल एडिटर और ये होता है टेक्स्ट एडिटर। तो आप टेक्स्ट पे जाओ, अब जुस्तो के बाद एक एच टी एम एल का टैग पुट कर देना, ब्रैकेट स्टार्ट करो ये वाला, फिर लिख दो बी आर और ब्रैकेट क्लोज कर दो बस। तो ये लाइन को ब्रेक कर देता है। देखिए लाइन ब्रेक हो गई ना, अब सही तरीके से दिख रहा है ये। इसके बाद ऊपर वाला टेक्स्ट क्या है, reasons to work with me, तो यहाँ से इसे पहले कॉपी कर लो। आफ्टर दैट यहाँ चलते हैं, इस वाले टेक्स्ट को हम चेंज करेंगे, तो यहाँ पे हमने पेस्ट कर दिया सेम टेक्स्ट, और ये वाले टेक्स्ट को भी चेंज करना है, इसमें लिखा है गारंटीड रिजल्ट्स, तो भाई गारंटीड रिजल्ट्स को यहाँ से कॉपी करो, डॉक्टर लॉरा वाइडल को हटा करके ये हमने पुट कर दिया। थर्ड चीज़ क्या है, गारंटीड रिजल्ट्स सारे के सारे कैपिटल लेटर हैं, तो स्टाइल में चलो, टाइपोग्राफी में यहाँ पे मिलेगा ट्रांसफॉर्म कैपिटलाइज है, इसे कर दो अपर केस। दूसरी चीज़ लेटर काफ़ी बोल्ड है, है ना, काफ़ी ज़्यादा बोल्ड है। बोल्ड करने के लिए यहाँ पे वेट बढ़ा दो इसका, आप 800 कर दो, है ना। ये 900 पे देखते हैं 900 पे कितना बोल्ड होता है, 900 पे काफ़ी बोल्ड हो गया, 800 कर देते हैं और फॉन्ट साइज़ थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेते हैं। एक चीज़ और, ये छोटा वाला टेक्स्ट है, ये ऊपर लिखा है, इसका फॉन्ट साइज़ भी काफ़ी छोटा है, तो छोटा वाला टेक्स्ट जो है इसे पहले उठा के रखो ऊपर, ओके लाइक दिस, और इसका फॉन्ट साइज़ थोड़ा छोटा कर देते हैं। तो आप चलो टाइपोग्राफी पे और यहाँ पे 18 से कर दो इसे 16, अब ठीक है ये। और यहाँ पे एक डिवाइडर लाइन भी पड़ी है बीच में, है ना, तो डिवाइडर लाइन हम ऊपर से उठा लेते हैं। अभी सिंपल प्लेन वाली लाइन को ही पुट करेंगे, तो इसे यहाँ पे डुप्लीकेट करो पहले, ओके। अब यहाँ से इसको उठा के ले चलते हैं नीचे, तो आप सिंपली इसको यहाँ से ऐसे मूव करा सकते हो। पहले हमने इसको यहाँ पुट कर लिया, आफ्टर दैट वापस चलते हैं नीचे, इसको कहीं और भी पुट कर लेते हैं like this, and then after यहाँ से उठा के हम पुट कर देंगे गारंटीड रिजल्ट्स के जस्ट नीचे, और इसका अलाइनमेंट तो मिडिल ही है। आफ्टर दैट अपडेट कर देते हैं, okay. At last we can refresh our home page.
ओके सर, टॉप से स्क्रॉलिंग शुरू करते हैं लाइक दिस। देखो पैरालैक्स इफेक्ट भी लगा हुआ है और ये गारंटीड रिजल्ट वाला सेक्शन बन गया। अब इसके बाद ये वाला सेक्शन क्रिएट करना है, तो पहले आपको दिमाग फिर से लगाना है कि एक सेक्शन लिया होगा, उसके अंदर एक इनर सेक्शन ले रखा है, इनर सेक्शन को तीन कॉलम्स में डिवाइड किया है, है ना। ये वाली इमेज भी डाउनलोड करके रख लो, पहले मैं रख लेता हूँ इस इमेज को अपने पास। अब ये क्या है बेसिकली, एलिमेंट क्या है ये? ये एलिमेंट होता है आइकन बॉक्स या इमेज बॉक्स। तो फिलहाल हम आइकन बॉक्स यूज़ करने वाले हैं। आप एलिमेंटर पे चलो और यहाँ पर आप ले लो एक inner section. Okay, so left hand side पे चलते हैं और ये है इनर सेक्शन, इसे ड्रॉप कर दो यहाँ पर क्योंकि ये ऑलरेडी एक आउटर सेक्शन था। ये इनर सेक्शन आ गया, इसको तीन कॉलम्स में डिवाइड करो, एक कॉलम और ऐड कर दिया, तीन कॉलम हो गए। पहले राइट वाले कॉलम में एक इमेज पुट कर देते हैं, तो ये है इमेज, इसे आप यहाँ पुट कर दो। Okay, after that choose image पे चलते हैं, अपलोड फाइल्स में सेलेक्ट फाइल्स और ये वाली वो इमेज है, इसे आप अपलोड कर लो। ठीक है, तो ये मीडिया लाइब्रेरी में अपलोड हो गई। आफ्टर दैट इंसर्ट मीडिया करते हैं, ये इमेज यहाँ पे आ गई। अब इसके बाद इमेज साइज़ आपको कर देना है फुल, जो मैंने आपको हमेशा बताया है। अलाइनमेंट आप कर दो सेंटर। फिर चलते हैं स्टाइल पे। स्टाइल में पहले तो इसका कॉर्नर करेंगे राउंडेड कॉर्नर्स, ठीक है। तो बॉर्डर रेडियस को बढ़ा दीजिए थोड़ा थोड़ा, यहाँ पे मैंने बॉर्डर रेडियस को बढ़ा दिया है, एट तक कर दिया। अब इस इमेज में अगर आपको शेडो इफेक्ट लगाना है, जैसा कि यहाँ पे देखिए लगा हुआ थोड़ा शेडो इफेक्ट है, तो वो कैसे लगाते हैं? उस शेडो इफेक्ट को हम कहते हैं बॉक्स शेडो। तो ये देखो पेंसिल पे आप जैसे क्लिक करोगे थ्री डी अपने आप इफेक्ट लग गया है यहाँ पे। अब यहाँ से आप सेटिंग्स वगैरह इसकी चेंज कर सकते हो, जैसे हॉरिजॉन्टल थोड़ा सा राइट में शिफ्ट करना है, राइट में शिफ्ट कर दिया। वर्टिकल भी थोड़ा सा नीचे शिफ्ट करना है, नीचे शिफ्ट कर दो, ठीक है। आप चाहो तो ब्लर की यहाँ पे क्वालिटी थोड़ी सी बढ़ा सकते हो लाइक दिस, और स्प्रेड कम करना है तो कम कर सकते हो, मतलब स्प्रेड डिस्टेंस वगैरह। अब अपडेट करते हैं एक बार इस सेक्शन को, and then we can refresh our home page. तो ये देखिए बहुत सिंपल है, है ना, थ्री डी टाइप की इमेज आ गई। ये काफ़ी कूल फीचर है, मतलब आप बहुत ईजिली इसको कर सकते हो। एलिमेंटर में सिर्फ आपको प्रैक्टिस करनी होती है। अब हम चलते हैं ये वाला सेक्शन क्रिएट करते हैं। ये लिखा है इजी मील्स और ये कुछ टेक्स्ट वगैरह लिखा है। पहले मैं एक साथ पूरा कॉपी करूँगा ताकि मुझे बार बार यहाँ ना आना पड़े। अब पहले इस वाले सेक्शन में आप यहाँ पे सर्च करो आई सी ओ एन, तो ये आ गया। आइकन लिस्ट है यहाँ पे, ये है आइकन बॉक्स। तो आपको आइकन बॉक्स यहाँ पे फ़िलहाल यूज़ करना है, मतलब आइकन के साथ में ही हेडिंग और टेक्स्ट लिखा होगा, ठीक है। तो बाय डिफ़ॉल्ट स्टार आता है। पहले तो आप आइकन चेंज कर लो, तो आइकन लाइब्रेरी में जाओ और यहाँ पे आप कोई सा भी आइकन ले सकते हो, जस्ट लाइक फॉर्क है, देखें फॉर्क नहीं है यहाँ पे, के एन आई, नाइफ भी नहीं है। हम कोई सा भी आइकन यहाँ पे ले लेते हैं, ये सिर्फ आपकी प्रैक्टिस के लिए है। सो लेट्स से मैं यहाँ पे डायमंड ले लेता हूँ फॉर एग्जांपल, इंसर्ट किया हमने, डायमंड आ गया। अब इसके बाद व्यू क्या आ रहा है, डिफ़ॉल्ट। तो आप चाहो तो स्टैक्ड कर सकते हो, जैसे स्टैक्ड करोगे ये इस टाइप से दिखाई देगा।
अगर आप इसको यहाँ पे फ्रेम्ड करोगे तो इस टाइप से दिखाई देगा। तो फिलहाल इसको हम डिफ़ॉल्ट पे रखेंगे, ठीक है। अब इसके बाद सबसे नीचे आओ, देखो आइकन की पोजीशन क्या दी है, टॉप दी है यहाँ पे। आप इसे कर दो लेफ्ट, तो ये लेफ्ट में अलाइन हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हमने कुछ टेक्स्ट कॉपी किया था, तो पहले हेडिंग वाले बॉक्स में उस टेक्स्ट को पेस्ट कर देते हैं। इतना सारा टेक्स्ट यहाँ पेस्ट हो गया। अब यहाँ से मैं काम करता हूँ, इसको कट कर लेता हूँ और डिस्क्रिप्शन वाले बॉक्स में जो रिमेनिंग टेक्स्ट है हम उसे पुट कर देंगे लाइक this, ठीक है। इतना कर लिया। इसके बाद अब हम फॉन्ट का कलर वगैरह मैच कराते हैं। ये ऑरेंज कलर में आइकन है ना, तो ये ऑरेंज कलर का कोड मैंने कॉपी कर रखा है, यहाँ से इसे मैंने फिर से कॉपी किया। स्टाइल में चलते हैं, आइकन वाले सेक्शन में प्राइमरी कलर है ब्लू, इसे मैं पेस्ट करूँगा यहाँ पे ऑरेंज कलर का कोड, ठीक है। हेडिंग आई थिंक ब्लैक है, है ना, हेडिंग ब्लैक है, ठीक है। अब हम चलते हैं कंटेंट वाले टैब पे। यहाँ पे टाइटल का कलर ब्लू है, इसे आप कर दो डार्क ब्लैक, ठीक है, इतना कर लिया। साथ ही साथ में टाइपोग्राफी में हमें ट्रांसफॉर्म करना पड़ेगा इसे अपर केस में, सारे लेटर्स अपर में हैं। और यहाँ पे फॉन्ट स्टाइल करेंगे मॉन्टसेरेट। फॉन्ट का यहाँ पे साइज़ थोड़ा छोटा करना होगा, तो साइज़ हमने इतना ईजी मील्स सेवेंटी सिक्सटीन पे छोड़ देते हैं, ठीक है। इसके बाद डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन का कलर क्या करना है हमें, थोड़ा सा डार्क करना है, यहाँ से थोड़ा डार्क कर दिया। आप डिस्क्रिप्शन की भी टाइपोग्राफी यहाँ से चेंज कर दोगे, मैं यहाँ पे कर लेता हूँ इसको मॉन्टसेरेट। और साथ ही साथ में आप चाहो तो फॉन्ट वेट कम ज़्यादा कर सकते हो, ये आपके ऊपर है। तो फिलहाल मैं इसको इतना कम कर लिया है, ठीक है। एक काम और करते हैं, आप देखो टाइटल में स्पेसिंग दे रहा है, यहाँ से आप टाइटल और नीचे डिस्क्रिप्शन के बीच में स्पेसिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो लाइक this. तो फिलहाल हम स्पेसिंग इसकी कम ही रखेंगे, ठीक है, ताकि थोड़ा सा अच्छा दिखाई देगा। साथ ही साथ में आइकन में भी जाओगे आप तो आइकन में देखो स्पेसिंग दे रहा है, मतलब इस आइकन और इस कंटेंट के बीच में कितना स्पेस है, आप चाहो तो इसको बढ़ा सकते हो, जितना बढ़ाओगे उतना गैप आ जाएगा। फिलहाल इसको हम कम से कम ही रखेंगे, ठीक है। हमने यहाँ पर रखा है इसको 15। ऑल राइट, ये सेक्शन हमारा बन गया। अब इसके बाद जब आपको लग रहा है ये सेक्शन परफेक्ट हो गया है तो सिंपली आप इसे डुप्लीकेट कर दो, एक बार फिर से इसे डुप्लीकेट कर दो। तो तीन हमारे पास बन चुके हैं, ठीक है। तीन बार और डुप्लीकेट करेंगे क्योंकि हमें दूसरे वाले कॉलम में भी इसे पुट करना है, तो हमने डुप्लीकेट कर लिया। अब एक एक करके सेकंड वाले कॉलम में भी इसे शिफ्ट कर दो like this and like this, है ना simple, and then update. After that we can refresh our home page. Here we go, आप देख सकते हो ऑलमोस्ट सिमिलर टाइप का कंटेंट हमने क्रिएट किया है। ये आइकन कुछ प्रीमियम आइकन्स हैं जिन्होंने अपनी website पे कहीं से परचेज करके लगा रखे हैं, तो इन आइकन्स को हम डाउनलोड नहीं कर सकते। देखिए राइट क्लिक में इमेज सेव करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो इसलिए मैंने इन आइकन्स को यूज़ नहीं किया है। बट आपको आइडिया क्लियर हो गया होगा, आप अपने आइकन्स वगैरह अपलोड कर सकते हो, या अगर आपके पास इमेजेस हैं वो आप यहाँ पर लगा सकते हो। तो कॉन्टेंट आप खुद चेंज कर लेना। अब दूसरी चीज़ मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा, देखो इस पूरे you know पूरा जो सेक्शन है इनर सेक्शन इसमें देखो आप इमेज की हाइट इतनी है, इसलिए पूरे सेक्शन की हाइट इतनी हो गई। लेकिन जो फ़र्स्ट और सेकंड कॉलम है, जिसके अंदर हमने आइकन बॉक्सेस लिए हैं, ये सारे आइकन बॉक्स ऊपर चिपक गए, नीचे काफ़ी एक्स्ट्रा स्पेस आ गया है ना यहाँ पर भी। तो आप एक काम कर सकते हो, इसको मिडिल में अलाइन करो कैसे? फिर से रिपीट कर रहा हूँ कॉलम के सेटिंग में जाओ और यहाँ पे लेआउट में मिलेगा वर्टिकल अलाइन इसे आप कर दो मिडिल तो ये मिडिल में हो जाएगा। सेम सेटिंग आपको सेकंड वाले कॉलम में भी कर देनी है, वर्टिकल अलाइन कर दो मिडिल, तो ये मिडिल हो गया। अब आप इसको अपडेट कर दो। Okay, now let's refresh our home page. देखिए इस टाइप से ये आ गया है ना, काफ़ी ब्यूटीफुल। देखिए हमने पेज यहाँ पे क्रिएट कर लिया है, ऑलमोस्ट काफ़ी अच्छा पेज क्रिएट किया है, जो कि बिल्कुल सिमिलर है हमारे रेफरेंस website से। सो, इसी तरह से वन बाय वन हम सारे सेक्शंस को क्रिएट करते चलेंगे। अब ये वाला सेक्शन अगर आपको क्रिएट करना है तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा, ये आपके असाइनमेंट के लिए है। आप थोड़ा सा दिमाग लगाओ, प्रैक्टिस करो, तब आपसे ये बनेगा, ठीक है। यहाँ पे सेम सेक्शन लिया तो क्या करना, आप ऊपर वाले पूरे सेक्शन को यहाँ पे डुप्लीकेट कर देना, कॉन्टेंट चेंज कर देना बस। फिर यहाँ पे लेना इनर सेक्शन, तीन कॉलम्स में ऑलरेडी डिवाइडेड है, पहले इमेज दिखाना, फिर हेडिंग ले लेना, फिर लर्न मोर का यहाँ पे बटन पुट कर देना। ये बहुत सिंपल है ना, ये सेक्शन मैं नहीं बना रहा हूँ। अब हम ये वाला सेक्शन बनाएंगे जो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, वो सेक्शन मैं आपको बना के दिखाता हूँ। पहले तो इस इमेज को सेव कर लेते हैं। ओके, ये इमेज सेव हो गई। इसके बाद इस वाली इमेज को भी सेव कर लेते हैं, चलो ये भी सेव कर लिया, एंड then ये वाली इमेज भी सेव कर लेते हैं। तीन इमेजेस हमने सेव कर ली हैं। अब इस सेक्शन का लॉजिक भाई क्या हो सकता है, कोई भी हार्ड लॉजिक नहीं है। एक पूरा का पूरा सेक्शन लिया गया है, उस सेक्शन को दो कॉलम्स में डिवाइड किया है। फर्स्ट वाले कॉलम में इस इमेज को रख दिया गया, सेकंड वाले कॉलम में हेडिंग है, डिवाइडर है, टेक्स्ट है, और ये कहलाता है आइकन लिस्ट, और फिर एक बटन है। सिंपल तो है, है ना, कोई कॉम्प्लेक्स नहीं है। तो चलिए इस टाइप का सेक्शन क्रिएट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको लेना होगा एक सेक्शन, तो हमने ये दो कॉलम का सेक्शन ले लिया। फर्स्ट वाले कॉलम में इमेज पुट करो, पहले इमेज ड्रॉप किया, सेटिंग लेफ्ट हैंड साइड पे ऑटोमेटिक ओपन हो गई, चूज इमेज कीजिए, अपलोड फाइल में जाइए और यहाँ से आप अपलोड करोगे ये जिम वाली इमेज, ठीक है। ये हमने इमेज को अपलोड कर लिया है अपनी मीडिया लाइब्रेरी में। आफ्टर that insert media करिए और यहाँ पे आपको करना होता है फुल। पहली चीज़ तो ये है। अब दूसरी चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान देनी है, एक बार मैं अपडेट करके आपको दिखाता हूँ क्योंकि ये दिक्कत ऑलमोस्ट सभी स्टूडेंट्स को आती है। हमने इमेज पुट की है ना, अब जैसे ही मैं इसको रिफ्रेश करूँगा तो आप देखो यहाँ पे काफ़ी गैप आ रहा है, है ना। ये देखो लेफ्ट हैंड साइड पे काफ़ी गैप है, इस इमेज के ऊपर भी गैप है, नीचे भी गैप है थोड़ा सा, और लेफ्ट में काफ़ी ज़्यादा है। रीज़न ये है कि हमने ये आउटर सेक्शन जो लिया हुआ है, इस आउटर सेक्शन की बाय डिफ़ॉल्ट जो विद है वो बॉक्स्ड लेआउट है, मतलब बॉक्स है। बॉक्स मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक बस डिफाइन होता है। हमें पहले आउटर सेक्शन को फुल विद करना होगा। तो वो कैसे करते हैं, आउटर सेक्शन के सेटिंग में चलो पहले तो। यहाँ पर देखो ये दिया है कंटेंट विद, ये दिया है बॉक्स, इसे कर दो फुल विद। पहला काम ये कर दिया, अपडेट कर दो पेज को। तो सेक्शन अब क्या करेगा, फुल विद ऑक्यूपाई करेगा ब्राउज़र की। अब रिफ्रेश करके मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए है ना, सेक्शन की विद यहाँ पे बढ़ चुकी है। अब दूसरी चीज़ क्या है, आप देखो ये इमेज के ऊपर कुछ एक्स्ट्रा वाइट स्पेस है, लेफ्ट में एक्स्ट्रा वाइट स्पेस है और बॉटम में भी एक्स्ट्रा वाइट स्पेस है, तो राइट में भी होगा। राइट में समझ में इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि राइट में कोई लाइन नहीं खींची है। हमने जो यहाँ पे सेक्शन ले रखा है, इस सेक्शन में बाय डिफ़ॉल्ट दो कॉलम्स हैं, ये पहला कॉलम है, इसका आइकन ये दिया है, ये सेकंड कॉलम है, इसका आइकन ये दिया है। तो बाय डिफ़ॉल्ट कॉलम में इनर पैडिंग पहले से ही कुछ सेट होती है, आपको उस इनर पैडिंग को ज़ीरो करना है ताकि ये जो एक्स्ट्रा स्पेस है ये हट सके। तो आप पहले वाले कॉलम की सेटिंग में चलो, एडवांस्ड में जाओ और यहाँ पे देखो पैडिंग में कुछ नहीं लिखा है, मतलब बाय डिफ़ॉल्ट अगर थीम डेवलपर्स ने पाँच पिक्सल की पैडिंग सेट कर रखी होगी तो यहाँ पे पाँच ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाएगी। तो आप इस पैडिंग को कर दो यहाँ पे ज़ीरो, सारी पैडिंग कर दो ज़ीरो। देखो स्पेस खत्म हो गया। मैं एक बार आपको पेज को अपडेट करके दिखाता हूँ। Now let's refresh our home page. अब आप देखो यहाँ पे लेफ्ट में, बॉटम में, ऊपर कहीं कोई एक्स्ट्रा स्पेस नहीं है ना, जैसा रेफरेंस website पे था एज it is हमारी साइट पे भी हो गया। तो ये सेटिंग आपको मिस नहीं करनी है। आफ्टर that क्या लिखा है यहाँ पे, एक हेडिंग लिखी है फिटनेस ट्रेनिंग, तो कोई दिक्कत नहीं है। इस हेडिंग को यहाँ से डुप्लीकेट कर लो पहले तो, डुप्लीकेट करके सीधे नीचे आप इसको ड्रॉप कर दो ले जा करके। बस पहले हम यहाँ इसको पुट कर लेते हैं, ओके। इसके बाद हम इसे पुट कर देंगे यहाँ पर, और लिखा क्या है इसमें, फिटनेस ट्रेनिंग। तो चलिए इस हेडिंग को यहाँ पे चेंज कर देते हैं, फिटनेस ट्रेनिंग। साथ ही साथ में अलाइनमेंट कर दीजिए लेफ्ट। स्टाइल में चलते हैं, स्टाइल में फॉन्ट का साइज़ थोड़ा छोटा कर दीजिए, काफ़ी बड़ा फॉन्ट है यहाँ पे, 25 पिक्सल ठीक है। आफ्टर that कुछ टेक्स्ट भी यहाँ पे लिखा हुआ है, इस टेक्स्ट को यहाँ से कॉपी करो पहले तो, फिर चलते हैं वापस एलिमेंटर में, यही वाला सेम टेक्स्ट है, इसे डुप्लीकेट करो, ओके। आफ्टर that इसे उठा के ले जाते हैं नीचे यहाँ पर, एंड then यहाँ से उठा के ड्रॉप कर देंगे फिटनेस ट्रेनिंग के जस्ट नीचे, ठीक है। फिर इसके बाद आपको स्टाइल में चलना है और यहाँ पर अलाइनमेंट कर दो लेफ्ट, इतना हमने कर लिया। अब इसके बाद ये क्या चीज़ है, ये है आइकन लिस्ट, ठीक है। पहले टेक्स्ट को मैं यहाँ से कॉपी करूँगा, मतलब आइकन लेफ्ट में रहेगा और कुछ टेक्स्ट वगैरह राइट में लिखा रहेगा। तो आप क्या करोगे, ग्रिड आइकन पे जाओ और यहाँ पे सर्च करो I C O N L I S T icon list, ये आ गया आइकन लिस्ट। ड्रॉप कर दीजिए यहाँ पे ला करके इसे, ओके। जैसे आप ड्रॉप करोगे इसकी सेटिंग लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो जाती है। ये तीन टैब पहले से दिए हैं, लिस्ट आइटम वन, यहाँ पे लिखा है लिस्ट आइटम नंबर वन, इसी तरह से ये लिखा है list item number two and three. तो पहले एक काम करो, दो को यहाँ से डिलीट कर दो, सिर्फ एक लिस्ट बची, ठीक है। अब पहले वाले लिस्ट को उठाते हैं हम। पहले तो यहाँ पे जो टेक्स्ट हमने लिखा हुआ था रेफरेंस website पे उसे पेस्ट कर दिया, सबसे पहला काम यही करना है। आफ्टर that icon को चेंज करना है। यहाँ पे आइकन देखो कैसा दिया हुआ है, ये ऑरेंज टाइप का और सर्कुलर है ये, है ना। तो यहाँ भी आप क्या करो, आइकन लाइब्रेरी में जाओ और यहाँ पे सर्च करो चेक, चेक, ये चेक आ गया, ये रहा चेक, इसे सेलेक्ट करो यहाँ से, इंसर्ट कर दो, चेक तो यहाँ पे आ गया। इसके बाद अब इसका कलर चेंज करना है, कलर कोड ऑरेंज वाला ये रखा है, उठाओ यहाँ से, स्टाइल में गए, यहाँ पे आइकन में जा करके कलर यहाँ पे ब्लू है, इसे कर दो आप ऑरेंज, ठीक है। आइकन का साइज़ आप यहाँ से थोड़ा सा इंक्रीज़ कर सकते हो। अब हम चलते हैं टेक्स्ट में, टेक्स्ट को थोड़ा सा हम डार्क ब्लैक करेंगे। टेक्स्ट कलर यहाँ पे ग्रे टाइप का है तो इसे हम ब्लैक कर देते हैं। साथ ही साथ में टेक्स्ट की टाइपोग्राफी भी आप यहाँ से चेंज कर दो, तो यहाँ पे आप कर दो मॉन्टसेरेट, ठीक है, मॉन्टसेरेट कर दिया हमने, काफ़ी ठीक है। अगर एक सेक्शन सही बन गया, मतलब एक एलिमेंट सही बन गया, तो अब कुछ नहीं है। कंटेंट में जाओ, यहाँ पे आप आइकन लिस्ट को डुप्लीकेट कर सकते हो। तो हम यहाँ पे पाँच हमने क्रिएट कर दिए हैं, जैसा कि इस website पे भी क्रिएटेड है, ठीक है। दूसरी चीज़ एक और देखो, आप यहाँ पे स्टाइल पे चलो तो स्टाइल में देखो यहाँ पे क्या चीज़ है बेसिकली। पहले यहाँ पे नोटिस करो, ये पहली वाली आइकन लिस्ट में और नीचे वाले आइकन लिस्ट में बहुत कम गैप है, है ना, गैप बहुत कम है। अगर आपको गैप बढ़ाना है तो देखो स्टाइल में लिस्ट के अंदर मिलेगा स्पेस बिटवीन, तो यहाँ से आप स्पेस इंक्रीज कर सकते हो आइकन लिस्ट के बीच में, ठीक है। मैंने स्पेस इंक्रीज कर दिया और फिर यहाँ पे लास्ट में दिया लर्न मोर का बटन। सेम लर्न मोर का बटन मैंने यहाँ बना रखा है, डुप्लीकेट कर देते हैं इस बटन को पहले यहाँ से। इसके बाद धीरे धीरे इसको नीचे शिफ्ट करेंगे, ओके। अब यहाँ पुट कर लेते हैं इसे एंड then अब हम इसे अपने सेक्शन में लेकर के आएंगे। ये बटन यहाँ पे आ चुका है। अब दूसरी चीज़ क्या है, फिर से हमें करना है, यहाँ पे देखो ये पूरा कंटेंट अपने इस पूरे कॉलम के अंदर बीच में मिडिल अलाइंड है, बट हमारे केस में ऊपर चिपक गया। तो इसके कॉलम के सेटिंग में जाओ पहले और वर्टिकल अलाइन में कर दो मिडिल, तो ये मिडिल में आ गया। इसके बाद अपडेट कर देते हैं। Okay, let's refresh our home page. Here we go. देखिए इस टाइप से सेक्शन बन के आ गया, काफ़ी कूल सेक्शन है। अब एक चीज़ और नोटिस करो, जो राइट वाला ये कॉलम है इसके अंदर जो कंटेंट हमने रखा है, इस कंटेंट के लेफ्ट में काफ़ी एक्स्ट्रा स्पेस है। ये लेफ्ट में एक्स्ट्रा स्पेस बेसिकली क्या कहलाएगा, इस सेकंड वाले कॉलम की लेफ्ट पैडिंग। तो ये आप कैसे करोगे, इस कॉलम में जाओ पहले सेटिंग में, एडवांस्ड में जाओ और यहाँ पे पैडिंग का पहले ये आइकन कर दो अनचेक। हमें सिर्फ लेफ्ट की पैडिंग को बढ़ाना है, तो आप लेफ्ट की पैडिंग को यहाँ से इंक्रीज़ कर दो। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैंने कर दिया 61, राइट की पैडिंग को भी थोड़ा आप इंक्रीज कर दो यहाँ से, ठीक है, इतना कर दिया। एक चीज़ और है, हमने जस्टो के जस्ट बाद यहाँ पे क्या किया हुआ था, बी आर टैग लगा रखा था, तो लाइन चेंज हो गई थी। अब यहाँ क्या करते हैं, इस बी आर टैग को हटा ही देते हैं, ठीक है, बी आर टैग हट चुका है। अब अपडेट कर देते हैं इस सेक्शन को and then we can refresh our home page. So आप यहाँ पे देख सकते हो एग्जैक्टली सेम आ गया जैसा इस वाली website पे है, ठीक है। अब इसमें नेक्स्ट सेक्शन कैसा बना है, देखो हूबहू सेम ऐसा ही सेक्शन है जैसा यहाँ पे ऊपर बना हुआ है ना, बस इमेज चेंज है, कंटेंट चेंज है। तो आप क्या करो, पूरे का पूरे सेक्शन को पहले डुप्लीकेट कर दो, यहाँ से इसे डुप्लीकेट कर दो, पूरा डुप्लीकेट हो गया, ठीक है। अब दूसरी चीज़ क्या करो, फर्स्ट वाले कॉलम को यहाँ से उठाओ और इसे शिफ्ट कर दो राइट में, बस सिंपल है। फिर जो इमेज है इसकी इमेज के सेटिंग में जाओ और यहाँ से दूसरी इमेज लगा दो उठा करके। मतलब बड़ा सिंपल है एलिमेंटर में काम करना, बस थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस करोगे ना तो आपको याद हो जाएगा कहाँ पे कौन से एलिमेंट्स हैं। हमने यहाँ पुट कर दिया, चेंज कर लेना आप टेक्स्ट वगैरह, ठीक है। और एक बार और क्या करते हैं, ऊपर वाले सेक्शन को डुप्लीकेट करते हैं फिर से, और इसके बाद अब क्या करेंगे, जो बीच वाला सेक्शन है इसे उठा कर डाल दो ऊपर बीच में यहाँ पे, ठीक है। देखिए ऐसा आ गया। और ये थर्ड वाली इमेज को यहाँ से हम चेंज कर देते हैं लाइक this. तो यहाँ पे हमने लगा दिया कुछ इस टाइप का सेक्शन और ये हो गई इमेज। इंसर्ट मीडिया, तो ये इमेज भी आ गई। अपडेट कर देते हैं इसको अब। Okay, now let's refresh our front page. All right, so अब स्क्रॉल डाउन करते हैं और आप यहाँ देखो ये आ चुका है डॉक्टर लॉरा का सेक्शन, ये काउंटर वैल्यूज़ बढ़ रही हैं। फिर हमने इस टाइप का सेक्शन ये भी क्रिएट कर लिया है और साथ ही साथ में एग्जैक्टली सेम जैसा रेफरेंस website पे था वैसा ही सेक्शन मैंने यहाँ पे क्रिएट किया है। I hope आपको समझ में आया होगा कितना ईजी है वेबसाइट्स को बनाना, वेब पेजेस को बनाना, ठीक है। अब नेक्स्ट सेक्शन देखते हैं कौन सा सेक्शन है इसके बाद। ओके, क्लाइंट वाला सेक्शन है ये। फिलहाल इस सेक्शन को भी छोड़ते हैं, बड़ा सिंपल सा सेक्शन है, टाइम बहुत ले लेगा ये, इसे छोड़ देते हैं, कुछ भी नहीं करना है। टेस्टिमोनियल का विजेट है, आपके प्रैक्टिस के लिए ठीक रहेगा। आप सिंपली क्या करना है, यहाँ पे सर्च करना T E S T I testimonial. So ये आ चुका है टेस्टिमोनियल। इसे सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप करना सेक्शन ले करके। पहले स्ट्रक्चर समझना क्या होगा, यहाँ पे एक पूरा सेक्शन लिया है, दो कॉलम्स में डिवाइडेड है, तो यहाँ पे दो टेस्टिमोनियल ऊपर नीचे रखे हैं, यहाँ पे दो टेस्टिमोनियल ऊपर नीचे रखे हैं, ठीक है। तो ये आप कर लेना, आपके लिए असाइनमेंट है। मैं ऐसे सेक्शन आपको करके बताऊंगा जो आपको थोड़ा सा you know दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। अब जैसे ये वाला सेक्शन है, इसको क्रिएट करते हैं, ये टॉगल है, कैसे क्रिएट करेंगे टॉगल, बड़ा सिंपल तरीका है। पहले तो इमेज को सेव कर लो। ओके, इमेज को सेव कर लिया। अब ये सेक्शन आपको कहीं ना कहीं देखो इस टाइप का दिखाई दे रहा है, जैसे यहाँ पे लिया हुआ है हमने सेक्शन ये वाला, है ना। इमेज चेंज हो गई है, बस यहाँ पे आइकन बॉक्स की जगह पे टॉगल को यूज़ किया गया, बाकी पूरी हेडिंग सब इसी टाइप की है। तो हम क्या करते हैं, ऊपर चलते हैं पहले तो ये इस वाले पूरे सेक्शन को करते हैं डुप्लीकेट। जैसे डुप्लीकेट किया, ये पूरा का पूरा सेक्शन डुप्लीकेट हो चुका है। इसे अब उठाओ और नीचे चलते हैं। पहले यहाँ पुट कर दिया, चलो कोई बात नहीं है। स्लोली स्लोली हम नीचे लेके चलेंगे इसे, फिर यहाँ पुट कर दिया हमने इसे। ओके, अब एट लास्ट हम सबसे नीचे पुट कर देते हैं। ऑल राइट, सो ये सेक्शन हमारे सामने आ चुका है। अब आपको पहले हेडिंग चेंज करनी है। यहाँ पे देखो हेडिंग क्या दी हुई है, common questions, questions and answers, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे पहले कर देते हैं क्वेश्चंस एंड आंसर्स और इसको कर दो कॉमन क्वेश्चंस, लिंक हटा देते हैं यहाँ से, ठीक है, इतना हो गया। अब ये वाले एलिमेंट हमें यहाँ से डिलीट करने पड़ेंगे, इसका कोई काम नहीं है। तो इन सारे एलिमेंट्स को यहाँ से डिलीट कर दो आप पहले तो। ये लास्ट वाला कॉलम है, इसे उठा के सबसे फर्स्ट में रख दो पहले तो, यहाँ पे रख दिया। अब इस इमेज को हम चेंज करते हैं, तो आप एडिट इमेज पे जाओ पहले, यहाँ पे जाओ चूज़ इमेज में, अपलोड पे जा करके हम एक न्यू इमेज को अपलोड करेंगे, जो कि ये वाली इमेज है I think.
ओपन कर दिया, ऑल राइट, इंसर्ट कर दीजिए, तो ये इमेज यहाँ पे आ गई। अब सेकंड वाले कॉलम में यहाँ पे हमें सर्च करना है A double C O R, accordion. ये है अकॉर्डियन। टॉगल भी वही काम करता है, बट अकॉर्डियन उससे बेटर है। आप अकॉर्डियन यूज़ करो यहाँ पे, ठीक है। क्वेश्चंस और आंसर क्रिएट करने के लिए बहुत बढ़िया विजेट है ये। तो सेम आइकन लिस्ट की तरह लेफ्ट हैंड साइड पे इसकी सेटिंग ओपन हो जाती है। यहाँ पे ये दो टैब्स हो गए, इसे एक्सपेंड करके आप यहाँ कंटेंट लिख सकते हो, सेम चीज़ यहाँ भी कर सकते हो। तो पहले हम सेकंड वाले को यहाँ से डिलीट करते हैं, फर्स्ट वाले को परफेक्ट बनाते हैं। तो क्वेश्चन यहाँ पे क्या लिखा है, when will I see my results, ठीक है। तो ऐसा कुछ यहाँ पे लिख देते हैं टाइटल में, when will I see results, ठीक है। बाकी लॉरम एप्सम का टेक्स्ट लिखा है, आप जो चाहो वो आंसर यहाँ पे लिख देना। फिलहाल इसको एज इट इज़ छोड़ते हैं। इसके बाद इस टैब को हम बंद कर देंगे। अब इसको आप डुप्लीकेट कर लो इस वाले आइकन से, तो दो तीन चार, ठीक है, एक और कर दे, पाँच बना लेते हैं, ठीक है, इतना हमने कर लिया। इसके बाद चलते हैं स्टाइल में, और स्टाइल में चल के अब यहाँ पहले टाइटल, टाइटल का कलर यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ब्लैक दिया है। तो चलो आप टाइटल के कलर को पहले यहाँ पे कर दो ब्लैक, ब्लैक हो गया टाइटल, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पे क्या है, एक्टिव कलर, मतलब जो सा टैब एक्टिव होगा उसका कलर क्या होना चाहिए। तो यहाँ पे राइट now ग्रीन है। आप एक काम करो, इसे भी कर दो यहाँ पे डार्क ब्लैक, तो पूरा ब्लैक हो गया। पहली चीज़ तो ये है, ठीक है। दूसरा इसके अंदर जो टेक्स्ट लिखा है लॉरेम एप्सम, उसका फॉन्ट स्टाइल वगैरह आपको चेंज करना है, तो कोई दिक्कत नहीं, चलो फॉन्ट स्टाइल चेंज कर लेते हैं। आप जाओ कंटेंट में, कंटेंट में पहले टेक्स्ट का जो अंदर कलर है ये, इस कलर को पहले आप चेंज करो, थोड़ा सा डार्क करते हैं ताकि ये रीडेबिलिटी में आसान रहेगा। फिर टाइपोग्राफी में चल के यहाँ पे सेट करो इसे मॉन्टसेरेट, मॉन्टसेरेट काफ़ी अच्छा फॉन्ट है ये, ठीक है। ये हमने कर दिया, इतना हो गया। ये एक सेक्शन हमारा क्रिएट हो चुका है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो दूसरा सेक्शन अपने आप बंद हो जाता है। इसे क्लिक करोगे तो ऊपर वाला बंद हो जाएगा, है ना। अब जब ये सेक्शन पूरा परफेक्ट बन गया, यानी ये पूरा एलिमेंट परफेक्ट है, तो इसे डुप्लीकेट करके और राइट वाले कॉलम में भी शिफ्ट मार दो इसे उठा के। आई थिंक गलत चला गया ये, एक सेकेंड, आपको ध्यान देना ब्लू लाइन दिखनी चाहिए। ओके सो अकॉर्डियन यहाँ पे नहीं जा रहा है, कोई बात नहीं है। देखो अगर ऐसा इशू आता है ना कि अकॉर्डियन नहीं शिफ्ट हो रहा है, तो कोई बात नहीं है, आप इसे वापस इसके कॉलम में रखो और इसे डिलीट मार दो पहले तो यहाँ से, ठीक है। अब क्या करो, अगर ये उठ के इधर नहीं जा रहा है तो सबसे बढ़िया तरीका है इस वाले कॉलम को ही डुप्लीकेट कर दो पूरा। ये कॉलम के आइकन पर रखो और यहाँ कर दो डुप्लीकेट, पूरा कॉलम डुप्लीकेट हो गया और लास्ट वाले कॉलम को कर दो डिलीट। लो सॉल्यूशन मिल गया आपको आपकी प्रॉब्लम का, है ना। तो हर तरह का सॉल्यूशन आपको मालूम होना चाहिए। At last let's update it and then we can refresh our home page. Okay, scroll down करते हैं, देखिए कॉमन क्वेश्चंस वाला सेक्शन बन गया है और काफ़ी कूल है, है ना। और ये देखो ये टॉगल वाला ऑप्शन आ गया। तो यहाँ पे क्या हो रहा है हमारे केस में, अकॉर्डियन में क्या होता है आप देखो, अकॉर्डियन में जैसे मान लो एक सेक्शन ऑलरेडी ओपन है, मतलब एक क्वेश्चन ओपन है, अगर आप दूसरा ओपन करोगे ना तो अदर वाला बंद हो जाएगा।
ये देखो, है ना, ऊपर वाला ओपन करूँगा तो ये वाला बंद हो जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है। वेयर एज यहाँ पे टॉगल इन्होंने यूज़ किया है, अगर आप इसको यूज़ करोगे तो वो वाला भी ओपन ही रहेगा, तो ये काफ़ी एक्स्ट्रा हाइट लेता चला जाएगा, तो जो ठीक नहीं है। इसीलिए मैंने अकॉर्डियन को यूज़ किया है। तो ये डिफरेंस होता है अकॉर्डियन में और टॉगल में, ठीक है। ये सेक्शन क्रिएट हो गया। अब हमें बनाना है प्राइसिंग टेबल। ये भी बड़ा कूल फीचर है कि आप प्राइसिंग टेबल क्रिएट करोगे। तो चलो प्राइसिंग टेबल बनाते हैं। पहले तो पैरेलैक्स इफेक्ट लगाना है, तो आप पहले ले लो एक सेक्शन। ओके, ये सेक्शन आ गया। अब ये वाली इमेज को लगाना है हमें बैकग्राउंड में, तो राइट क्लिक करो, open image in new tab, after that save image as, और ये हमने सेव कर दी, दैट्स इट. आफ्टर दैट अब हम चलते हैं यहाँ पे सेक्शन में जाएंगे पहले तो। अब यहाँ पे पहले हेडिंग क्या दी है, make your choice pricing plans. तो एक काम करो, पहले तो सेक्शन में बैकग्राउंड इमेज को ही सेट कर दो। स्टाइल में जाओ, बैकग्राउंड टाइप, यहाँ पे चूज़ इमेज, अपलोड फाइल्स में पहले हम उस बड़ी वाली इमेज को अपलोड करेंगे जिसको हमें बैकग्राउंड में सेट करना है। Okay, now insert media. Okay, so background में इमेज का डिस्प्ले आ गया है। पोजीशन में आपको कर देना है सेंटर सेंटर, अटैचमेंट में कर दोगे फिक्स्ड अगर आपको पैरेलैक्स करना है। देन आफ्टर रिपीट में करिए नो रिपीट, और साइज में कर देना है कवर। ये सेटिंग आपको पहले से मालूम है। अब इसके बाद आप इस प्लस पे क्लिक करो और इसके अंदर ले लो एक इनर सेक्शन, ठीक है। ये हमने इनर सेक्शन ले लिया। दूसरा कॉलम यहाँ पे डिलीट कर दो। अब फर्स्ट वाले इनर सेक्शन में आप क्या करोगे, जो हेडिंग ऊपर लिखी हुई है डुप्लीकेट करिए पहले तो इसको आप यहाँ से, इसको हमने कर लिया यहाँ से डुप्लीकेट, उठा के हम नीचे ले चलते हैं। ये यहाँ पे आ चुकी है, इसको उठा के रख देंगे हम इनर सेक्शन के अंदर, ठीक है। इसी तरह से ऊपर वाली हेडिंग को भी हम यहाँ से डुप्लीकेट करते हैं और वापस चलते हैं नीचे, ठीक है। यहाँ हमने पुट कर दिया और इसके बाद हम इसे ड्रॉप कर देंगे इस इनर सेक्शन में ही। साथ ही साथ में जो हमने बैकग्राउंड इमेज लगा रखी है तो उसमें एक काम और करना है आपको। हमने यह इमेज लगाई है, बैकग्राउंड ओवरले में आप इसको सेट कर दो ब्लैक, ताकि जो कुछ भी टेक्स्ट हमारा होगा वो सब टेक्स्ट प्रॉपर तरीके से विजिबल होगा। तो कलर में जाके इसे कर देते हैं डार्क ब्लैक, ठीक है। इतना हो गया। हेडिंग क्या है, make your choice pricing plans, तो इसे आप कर दो यहाँ पे मेक योर चॉइस, इसे कर देते हैं प्राइसिंग प्लान्स, और प्राइसिंग प्लान का कलर हम यहाँ पे कर देंगे वाइट। ये हो गया वाइट, ओके। अब क्या करना है, इस इनर सेक्शन को डुप्लीकेट करो पहले तो, इसे कर दो आप डुप्लीकेट, डुप्लीकेट हो गया। अब इस इनर सेक्शन के अंदर जो भी हेडिंग लिखी है उसे आप डिलीट करो यहाँ से, इसे भी डिलीट करो। तो हमारे पास एक एक्स्ट्रा इनर सेक्शन है। इस इनर सेक्शन में हम तीन कॉलम्स ऐड करेंगे, दो कॉलम्स हो गए, एक कॉलम और ऐड करेंगे, तीन कॉलम हो गए, ठीक है।
अब फर्स्ट वाले कॉलम में प्लस पे क्लिक करो, यहाँ पे सर्च करो पी आर आई सी ई। तो अब आप यहाँ पे देखो प्राइस टेबल है ना, इसको आप यूज़ कर सकते हो इस टाइप की प्राइस टेबल बनाने के लिए। बट एक्चुअल में जब आप इस पर क्लिक करोगे तो ये कहेगा प्रो वर्जन परचेज करो, क्योंकि ये फ्री विजेट नहीं है। अभी तक हम जितने भी एलिमेंट्स यूज़ करते आए वो सारे फ्री थे, बट अगर आपको इस टाइप की प्राइसिंग टेबल क्रिएट करनी है या इस टाइप का फॉर्म क्रिएट करना है तो उसके लिए फिर आपको एलिमेंटर का प्रीमियम वर्जन परचेज करना पड़ेगा। अब प्रीमियम वर्जन का प्राइस क्या है, बहुत ज़्यादा होता है, मैं आपको दिखाता हूँ। एलिमेंटर डॉट कॉम पर चलते हैं, जो एक्चुअल प्राइस इस प्लगइन का है बहुत ज़्यादा है। प्राइसिंग में चल के एक बार देख लेते हैं। ओके, सो स्क्रॉल डाउन करते हैं। यहाँ पे देखो आप 49 डॉलर पर ईयर, हर साल आपको 49 डॉलर पे करना पड़ेगा अगर आप एलिमेंटर प्रो इस website से परचेज़ करते हो तो। तो बेसिकली आपको करना क्या है, यहाँ से परचेज़ नहीं करना है, आप सिंपली एक website ओपन करोगे W P scratch dot com. So इस website से आप एलिमेंटर प्रो परचेज़ कर सकते हो फॉर जस्ट टेन डॉलर्स और लाइफ टाइम यूज़ कर सकते हो। आपको हर साल फोर्टी नाइन डॉलर्स पे करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे सिंपली आप टाइप करो E L E M E N T O R, ठीक है। तो ये आ गया Elementor pro page builder. Simply आप इस पर क्लिक करोगे और यहाँ पे आप देखो टेन डॉलर्स में आप इसको परचेज़ कर सकते हो। सारे Indian payment gateway, payment cards वगैरह सब यहाँ पे सपोर्ट करता है। आप चाहो तो इंडियन रुपीज़ में प्राइस देख सकते हो कन्वर्ट करके। आठ सौ बीस रुपये टोटल इसका प्राइस है और इसके बाद आप कोई भी क्रेडिट डेबिट कार्ड से यहाँ पे परचेज़ कर लोगे। जैसे ही आप यहाँ पे पेमेंट करके परचेज़ करोगे तो ये फाइल आपके कंप्यूटर पे डॉट जिप फॉर्मेट में डाउनलोड हो जाएगी। मतलब यहाँ से आपको Elementor pro dot zip format में पहले डाउनलोड करना है अपने लैपटॉप पे, उसके बाद आप अपनी WordPress website में अपलोड करोगे, ठीक है। तो पहले आप इस पेज को यहाँ अपडेट कर दो। मैंने ऑलरेडी एलिमेंटर प्रो परचेज कर रखा है, तो पहले मैं एक काम करूंगा, अपने WordPress के डैशबोर्ड में जाऊंगा। अब डैशबोर्ड कैसे ओपन होगा, टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे देखो ये हैमबर्गर का तीन लाइन आती है, यहाँ पे आइकन है, क्लिक करो इसके ऊपर और यहाँ पे है एग्जिट टू डैशबोर्ड, इस पर आप क्लिक कर दो। ओके, सो ये WordPress का डैशबोर्ड ओपन हो गया। आफ्टर that आपको जाना होता है प्लगइन्स में और यहाँ पे क्लिक करो ऐड न्यू। अब एलिमेंटर प्रो प्रीमियम प्लगइन है जो कि आपके लैपटॉप पे डाउनलोड हो जाएगा, तो उस प्लगइन को आपको अपलोड करना है यहाँ पर। तो अपलोड का ऑप्शन ये होता है, अपलोड प्लगइन पे क्लिक करो, ब्राउज में जाओ और जहाँ पर भी आपने डाउनलोडेड फाइल रखी हुई है उसे आप अपलोड कर दोगे। तो ऑलरेडी मैंने एलिमेंटर प्रो यहाँ पे डाउनलोड कर रखा है जो कि ऑलरेडी परचेज़ किया है। ओपन कीजिए आप और सिंपली इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर दीजिए। कुछ ही सेकंड्स में ये फाइल आपकी website में इंस्टॉल हो जाएगी। आफ्टर that आपको एक्टिवेट कर देना होता है। Okay, let's activate plugin.
ठीक है, तो एलिमेंटर प्रो हमारी website में अपलोड और एक्टिवेट भी हो चुका है। अब वापस चलते हैं हम पेजेस में, ऑल पेजेस। अब यहाँ पे ऑल पेजेस में उस पेज के जस्ट बाद एलिमेंटर लिख के आने लग जाता है और ये ऑप्शन भी दिखने लगेगा एडिट विद एलिमेंटर। लेकिन यहाँ पे आप गौर करोगे जो अदर पेजेस हैं, मैंने उनको अभी एडिट नहीं किया एलिमेंटर से, तो ना तो यहाँ पे एडिट विद एलिमेंटर लिख के आया, ना इनके आगे एलिमेंटर लिखा है। तो ये भी एक नई चीज़ है जो आपको सीखने को यहाँ पे मिलेगी और कोई ये चीज़ आपको नहीं बताएगा। एनीवेज, तो अब हम होम के एडिट विद एलिमेंटर ऑप्शन पे यहाँ क्लिक करेंगे ताकि डायरेक्टली एलिमेंटर की स्क्रीन लोड हो जाएगी। सो एलिमेंटर यहाँ पे देखिए लोड हो चुका है, सारा कंटेंट हमारा सब कुछ सेव्ड है जैसा हमने ऑलरेडी अपडेट किया था। अब एक काम करते हैं, इस प्लस पे फिर से क्लिक करते हैं और यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पर सर्च करेंगे P R I C E price. देखिए प्राइस टेबल है, अब लॉक सिंबल नहीं आ रहा है, आप इसे सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो क्योंकि हमने एलिमेंटर प्रो को इंस्टॉल जो कर दिया है। तो अब यहाँ पे आप सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप करो, देखिए पूरी प्राइसिंग टेबल बन के आ गई है। इवन इस website से ज़्यादा अच्छी बनी हुई है। इस website पर एक बड़ी प्लेन सी प्राइसिंग टेबल है, बट यहाँ पे काफ़ी अच्छी बन करके आई है। अब एक प्राइसिंग टेबल में आप चाहो तो जो भी सेटिंग्स वेटिंग्स करनी है कर सकते हो। पहले कंटेंट टैब है, टाइटल चेंज करना है तो यहाँ पे आप लिख लो जैसे कि बेसिक प्लान है ना, और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन वगैरह लिखना है तो आप लिख सकते हो बेस्ट फॉर स्टार्टअप्स। ठीक है, प्राइस आप यहाँ पे सेट कर सकते हो, जो भी प्राइस आपको सेट करना है। करेंसी वगैरह भी चेंज कर सकते हो, जैसे अगर आपको इंडियन रुपीज़ का सिंबल लगाना तो इंडियन रुपीज़ ये दिया है, रुपीज़ में हो गया। इसके बाद जो भी प्राइस आपको यहाँ पे सेट करना है, जैसे मान लो आपको करना है थ्री नाइन्टी नाइन, तो आपने थ्री नाइन्टी नाइन कर दिया। ये मंथली होगा, ईयरली होगा, कैसे होगा, तो आप यहाँ पे वो टेक्स्ट पुट कर दोगे। ठीक है, अगर आपको सेल प्राइस सेट करना है, मतलब यहाँ पे थ्री नाइन्टी नाइन दिखा के फिर कुछ अलग प्राइस दिखाना है, तो पहले आप सेल को इनेबल करो, एक नया बॉक्स आ जाएगा। अब यहाँ पे आप सेल प्राइस वगैरह मेंशन कर सकते हो। फिलहाल सेल प्राइस हम यहाँ पे ऐड नहीं करेंगे। आफ्टर that हम चलते हैं फीचर्स में। अब ये फीचर्स क्या है? फीचर्स ये है, list item number one two three, ये सब फीचर होते हैं। जैसे यहाँ पे देखो लिखा होगा ये, है ना, ये सब फीचर आप क्या क्या दोगे भाई इस प्लान में, तो जो भी चीज़ें आप देने वाले हो वो आप यहाँ पे पुट कर सकते हो। जैसे हमारे केस में आपने वेब होस्टिंग कंपनीज वगैरह देखी होंगी, तो उसमें वेब होस्टिंग कंपनीज में क्या क्या प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि होस्ट Hostinger पे आपने देखा था वन website ऐसा कुछ लिखा हुआ था, है ना। इसके बाद इसको डुप्लीकेट कर सकते हैं और यहाँ पे लिख सकते हैं like thirty G B S S D storage. इसके बाद आप यहाँ पे लिख सकते हो like one email account. Then after हम यहाँ पे लिख सकते हैं लाइक फ्री डोमेन। इसके बाद आप यहाँ पे कुछ और भी लिख सकते हो, just like thirty days money back गारंटी, ठीक है। इस टाइप से जितने फीचर्स आप चाहो उतने यहाँ पे लगा सकते हो। आफ्टर दैट अब यहाँ पे दिया हुआ है फुटर। फुटर क्या है? फुटर ये वाला एरिया जहाँ पे बटन वगैरह पुट किया है। तो अगर आप ऑनलाइन पेमेंट गेटवे भी अपनी साइट पे लगा रहे हो तब तो बटन यहाँ पे लगाओ और फिर बटन को लिंक करवा देना पेमेंट गेटवे से। अगर नहीं लगा रहे हो तो आप सिंपली इस बटन के टेक्स्ट को यहाँ से हटा दो और जो भी टेक्स्ट वगैरह लिंक है सब यहाँ से हटा दो, बटन अपने आप हट जाएगा, ठीक है। बटन अगर आपको नहीं दिखाना है तो आप हटा दो, अगर आपको बटन लगाना है तो फिर आप यहाँ पे पेमेंट गेटवे के पेज से लिंक करवा सकते हो। हालांकि मैंने इसके लिए एक सेपरेट वीडियो मेरे चैनल पे ऑलरेडी बनाया ही हुआ है, आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि फ्यूचर में जब दोबारा फिर से ऐसा कोई वीडियो बनाऊंगा तो आपको मालूम हो जाएगा कि प्राइसिंग प्लान्स को हम पेमेंट गेटवे से कैसे लिंक करवाते हैं। तो राइट now फिलहाल हम यहाँ पे बटन एक रख ही देते हैं, जस्ट लाइक साइन अप, ठीक है। और यहाँ पे कोई लिंक वगैरह आप पुट कर दो। आफ्टर दैट अब है रिबन। रिबन क्या चीज़ है? ये लिखा है पॉपुलर है ना, ये रिबन है। तो फिलहाल इस केस में आप रिबन को हाइड कर दो, हम मिडिल वाले प्लान में करेंगे। अब जब आपकी एक प्राइसिंग टेबल रेडी है तो उसके बाद आप क्या करोगे, आप एक काम और कर सकते हो, हेडर का कलर वगैरह भी चेंज कर सकते हो। तो हेडर को चलो हम कर देते हैं ऑरेंज, ठीक है। तो आप क्या करो, इस प्राइसिंग टेबल के सेटिंग में जाओ, स्टाइल में, स्टाइल में आपको मिलेगा हेडर, बैकग्राउंड कलर ये सेट है, यहाँ पे आप ऑरेंज पेस्ट कर दो। देखिए ऑरेंज हो गया ये, है ना। अब ये थोड़ा सा मैच कर रहा है। बटन का कलर भी हम चेंज कर देते हैं, ऑरेंज कर देते हैं। तो फुटर में चलो और फुटर में देखो यहाँ पे बटन का कलर क्या है, ग्रीन, इसे भी कर दो ऑरेंज। तो इतना ठीक है ये, है ना। इसके बाद पूरी प्राइसिंग टेबल को डुप्लीकेट कर दो और उठा के रख दो मिडिल वाले कॉलम में। फिर इसको आप डुप्लीकेट करो और उठा के रख दो थर्ड वाले कॉलम में। तीन प्राइसिंग टेबल फटाफट हमने क्रिएट कर ली हैं। अब बीच वाली प्राइसिंग टेबल है, इसमें एक काम करते हैं, पहले तो इसका हेडर कलर थोड़ा सा चेंज कर देंगे, या चलो चेंज नहीं भी करते हैं, एक काम करते हैं कंटेंट में चलते हैं, यहाँ पर रिबन को इनेबल कर देंगे और यहाँ पे लिख दो जस्ट लाइक बेस्ट सेलिंग, ठीक है। देखो बेस्ट सेलिंग यहाँ पे लिख करके आने लगा। प्लान का आप नाम भी चेंज कर सकते हो जस्ट लाइक गोल्ड, और स्टार्टअप्स की जगह यहाँ पे लिख दो स्मॉल बिजनेसेस, ठीक है। प्राइस आप थोड़ा सा यहाँ पे चेंज कर दो, जैसे ये थ्री नाइन्टी नाइन है तो आप कर दो एट नाइन्टी नाइन से। बाकी जो कुछ भी आपको चेंजेस करने हैं वो आप यहाँ फीचर्स में कर लेना चेंजेस। थर्ड वाले में चलते हैं, थर्ड वाले में प्लान का नाम पहले हम यहाँ पुट कर देते हैं जस्ट लाइक प्लेटिनम, और यहाँ पे कर देते हैं बेस्ट फॉर इंडस्ट्रीज़, ठीक है। प्राइस यहाँ पे बढ़ा दो जस्ट लाइक बारह सौ निन्यानवे मंथली, ठीक है। आफ्टर दैट अपडेट कर दिया हमने, तो पूरी की पूरी प्राइसिंग टेबल हमारे पास रेडी हो चुकी है। It's time to refresh our home page.
Okay, here we go. So आप देखो काफ़ी खूबसूरत हमने प्राइसिंग टेबल यहाँ पे बनाई हुई है और काफ़ी अच्छी लग रही है, है ना, पूरे प्लान्स वगैरह सब कुछ यहाँ पर हैं। सो इस टाइप से आप एलिमेंटर की हेल्प से सारी चीज़ों को यहाँ पे करने वाले हो। लेटेस्ट पोस्ट वगैरह फ़िलहाल यहाँ पे यूज़ नहीं करेंगे, बट मैं एक सेपरेट पेज बनाने वाला हूँ जिस पे हम पूरे के पूरे ब्लॉग पोस्ट को डायनेमिकली दिखाएंगे। मतलब एक पेज बन जाएगा ब्लॉग नाम का, जब आप बैकएंड से कोई भी पोस्ट राइट करोगे वो ऑटोमेटिकली ब्लॉग पेज पे डिस्प्ले हो जाएगी। ओके, सो इस टाइप का देखो सेक्शन भी आप बना सकते हो, बहुत ईजी है। अब हम बनाते हैं कुछ इस टाइप का सेक्शन, ठीक है। यहाँ पे एक हेडिंग दी हुई है reach me to say hi, मतलब कॉन्टैक्ट डिटेल है। अगर कोई आपसे कॉन्टैक्ट करना चाहता है then how they can contact you. तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट फॉर्म भी है, साथ ही साथ में राइट हैंड साइड पे कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं। तो चलो इस सेक्शन को भी फटाफट कंप्लीट करते हैं। इसके लिए पहले आपको एक काम करना होगा, आप सिंपली ऊपर से इस वाले सेक्शन को डुप्लीकेट करो, ठीक है, क्योंकि हमें काम को स्मार्ट तरीके से करना है, जल्द से जल्द काम को हमें कंप्लीट करना है। इसे उठा के डाल देते हैं नीचे पहले तो। ओके, देखते हैं, ऑलराइट ये यहाँ पे आ चुका है। नाउ पहले तो आप टॉप की हेडिंग चेंज कर दो यहाँ से। सो यहाँ पे क्या लिखा है, contact me for any question, तो इसे कॉपी कर लेते हैं। आफ्टर that Elementor पे चलते हैं और यहाँ पे इसे चेंज कर दो, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या लिखी है यहाँ पे, reach me to say hi, ठीक है भाई, reach me to say hi कर देते हैं। ओके, बाकी इस वाले टेक्स्ट को नहीं छेड़ेंगे। अब यहाँ पे क्या दिया है, दो कॉलम्स हैं। पहले वाले कॉलम में कॉन्टैक्ट फॉर्म है, दूसरे वाले कॉलम में कुछ टेक्स्ट और सोशल मीडिया आइकन्स वगैरह रखे हुए हैं। तो चलो एक काम करते हैं, पहले हम इस इमेज वाले कॉलम को डिलीट कर देते हैं। अब बचे दो कॉलम्स, अंदर जो भी हमने यहाँ पे अकॉर्डियन ले रखा है इसे भी डिलीट कर दो, इस वाले को भी डिलीट कर देते हैं। ओके, अब दो कॉलम्स बचे। फर्स्ट वाले कॉलम में हमें पहले क्या करना है, कॉन्टैक्ट फॉर्म पुट करना है। तो चलो फर्स्ट वाले कॉलम में यहाँ पे हम कॉन्टैक्ट फॉर्म को सर्च करेंगे, F O R M form. ये आ गया फॉर्म, ड्रॉप कर दो यहाँ पे, कॉन्टैक्ट फॉर्म देखिए बन के आ गया। कितना सिंपल है एलिमेंटर में, है ना। अब इस कॉन्टैक्ट फॉर्म को थोड़ा सा कस्टमाइज़ कर देते हैं। यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट तीन फील्ड आती हैं, नेम, ईमेल और मैसेज। अब देखो नेम फील्ड में अंदर लिखा है नेम, जिससे यूज़र को मालूम चलेगा कि भाई इस फील्ड में, इस बॉक्स में नाम पुट करना है। वहीं इसके जस्ट ऊपर भी लिखा है नेम, तो इसका मतलब क्या है, दो दो जगह लिखा है कि भाई आपको इस फील्ड में नाम पुट करना है। तो ऊपर जो लिखा होता है उसे कहते हैं लेबल, और जो बॉक्स के अंदर लिखा है इसे कहते हैं प्लेस होल्डर। तो यहाँ पे काम करते हैं, या तो हम लेबल हटा दें या प्लेस होल्डर हटा दें। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, बेसिकली अपनी रेफरेंस वेबसाइट से मैच करने के लिए हम लेबल को हटा देंगे, जो ऊपर लिखा है ना नेम ईमेल, इसे हटा देंगे, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड साइड पे देखो फॉर्म की सारी सेटिंग है। पहले तो यहाँ पे कंटेंट के जस्ट नीचे ही कंटेंट टैब में लेबल है, इसे कर दो हाइड। कंटेंट में लेबल को हमने हाइड कर दिया, लेबल हट चुका है। अब कौन कौन सी फील्ड है, नाम है, ईमेल है, फ़ोन नंबर है, मैसेज है। तो चलो नाम ईमेल तो आ गया, फ़ोन नंबर ऐड करना है नई फील्ड। तो आप पहले ऐड आइटम पे क्लिक करो। अब फ़ोन नंबर क्या होता है, नंबर टाइप की फील्ड होती है। तो यहाँ पे टाइप में टेक्स्ट करो नंबर, तो यहाँ पे टाइप में सेलेक्ट करो नंबर, ये है नंबर, ठीक है। अब लेबल में पुट कर दो फ़ोन, और प्लेस होल्डर में भी पुट कर दो फ़ोन, ठीक है, फ़ोन नंबर। इसके बाद अगर आप चाहते हो कि ये फील्ड मैंडेटरी हो, मतलब फॉर्म तब तक सबमिट नहीं होगा जब तक कोई भी बंदा अपना फ़ोन नंबर यहाँ पे एंटर नहीं करेगा, तब तो आप इसको क्या कर दोगे, रिक्वायर्ड कर दोगे, अदरवाइज आप इसे नॉट रिक्वायर्ड रखो, ठीक है। इसके बाद इस टैब को बंद कर देते हैं, फ़ोन नंबर यहाँ पे ऐड हो गया। अगर आपको ऑर्डर चेंज करना है, फ़ोन नंबर को ऊपर पुट करना है, तो यहाँ से उठाओ, इसे ऊपर पुट कर दो, दैट्स इट, ठीक है। आफ्टर दैट अपडेट कर देते हैं and then we can refresh our front page. All right, let's scroll down. आप देख सकते हो यहाँ पे ये कॉन्टैक्ट फॉर्म क्रिएट हो गया है। अभी इसको और अट्रैक्टिव बनाएंगे। पहली चीज़ तो ये है, नीचे वाला सेक्शन है ना, इसका पूरा बैकग्राउंड कलर वाइट है। तो एक काम करो, इस वाले सेक्शन में हमने बैकग्राउंड कलर को ग्रे टाइप का सेट किया था, स्टाइल में जा करके यहाँ पे बैकग्राउंड कलर को कम्प्लीटली रिमूव कर दो, क्लियर कर दो, ठीक है, क्लियर वाइट हो गया ये। अब इसके बाद राइट कॉलम में क्या दिया हुआ है, कुछ टेक्स्ट लिखा है ये, कोई बात नहीं, कॉपी करते हैं यहाँ से और यहाँ पे हम ले लेंगे एक टेक्स्ट एडिटर। इसमें हमने पेस्ट कर दिया कॉपीड कंटेंट को। स्टाइल में गए, स्टाइल में जाके टेक्स्ट कलर को थोड़ा सा हम कर देंगे डार्क, ठीक है। आफ्टर दैट टाइपोग्राफी में चलते हैं, फॉन्ट स्टाइल कर देंगे मॉन्टसेरेट, ओके, इतना हमने कर लिया है। इसके बाद आप लाइन के लेटर की स्पेसिंग थोड़ी सी बढ़ा सकते हो लाइक दिस, ठीक है, इतना हो गया। आफ्टर दैट दूसरा क्या है, यहाँ पे आइकन लिस्ट ली हुई है, तो चलो आइकन लिस्ट लेते हैं। इस टाइप से हम ये सब चीज़ें भी क्रिएट करेंगे। तो पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, आइकन लिस्ट लेंगे। ग्रिड आइकन पे क्लिक करो, आई सी ओ एन आइकन, ये आ गया आइकन लिस्ट, इसे आप यहाँ पुट कर दीजिए। लेफ्ट हैंड साइड पे देखिए सारे आइकन लिस्ट आ चुके हैं। पहले आप सेकंड और थर्ड को क्लोज कर दीजिए, फर्स्ट वाले को एक्सपेंड करो और टेक्स्ट में लिख दो जो हमने कॉपी कर रखा है। और यहाँ पे आप आइकन लाइब्रेरी में जाके सेलेक्ट कर लो C L O C K clock, तो ये आ गया क्लॉक, ठीक है, या ये वाला आइकन भी ले सकते हो। और आइकन का कलर हमें क्या करना है वो आपको मैं पहले बता चुका हूँ। स्टाइल में जाएंगे और यहाँ पे आइकन में जाके कलर कर दीजिए ऑरेंज। साथ ही साथ में आइकन के साइज़ को भी यहाँ इंक्रीज़ कर देते हैं, ठीक है। और टेक्स्ट में जाकर के एक काम करते हैं, इसे कर देते हैं डार्क ब्लैक और थोड़ा सा टेक्स्ट हम बड़ा कर देंगे। तो टाइपोग्राफी में आपको मिलेगा साइज़ का ऑप्शन, यहाँ से आप थोड़ा टेक्स्ट को बड़ा कर दीजिए, ठीक है, इतना हो गया। इसके बाद जब पहला सेक्शन परफेक्ट बन चुका है, मतलब पहला जो लिस्ट है वो परफेक्ट बन चुकी है, आप डुप्लीकेट करते चले जाइए लाइक दिस। इसके बाद सेकंड वाले को अगर आपको एडिट करना है, सेकंड वाले में क्या लिखा है, फ़ोन नंबर लिखा है, तो कोई बात नहीं है, ये ले लो आप यहाँ पे फ़ोन नंबर, इसमें पुट करो फ़ोन नंबर और आइकन यहाँ पे चेंज कर दो, सर्च करो P H O N E phone, ये आ गया फ़ोन, इंसर्ट, फ़ोन नंबर आ चुका है। अब थर्ड में आप चाहो तो अपना you know email वगैरह पुट कर सकते हो। तो ईमेल के लिए होता है एनवेलप, ये है एनवेलप, इंसर्ट कराया और इसमें आप ईमेल को पुट कर दीजिए।
ठीक है, हमने ईमेल भी पुट कर दिया है। अब फोर्थ में आपको जो भी पुट करना हो वो आप यहाँ पुट कर सकते हो, जस्ट लाइक एड्रेस है, है ना, तो एड्रेस के लिए यहाँ पे आप ले सकते हो मैप पिन, ये है एड्रेस के लिए सबसे बेस्ट आइकन, हमने ले लिया। और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ just like I am from Satna MP, ठीक है। अब सोशल मीडिया आइकन्स पुट करने हैं, यहाँ पे ग्रेड आइकन में सर्च करो social, S O C I A L, social, ये है सोशल आइकन्स, आप यहाँ पे ड्रॉप कर दीजिए, ठीक है। सोशल मीडिया आइकन्स आ गए। जैसे ही आप ड्रॉप करोगे लेफ्ट हैंड साइड पे देखो सारे सोशल मीडिया आइकन्स के टैब आ चुके हैं। पहली चीज़ तो ये अलाइनमेंट कर दीजिए लेफ्ट में, ठीक है। दूसरी चीज़ फेसबुक में चलो, यहाँ पे आप देखो अपने फेसबुक का पेज का लिंक पुट कर सकते हो एच टी टी पी एस के साथ में। जैसे मेरा फेसबुक है जहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो, H T T P S colon slash slash W W W dot Facebook dot com then forward slash web Guru Saddam, like this, ठीक है। अब मान लो आपको ट्विटर को हटाना है, तो अब क्या करो, यहाँ पे आइकन लाइब्रेरी में जाओ और यहाँ पे फॉर एग्जांपल हमें इंस्टाग्राम लगाना है, तो I N S T A, ये इंस्टाग्राम का आइकन आ गया, इंसर्ट किया। अब आप मुझे चाहो तो इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। यूज़र नेम मेरा है यहाँ पे, पहले H T T P S colon forward slash then I N S T A G R A M dot com forward slash, अब मेरा यूज़र नेम आ गया O N L Y S A double D A M, only Saddam, ठीक है। तो इस तरह से जितने चाहो उतने आप सोशल मीडिया आइकन्स यहाँ पे ऐड कर सकते हो। अब आइकन काफ़ी बड़े हैं, आपको अगर आइकन का साइज़ छोटा करना है तो स्टाइल में चलो और यहाँ पे देखो साइज़ दिया हुआ है आइकन के जस्ट नीचे, तो आप साइज़ यहाँ से इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हो लाइक this. कमाल का फीचर है एलिमेंटर में। एक काम और करते हैं, फॉर्म तो हमने क्रिएट किया है, लेकिन जब कोई यूज़र इस फॉर्म को फिल करेगा तो किस ईमेल पे ये सारा डेटा जाएगा वो हमने सेट नहीं किया है। तो पहले आप फॉर्म के सेटिंग में जाइए, ओके। इसके बाद स्क्रॉल डाउन कीजिए और यहाँ पे आप देखो क्या लिखा है, एक्शन आफ्टर सबमिट, ठीक है। तो यहाँ पे मेक श्योर ईमेल सेलेक्टेड होना चाहिए। अगर आपको यहाँ पे ईमेल नहीं दिखता है तो पहले आप प्लस पे क्लिक करोगे और यहाँ से ईमेल सेलेक्ट करोगे। हमारे केस में ईमेल है। इसके बाद जब ईमेल यहाँ पे सेलेक्टेड होगा तो ये वाला टैब आ जाता है ईमेल का, इसे आप एक्सपेंड करो और इस टू वाले बॉक्स में आप अपना ईमेल एड्रेस पुट कर दोगे, तो जो भी ईमेल यहाँ पे पुट करोगे वो ईमेल पे ये सारी डिटेल्स पहुँच जाती है, ठीक है। तो इस टाइप से हम पूरे के पूरे पेज को यहाँ पे क्रिएट करते हैं। बटन के कलर को भी ऑरेंज कर लेते हैं, तो कलर कोड यहाँ से कॉपी किया, स्टाइल में चलते हैं। ये तो फॉर्म है, ये है बटन। बटन में राइट now normal state में बैकग्राउंड कलर क्या है, ग्रीन, तो इसे आप कर दो ऑरेंज बस, ठीक है। अगर होवर में ब्लैक वगैरह करना है तो आप कर सकते हो, यहाँ पे होवर में ब्लैक कर देता हूँ, कोई भी यूज़र होवर करेगा तो ब्लैक हो जाएगा। एट लास्ट पेज को अपडेट कर देते हैं और हमारा पूरा का पूरा पेज देखिए रेडी हो चुका है, ठीक है। एक बार इस पेज को रिफ्रेश कर लिया हमने। अब स्टार्टिंग से मैं आपको फिर से प्रीव्यू दिखाता हूँ। देखिए ये पूरा सेक्शन हमने क्रिएट किया हुआ है, काफ़ी अच्छा सेक्शन है, नंबर्स यहाँ पे इंक्रीज है, पैरेलैक्स इफेक्ट है।
ओके, सो इस टाइप से हमने पूरे पूरे सेक्शन को यहाँ पे क्रिएट कर लिया है। ना यहाँ पर देख सकते हो अब ये टॉगल है, बेसिकली अकॉर्डियंस है, देन प्राइसिंग टेबल है, and at last we have this contact form. अब एक चीज़ और यहाँ पे रह गई है, बॉटम में देखो फुटर, यहाँ पे लिखा है कॉपीराइट 2022, देन वेबसाइट का नाम है powered by Astra WordPress theme. अगर आप अपने क्रेडिट्स यहाँ पे लगाना चाहते हो तो वो कैसे लगाओगे, बहुत सिंपल है। एलिमेंटर का काम खत्म हो गया है यहाँ पे होम पेज के लिए, तो हम सिंपली वापस चलते हैं अपने डैशबोर्ड में। फुटर को एडिट करने के लिए आपको जाना होता है अपीयरेंस में and then again go to customize. All right, so यहाँ पे आप देखो ये लिखा हुआ है फुटर बिल्डर, इस पर आप क्लिक करो। आफ्टर दैट ये लिखा है copyright, let's click on it, और ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है सारा कंटेंट। तो ये बेसिकली एक वेरिएबल है, इसको आप एज इट इज़ छोड़ दो, शॉर्ट कोड है ये। ये बाय डिफॉल्ट जो भी करंट ईयर होगा उसे यहाँ से फैच कर लेगा। तो अभी 2022 से 2022 दिखाएगा, अगर 2023 आ जाएगा तो अपने आप 2023 आपकी वेबसाइट पे अपडेट हो जाएगा, आपको बार बार आके यहाँ पे अपडेट नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो कॉपीराइट करंट ईयर है। साइट टाइटल आप यहाँ से हटा करके आपकी साइट का जो भी टाइटल आपको दिखाना है वो दिखा सकते हो। जैसे कि मैं मान लीजिए अपना नाम दिखा देता हूँ यहाँ पे, Saddam Kassim, ठीक है। और यहाँ पे आप पावर्ड बाय जो भी आपको लिखना है वो लिख सकते हो, या फिर ऐसा कुछ लिख सकते हो just like all rights reserved, ठीक है। आफ्टर दैट पब्लिश कर देते हैं। फुटर भी देखिए हमने एडिट कर लिया है, एक बार रिफ्रेश करके देखते हैं। Here we go. सो आप देखो फुटर भी यहाँ पे चेंज हो चुका है। सो इस टाइप से आप पेजेस क्रिएट करते हो। मैंने राइट now होम नाम का पेज क्रिएट कर दिया है कंटेंट के साथ में। अब आपके लिए असाइनमेंट है कि आप अबाउट अस, सर्विसेज और गैलरी पेज और कॉन्टैक्ट पेज को क्रिएट करोगे। अब कैसे क्रिएट करोगे, कंटेंट का आइडिया कहाँ से आएगा? तो आप सिंपली गूगल पे जाना और गूगल पर किसी भी न्यूट्रिशनिस्ट की साइट को चेक करना, वहाँ पे about us, services, gallery, contact us ज़रूर दिया होगा, तो उनके जैसा कंटेंट क्रिएट करने की कोशिश करना, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट टास्क आता है कि हमें ब्लॉग पेज बनाना है। हम ब्लॉगिंग कैसे करेंगे इस वेबसाइट पे, तो उसके लिए पहले आप WordPress का बैकएंड ओपन करोगे, ठीक है। अब ब्लॉग पोस्ट कैसे राइट की जाती है वो मैं आपको समझाता हूँ। पहले आप पोस्ट्स में जाओगे और यहाँ पे देखो ऐड न्यू दिया है, ऐड न्यू पे क्लिक करो, ठीक है। तो यहाँ पे आप बेसिकली पोस्ट का टाइटल डालोगे। जैसे मान लीजिए अगर आपको WordPress के बारे में नॉलेज है तो हम यहाँ पे लिख देते हैं just like how to make a WordPress website, ठीक है। इस टाइप से मैंने यहाँ पे एक टाइटल डाल दिया है। अब मैं WordPress के बारे में बहुत लंबा चौड़ा एक आर्टिकल लिख दूंगा यहाँ पर। तो यहाँ पे बेसिकली हमने कुछ कॉपीड कंटेंट को पेस्ट कर दिया है। आफ्टर दैट ये आपके पोस्ट का यूआरएल हो जाता है। ना राइट हैंड साइड अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आप कैटेगरी क्रिएट कर सकते हो। जैसे मान लो आप 10 पोस्ट लिखने वाले हो सिर्फ WordPress के बारे में। WordPress क्या है, वेबसाइट डेवलपमेंट है बेसिकली। तो आप यहाँ पे वेब डेवलपमेंट की एक कैटेगरी बना सकते हो, ठीक है, ऐसे। और ऐड न्यू कैटेगरी पे क्लिक करोगे तो ये वाला पोस्ट WordPress डेवलपमेंट में या वेब डेवलपमेंट में असाइन हो गया। आप चाहो तो टैग्स वगैरह भी यहाँ पे पुट कर सकते हो, जस्ट लाइक WordPress हमने पुट कर दिया, एंटर मार दो आप। फिर यहाँ पे आप पुट कर सकते हो लाइक वेब डिज़ाइन एलिमेंटर ट्यूटोरियल, तो ये सब एसईओ के लिए काफ़ी अच्छा होता है, ठीक है। आफ्टर दैट आप यहाँ पे एक फीचर्ड इमेज को भी सेट कर सकते हो। स्क्रॉल डाउन कीजिए, ये है सेट फीचर्ड इमेज। तो हम एक काम करते हैं, इसी वाली website से एक फीचर्ड इमेज को निकाल लेते हैं। जैसे कि मान लो ये है, इसे ओपन करते हैं पोस्ट को, ओके, और ये वाली इमेज हम सेव कर लेते हैं। तो इसे हम basically as a featured image दिखाने वाले हैं। तो मैंने इसको सेव कर लिया है अपने फोल्डर में। अब यहाँ पे फीचर्ड इमेज में चल के हम अपलोड कर लेते हैं सेम इमेज को। ओके, सो ये है न्यूट्रिशनिस्ट का फोल्डर और आई थिंक कौन सी वाली वो इमेज है, ये वाली इमेज है। ओपन कर लिया हमने, ये मीडिया लाइब्रेरी में आ गई। All right, now set featured image पे क्लिक कर देते हैं। तो ये देखिए प्रीव्यू इसका यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। तो हमने बेसिकली क्या किया, कंटेंट राइट कर दिया, हेडिंग दे दी है यहाँ पे। अब इस पोस्ट को आप पब्लिश कर दो, ठीक है। तो मैंने इसको पब्लिश कर दिया है। ऑल राइट, अब व्यू पोस्ट करते हैं। तो देखो ये पोस्ट का फ्रंट पेज ओपन हो गया यहाँ पे, ये फीचर्ड इमेज आ गई है, ये टाइटल है और यहाँ पर कुछ कंटेंट लिखा हुआ है और नीचे कमेंट सेक्शन बाय डिफ़ॉल्ट आ ही जाता है। इसी तरह से अब आपको दूसरा पोस्ट मान लो कभी लिखना है, तो पहले पोस्ट्स में आप ऑल पोस्ट्स पे जाओगे और यहाँ पे देखो ये एक पोस्ट लिखी है, बाय डिफ़ॉल्ट हेलो वर्ल्ड भी लिख के आती है। तो वन बाय वन जितने भी पोस्ट आप ऐड करोगे वो सब यहाँ पे आते जाते हैं। अब बात ये आती है कि चलो ठीक है, यहाँ पे ये पोस्ट तो आ रहे हैं, बट फ्रंट पेज पे हम कैसे पोस्ट को दिखाएंगे? भाई ये यूआरएल अगर होगा तो चलो हर बार हम यूआरएल शेयर कर देंगे ऑडियंस को, वो उस यूआरएल पे विजिट करके और फिर पोस्ट को देख सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ पे एक ब्लॉग नाम का पेज हो, बेसिकली एक मेन्यू हो, यूज़र उसको क्लिक करे तो वहाँ पे सारे ब्लॉग पोस्ट डायनेमिकली दिखने लग जाएं उसको, तो वो ज़्यादा बेटर आइडिया है, है ना। तो इसके लिए एक काम करना होगा, पहले हम एक पेज क्रिएट करेंगे ब्लॉग नाम से। तो पेजेस में जाओ और ऐड न्यू पे क्लिक कर दो। अब यहाँ पे आप क्या करोगे, ब्लॉग नाम का एक पेज बना दो। बस सिंपल आपको ये पेज बना देना है। साइड बार वगैरह सब हाइड कर दीजिए, साइड बार कर दो, नो साइड बार। यहाँ पे लेआउट कर सकते हो आप, स्ट्रेच्ड या कंटेंट कर दो इसे, ठीक है। टाइटल, ब्रेड क्रम, फीचर्ड में डिसेबल कर दीजिए। ब्लॉग नाम का ये पेज है, पोस्ट नहीं है, आपको ध्यान देना है, ठीक है। और इसे आप पब्लिश कर दोगे। पहले हमने एक पेज बनाया है ब्लॉग नाम का, जिसे हमने यहाँ पब्लिश कर दिया है। इसको एक बार फ्रंट पेज में ओपन करके देख लेते हैं। देखो ये ब्लॉग नाम का पेज है, उस पेज पे कोई कंटेंट पुट नहीं किया है, दैट इज़ द रीज़न कोई कंटेंट यहाँ पे आ नहीं रहा है, तो फुटर ऊपर आ गया। अब मैं क्या करना चाहता हूँ कि ये जो ब्लॉग नाम का पेज है, इस पे मैं जब भी कोई पोस्ट पीछे राइट करूँ, अपने WordPress website के डैशबोर्ड में राइट करूँ, तो वो पोस्ट अपने आप इस ब्लॉग पेज पे दिखने लग जाए। मतलब मुझे बार बार आ करके ब्लॉग पेज को एडिट ना करना पड़े पोस्ट दिखाने के लिए, बट वो पोस्ट डायनेमिकली बार बार यहाँ पे आकर के डिस्प्ले होने लग जाए। तो वो कैसे पॉसिबल है, उसके लिए कुछ सेटिंग करनी पड़ेगी। सेटिंग क्या करनी होती है, पहले तो आप सेटिंग्स में जाओ और सेटिंग्स में आप जाओ यहाँ पे रीडिंग में, ठीक है। अब दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। पहली चीज़ तो ये है, आप गौर करो यहाँ पे क्या है, अगर मैं अपनी website, मेन website को ओपन करता हूँ जो कि है A C T L dot co dot in, जैसे ही मैंने इसको एंटर किया तो देखो क्या आ रहा है, पोस्ट आ रही है यहाँ पे, है ना। होम वाला पेज कहाँ चला गया, जबकि होम पेज को आना चाहिए ना फ्रंट पेज पे।
एक्चुअल में यहाँ पे सीन ये है कि हमने एक पेज तो बनाया है होम नाम का, लेकिन हमने WordPress को ये नहीं बताया है कि भाई ये जो होम नाम का पेज है इसको आपको सबसे पहले दिखाना है जब भी कोई यूज़र हमारे डोमेन नेम को ओपन करेगा, ठीक है। तो इस पेज को पहले हमें सेट करना होगा एज अ फ्रंट पेज। तो आप जाओगे यहाँ पे सेटिंग में, रीडिंग में, और यहाँ पे राइट नाउ क्या दिखा रहा है, your home page displays your latest post. तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है स्टैटिक पेज, और होम पेज वाले ड्रॉप डाउन में जिस भी पेज को आप सेलेक्ट कर दोगे वो अब ऑफिशियली होम पेज बन जाएगा। और दूसरी चीज़, आपको जिस पेज के ऊपर पोस्ट्स को डायनेमिकली दिखाना है, तो यहाँ पे हम ब्लॉग वाले पेज के ऊपर पोस्ट्स को दिखाना चाहते हैं, तो आप यहाँ पोस्ट पेज को सेलेक्ट करोगे ब्लॉग, ठीक है। यहाँ पे होम पेज में होम सेलेक्ट किया और ब्लॉग वाले पेज को यहाँ पे पोस्ट असाइन कर दिए ब्लॉग पेज पर। इसके बाद आप सेव चेंजेस कर दीजिए, इतना ही करना होता है। अब एक चीज़ और पहले बताना चाहूँगा, क्योंकि हम ऑलरेडी सेटिंग्स में रीडिंग के अंदर हैं, तो यहाँ पे एक सेटिंग और भी है। सेटिंग क्या है, आप देखो, जैसे मान लीजिए मैं होम पेज तो चलो ठीक है, अगर मैं अबाउट पेज ओपन करूँ तो यहाँ पे देखो यूआरएल क्या आ रहा है, यूआरएल आ रहा है जो मेरा मेन डोमेन है उसके बाद इंडेक्स डॉट पी एच पी लगा हुआ है, जबकि ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। ये इंडेक्स डॉट पी एच पी जो लिख के आ रहा है ना, ये नहीं आना चाहिए। सिंपली हमारा जो यूआरएल है वो इस तरह का आना चाहिए। यहाँ पर हम ले लेते हैं एक बार इसको डिलीट करके, ऐसा आना चाहिए मेन डोमेन, उसके बाद पेज का नाम आ जाना चाहिए, है ना। तो इसे हम कहते हैं परमा लिंक। तो ये परमा लिंक की भी सेटिंग होती है। सेटिंग्स के अंदर ही देखो ये है परमा लिंक्स, इस पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो राइट नाउ एक कस्टम स्ट्रक्चर सेलेक्टेड है, मतलब ये इंडेक्स डॉट पी एच पी, उसके बाद ईयर आएगा, फिर मंथ आएगा, फिर पोस्ट का नाम आएगा। तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है ये वाला फॉर्मेट पोस्ट नेम, ताकि डोमेन नेम के जस्ट बाद आपका पेज का नाम या पोस्ट का नाम आ जाए। आफ्टर दैट इसको सेव चेंजेस पे क्लिक करके आप सेव कर दीजिए। तो ये सेटिंग आपको ज़रूर करनी होती है। अब देखिए मैं अबाउट पेज पे अगर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे यही स्ट्रक्चर आएगा। अभी एक बार कैश मेमोरी क्लियर कर देते हैं। ओके, सो आप देखो यहाँ पे क्या आ रहा है link, main domain then forward slash और फिर पेज का नाम। इसी तरह से सर्विसेज पे क्लिक करूंगा, देखो सर्विसेज आ गया, वो इंडेक्स डॉट पी एच पी हट गया है ना, वो चीज़ नहीं होनी चाहिए थी। अब हमारा नेक्स्ट टास्क ये है कि पहले हम ब्लॉग को मेन्यू में सेट करेंगे। तो आप चलो वापस बैकएंड में अपीयरेंस में जाओ, मेन्यूज़ में, ठीक है, और यहाँ पे जाओ व्यू ऑल में। तो ये है ब्लॉग पेज, इसे यहाँ मैं सेलेक्ट करो and then add to menu, तो यहाँ पे आ गया। अब ब्लॉग को हम थर्ड पोजीशन में डिस्प्ले करवाते हैं। पहली चीज़ तो ये है, फिर सेव मेन्यू पे आप क्लिक कर दीजिए। आफ्टर दैट अपने होम पेज को एक बार रिफ्रेश करते हैं। आप चाहो तो लोगो पे क्लिक करोगे तो भी आपका होम पेज ओपन हो जाएगा। ओके, ये आ गया। अब ब्लॉग मेन्यू पे एक बार क्लिक कर लेते हैं।
ऑल राइट, सो आप यहाँ पे देख सकते हो ब्लॉग पेज पे डायनेमिकली क्या शो हो रहा है, यहाँ पे पोस्ट हो रहा है। एक बार कैश मेमोरी क्लियर करते हैं इस पेज की, क्योंकि कैश वगैरह नहीं दिखना चाहिए, ठीक है। तो इस टाइप से देखिए ब्लॉग पेज हमारा क्रिएट हो चुका है और डायनेमिकली सारे पोस्ट यहाँ पे डिस्प्ले होने वाले हैं। अब एक काम और करते हैं, वापस पेजेस में चलते हैं, साइड बार वगैरह हमें यहाँ से हटाना है। तो एडिट पे आप क्लिक करो, नाउ राइट हैंड साइड पे आप देखोगे तो यहाँ पर आप देखो क्या दिया हुआ है, फुल विद कंटेंट। इसे आप कर लो फुल विद स्ट्रेच्ड, ठीक है। इसके बाद हम इस पेज को अपडेट कर देते हैं। Now let's refresh this blog page. Okay, so फिलहाल यहाँ पे कोई भी चेंजेस नहीं हुआ, कोई इशू नहीं है। अब एक काम करो, यहाँ से हमने क्या कर रखा है, ये मिस्टेक शायद हमने की है कि हमें ब्लॉग पेज को पोस्ट पेज नहीं सेट करना था। तो आप सेटिंग्स में जाकर के रीडिंग में जाओ, कई बार ऐसा होता है ये सही तरीके से काम नहीं करता है, तो आप सिंपली इसको सेलेक्ट पे छोड़ दो और सेव चेंजेस कर दो, क्योंकि ये आई थिंक हमारे लिए वर्क नहीं कर रहा है इस थीम में बेसिकली। तो अगर नहीं वर्क करता है तो आप इसको एज इट इज़ छोड़ सकते हो। अब इसके बाद वापस चलते हैं पेजेस में। अब ब्लॉग पेज को एडिट करेंगे, यहाँ पे आप एलिमेंटर पे जाओ, edit with Elementor, all right. यहाँ पे ले लेते हैं एक सेक्शन और इस सेक्शन के अंदर ले लेंगे एक इनर सेक्शन, ठीक है। इनर सेक्शन को हम बेसिकली दो कॉलम्स में ऑलरेडी डिवाइडेड होता है, तो सेकंड कॉलम को डिलीट कर दीजिए। और ये फर्स्ट वाला या सिंगल जो कॉलम है इसके अंदर आप सर्च करो पी ओ एस टी, तो ये आ गया देखिए पोस्ट्स, ठीक है। इस पोस्ट्स को आप उठा करके यहाँ पे ड्रॉप कर दो, दैट्स इट. अब जितनी भी डायनेमिक पोस्ट होंगी वो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे डिस्प्ले होती रहेंगी। अब यहाँ पे स्किन आती है, स्किन मतलब इस पोस्ट विजेट के स्किन है, कैसा दिखाना चाहते हो, क्लासिक कार्ड्स के तौर पे दिखाओगे फुल कंटेंट, तो यहाँ पे आप करो कार्ड्स, कार्ड्स ज़्यादा अच्छा दिखाई देते, देखो इस टाइप से दिखाई देगा कार्ड, है ना। ऊपर फीचर्ड इमेज होगी, फिर यहाँ पे आपकी फोटो आ जाएगी, फिर टाइटल और फिर यहाँ पे कुछ कंटेंट और then रीड मोर बटन। इसी तरह सेकंड पोस्ट हेलो वर्ल्ड में देखो कोई फीचर्ड इमेज लगी नहीं थी, तो यहाँ पे कोई फीचर्ड इमेज आ ही नहीं रही है, है ना। इतना करके आपको छोड़ देना है and then update. After that आप फ्रंट पेज पे चलते हैं, एक बार अपने ब्लॉग पेज को रिफ्रेश करते हैं, तो आप यहाँ पे देखो पोस्ट इस टाइप से यहाँ पर आ चुकी है। मतलब आप एक website बनाओगे जिसपे स्टैटिक कंटेंट भी हो सकता है, प्लस एक इंटीग्रेटेड ब्लॉग भी हमने यहाँ पे बना लिया है। अब अगर आपको इस ब्लॉग पेज को कस्टम डिज़ाइन करना है, मतलब इस स्पेसिफिक ब्लॉग पेज को आप और भी डिज़ाइन करना चाहते हो, तो उसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है अपने यूट्यूब चैनल पे। आपको सिंपली मेरे यूट्यूब चैनल पे विजिट करना है, YouTube dot com then forward slash Saddam Kassim. Okay, आप जाओ सिंपली वीडियोज़ वाले सेक्शन में। ओके, अब यहाँ पे हम स्क्रॉल डाउन करते हैं और मैंने एक वीडियो काफ़ी दिन पहले बनाया हुआ था that how you can design your blog page, ये है डिज़ाइन अ ब्लॉग, ठीक है। तो इस वाले वीडियो को आप देख सकते हो। इस वीडियो में मैंने बताया है कि एक्चुअल में आप कैसे कस्टम डिज़ाइन कर सकते हो अपने ब्लॉग का, बिल्कुल ब्लॉग पेज को आप अपने हिसाब से डिज़ाइन कर सकते हो, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा किस तरह से आपको अपनी पूरी website को डिज़ाइन एंड डेवलप करना है। और अगर इन केस कोई क्वेरी या क्वेश्चन है, just drop in the comment section. मैं ऑलमोस्ट अपने सारे सब्सक्राइबर्स को रिस्पॉन्ड भी करता हूं। अगर आप कॉल करोगे तो उस पर भी मैं आपकी कॉल पिक करूंगा, अगर मैं मीटिंग में बिजी नहीं रहा तो।
और ये वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल था, please do not forget to like this video. Channel को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि इसी टाइप के और भी हेल्पफुल वीडियोज़ आपके लिए मैं लाता रहूँगा। और अगर आपको ई कॉमर्स डेवलपमेंट सीखना है, फ्रीलांसिंग सीखनी है, मतलब ओवरऑल अगर आप पूरा का पूरा WordPress बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक सीखना चाहते हो, साथ ही साथ में अगर आपको ये सीखना है कि एक्चुअल में क्लाइंट्स कैसे मिलते हैं, तो आप मेरा ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। सिंपली आपको मेरी website पे विजिट करना है Saddam Kassim डॉट कॉम, और यहाँ पे मेरा एक कंप्लीट WordPress और फ्रीलांसिंग का ऑनलाइन कोर्स है। तो इस कोर्स में बेसिकली मैं सिखाता हूँ कि बेसिक website कैसे बनाते हैं, website को कस्टमाइज़ कैसे करते हैं, ई कॉमर्स स्टोर कैसे बनाते हैं, साथ ही साथ में आप काफ़ी सारी और भी चीज़ें इसमें सीखोगे और क्लाइंट्स कैसे मिलता है। बेसिकली सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि फ्रीलांसिंग आप कैसे करोगे, तो वो सारी चीज़ें आप इस कोर्स में सीखोगे। टोटल 60 डेज़ का कोर्स है, मतलब टोटल 60 लेक्चर्स हैं। कोर्स का प्राइस नॉर्मली तीन हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये है, जो कि लाइफ टाइम के लिए वैलिड होता है। और इस कोर्स के साथ आपको एक साल की मेंबरशिप मिलेगी, free membership W P scratch dot com website के ऊपर। मतलब एक साल तक आप 3500 से भी ज़्यादा प्रीमियम WordPress थीम्स और प्लगइन्स को डाउनलोड कर सकते हो W P scratch dot com से, जहाँ से आपने एलिमेंटर प्रो परचेज़ किया होगा। और काफ़ी सारे अच्छे रिव्यूज़ हैं, मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, 20,000 से भी ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं जिनको मैं ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रहा हूँ राइट नाउ. गूगल पे भी रिव्यूज़ हैं, कोर्स के अंदर क्या-क्या मिलने वाला है वो सारी चीज़ें मेंशन है, वीडियो रिव्यूज़ भी हैं, आप देख सकते हो। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने इस कोर्स को ज्वाइन करके अपना WordPress डेवलपमेंट में करियर स्टार्ट किया है और अर्निंग भी स्टार्ट कर दी है। सो ये पूरा कोर्स हिंदी लैंग्वेज में है। आप सपोर्ट के लिए डायरेक्टली मुझे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो और इस कोर्स की हेल्प से आप पूरा का पूरा करियर अपना सेट करोगे WordPress डेवलपमेंट में। तो अगर आपको WordPress का कोर्स, अ, ज्वाइन करने में इंटरेस्ट है या WordPress सीखने में इंटरेस्ट है तो आप मेरी website पर विजिट कर सकते हो Saddam Kassim डॉट कॉम, और यहाँ से आप ऑनलाइन कोर्स को परचेज कर सकते हो। All right, so I hope this video was helpful for you. Thank you so much for spending time on this video and I wish you all the best with your WordPress development journey. Thank you so much.